नमस्कार मी प्यादा दोस्तों मैं सरोक मारसी स्योडी स्ट्रीम आपका हार्दी स्वाद करता हूँ आसा करता हूँ कि आप लगोंग परहाई बहुत अच्छे से चल रही होगी आज हम लोग परने वाले हैं दोस्तों घटना चक्र का जो जियस दृष्टी है इसमें दोस्तों परियावरन और परिस्तिकी दिया गया है जो काफी important है exam के दिश्टी कौन से और students इसको दोस्तों skip कर जाते हैं जिसके करने उसका result नहीं होता है क्योंकि इस topic से जो भी question होता है दोस्तों काफी ये important होती है ये exam की दिश्टी कोंसे काफी ये important होती है दोस्तों और ये बिलकुल result देने योगी question होती है और इस book में जो question को इसको set करके दिया गिया समझा के ये काफी अच्छी से दोस्तों सजा के दिया गिया है जिसे आपको याद करने में काफी है important होगी और इस book में जो दिया गिया पड़ इच्छा के दिश्टी कोंसे important है इसे आज हम लोग दोस्तों सुरूश लेके अन तक एक ही वीडियो में complete करेंगे इसलिए दोस्तों वीडियो ज्यादा नहीं एक या देर गंटे की वीडियो बनेगी तो ये पूरी दोस्तों आप लोग देख लीचिएगा ये काफी है important है दोस्तों चलिए हम इस start करते है इस start करने से पड़ आप इस book को देख लीचिए इस वीडियो में भी दोस्तों share करेंगे लगणों से डरकर नोका पार नहीं होती कोशिस करने वालों की हार नहीं होती ननी चीटी जब दना लेकर चलती है चड़ती दीवाणों पर सुवार फिसलती है मन का विश्वास रगों में सहास बरता है चटकर गिरना गिर का चड़ नहीं अखरता है आखिर उसकी महिनत बेकार नहीं होती कोशिस करने वालों की हार नहीं होती डूपकिया सिंदों में गोता खोर लगाता है जा जाकर खाली हांत लोट कराता है मिलते नहीं साजी मोती गहरे पानी में मिलते नहीं साजी मोती गहरे पानी में बड़ता दोगोन उससा इसी हैरानी में मुठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिस करने वालों की हार नहीं होती, वो सपलता एक चुनोती है इसे स्विकार करो, क्या कमी रग ही, देखो और सुधार करो, जब तक उना सपल हो नेद चैन को त्यागो तुम, संघरसों का मैदान छोर कर मत को तुम, कुछ किया बिना ही जय जय कार नहीं होती, कोशिस करने वालों की हार नहीं होती, कोशिस करने वालों की हार नहीं होती, अगर दोस्तों जिवान में मुसीबात आए तो कभी घबराना मत, क्योंकि गिरका उठने वाले ही तो इतिहास बदलते हैं दोस्तों, इस पॉ लिए दोस्तों अधिक से अधिक और अच्छा से अधिक लिजिए दोस्तों और हम दोस्तों आपके साथ बिल्कुल कदम से कदम हाथ मिला के दोस्तों हमेशा बिल्कुल आपके साथ रहेंगे जितना हम से हो सकेगा दोस्तों उतना हम आपके साथ ही हमेशा रहेंगे और एक बा अंतिक तेचेस चते प्लिवर करेंगे है इस बॉख कोई भी चीज नहीं है जो आप से नहीं होगा जीत होगा दोश्ते ओसे आज हम लोग से लेकर आम तक एक वीडियो में दोस्तों कम्प्लीट करेंगे चलिए दोस्तों हम स्टाट करते हैं मुल्रोम के मिर्दा यानि मिट्टी से चिपके रहने का कारण क्या है पैक्टीर है मुल्रोम की कोशिका भित्ती कारी करती है पारगम ये कला की तरह कारी करती है मुल्रोमो की कोशिका भित्ती कारी करती है पारगम ये कला की तरह कारी करती है दूसरा इंपोर्टेंट पॉइंट है एक जाम की द्रिष्टिकों से वाई मंडल में ऑक्षियन और करवन डाई ऑक्साइड के संतुलन को बनाए रखने में सहाइक होता है तो पेर पोधा दोस्तों सहाइक होता है वनों का एक अनि नाम क्या है? हरे फेपरे ये वनों का एक अनि नाम है नेक्स्ट है परिच्छा द्रिष्टिकों से ओजोन चितर का सरवाधिक निर्मान पाया गिया है अन्टार्टिका के उपर ओजोन चितर का सरवाधिक निर्मान पाया गिया है CFC यानि कलोरो फ्लोरो कारवन हेलोजन्स नाइट्रस अक्साइड एथेन हेलोन इत्यादी गय से उत्तरदाई है ओजोन प्रत की छिंता के कारण है दोस्तों ये सभी CFC, Halogens, Nitrous Oxide, Ethan, Halone इत्यादी गैसे उत्तरदाई है ओजोन प्रत की छिंता के लिए उत्तरदाई है ये ओजोन प्रत दोस्तों समताप मंडल में है कलोरो फ्लोर कारवन हेलोंस तथा कारवन टेटरा कुलराईड तीनों ही पदार्थ है ओजोन रिक्ती कारख है दोस्तों ओजोन का अपच्छे करने वाले पदार्थ का पडियोग पर नियंतरन करने और उन्हें चरनबद रूप से पडियोग बाहिये करने यानि फेजिंग आउट के मुद्दे से समंध हैं मौन्ट्रियल प्रोटोकॉल समंधी थे। ओजोन दिवस मनाये जाता हैं सरपर्थम वर्ष उनिसुपचासी में टोटल ओजोन मेपिंग एस्पेक्ट्रोमीटर की मदद से अंटार्टिका की ऊपर ओजोन छिदर का पता लगाया था ब्रेटिस अंटार्टिक सर्वेद दलने दोस्तों इंपोर्टेंट है याद रखेग सरपर्थम वर्ष उनिसुपचासी में टोटल ओजोन मेपिंग एस्पेक्ट्रोमीटर की मदद से अंटार्टिका की ऊपर ओजोन छिदर का पता लगाया था ब्रेटिस अंटार्टिक सर्वेद दलने लगाया था क्लोरीन फ्लोरीन एवं कार्वन से बना मानव निर्मित पदार्थ है क्लोरो फ्लोरो कार्वन क्लोरीन फ्लोरीन एवं कार्वन से बना मानव निर्मित पदार्थ है क्लोरो फ्लोरो कार्वन रेफ्रिजेटर तथा वतानुकुलीत यंत्रों में सितकारक के रूप में परियोग किया जाता है क्लोरोप्लोरोकारवन यानि CFC का रेप्रिजेटर तथा वता नोकुली ते यंत्रों में सित्कारक के रूप में परियोग किया जाता दोस्तों क्लोरोप्लोरोकारबन का परियोग किया जाता है समताप मंडल में ओजोन के अस्तर को प्राकिरतिक रूप से विनेमित किया जाता है नाइट्रोजन डाय ओकसाइड दोड़ा दोस्तों समताप मंडल में ओजोन के अस्तर को प्राकिरतिक रूप से विनेमित किया जाता है नाइट्रोजन डाय ओकसाइड दोड़ा ओजोन प्रत की मोटाई सबसे ज़्यादा रहती है बसंत रितु में ओजोन प्रत की मोटाई सबसे ज़्यादा रहती है ओजोन प्रत को मापा जाता है डॉप्शन इटाइम दोस्तो ओजोन प्रत को मापा जाता है जिरो डिग्री सेल्सियस तथा एक एटियम यानि एट्मोस्फेरिक टेंपरेचर एट्मोस्फेरिक दाब पर सुध ओजोन प्रत की 0.01 mm की मोटाई बराबर होती है एक डॉप्शन यूनिट के बराबर होती है ओक्षियन के तीन परमनों से मिलकर बनने वाली गैस कौन सी है तो वो है दोस्तों ओजोन ओधिरी उपड़ी वाई मंडल में ओजोन प्रत के रूप में ओजोन गैस सुरी के पराबेगनिक वी किरन या अल्ट्रावालिट किरन से पिर्थवी पर जीवन को बचाती है जबकि जमीन की सता से सता के ऊपर अर्थात नीचले वाई मंडल में यह है एक खतरनाक परदूसक है दोस्तों इंपोर्टेंट है याद रखेगा उपड़ी वाई मंडल में ओजोन प्रत के रूप में ओजोन गैस सुरी के पराबेगनिक वी किरन या अल्ट्रावालिट किरनों से पिर्थवी पर जीवन को बचाती है जबकि जमीन की सता के उपर अर्थात नीचले वाई मंडल में यह है एक खतरनाक परदूसक के रूप में है दोस्तों ओजोन याद रखेगा ओजोन चिदर के लिए परधांता उतरदाई है क्लोरो फ्लोरो कारवन यानि CFC दोस्तों कितनी तो 6.5 degrees Celsius की कमी होती है छो मंडल में बढ़ती उचाई की साथ परती एक किलो मीटर पर तापमान में कमी होती है 6.5 degrees Celsius की ट्रोपोस्पियर छो मंडल प्रतका नाम करन किया था तो याद रखेगा टीज रेंज डी बोर्ट ने किया था ट्रोपो एस्पियर यानि चो मंडल प्रत का नामकरन किया था और टीज रेंज डीबोट ने किया था गिस्न काल में चो मंडल की उचाई बढ़ जाती है जबकि सीध काल में घट जाती है दोस्तों गिर्ष्न काल में छोब की चो मंदल की उचाय दोस्तों बढ़ जाती है जब की सित काल में खड़ जाती है पहले चो मंदल उसके बाद समताप मंदल है दोस्तों समताप मंदल में ही ओजोन मंदल है उसके बाद मध्य मंदल है तब आयनो एस्पियर है उसके बाद बाहिय मंदल इन बादों को कहा जाता है Mother of Pearl Clouds, उचाई के साथ तापमान में एक गिरावट होती है मद मंडल यानि मेसु एस्पियर में, उचाई के साथ तापमान में एक एक गिरावट होती है मद मंडल यानि मेसु एस्पियर, पहले है छो मंदल उसके बाद है समताप मंदल तब है मद मंदल तब है आयन मंदल उसके बाद है दोस्तों बहिं मंदल आयन मंडल में D, capital D, परत परदसित करती है, नियोन आविर्थी वाली रेडियो तरंगों का, आयन मंडल में capital D परत ये प्रावर्थन करती है दोस्तों, नियोन आविर्थी वाले रेडियो तरंगों का करती है, आयन मंडल में ही सभी रेडियो तरंग यानि सेटेलाइट से वह इस नहीं रहती है दोस्तों नेक्स्ट पिनलीश साइड्ड प्रत कहां जाता है इस प्रत को कहां जाता है THAT इन्म के इफ़ेट में उपस्तित होती है दुरुपिये प्रकास यानी डुजू प्रकास आणिrhी यादर रुखेग और अरारा लाइट दोस्तों हिलियम, आरगन, रेडोन, तथा नियोन, नोबेल गयस है इन में से वह गयस जो वाए मंदल में नहीं पा जाता है दोस्तों याद रखेगा रेडोन भी एक इनेट गयस है दोस्तों और रेडोन का एटोमिक नमबर 86 होती है हिलियम का एटोमिक नमबर 2 होता है और नियोन नहीं दिया गिए अच्छ नियोन भी है आरगन का अटोमिक नमबर अठाड़े होता है दोस्तों रेडोन का अटोमिक नमबर 86 होता है और नियोन का अटोमिक नमबर 10 होता है दोस्तों क्रिप्टोन नहीं दिया दोस्तों क्रिप्टोन का 36 होता है जैनोन का होता है दोस्तों 54 होता है टोमिक नमबर ये 6 नोबेल गैसे दोस्तों याद रखिया है हिलियम, नियोन, आरगन, क्रिप्टोन, क्रिप्टोन, जैनोन, रेडोन ये सभी क्या है इनट गैसे यानि अक्रिया नमर दोस्तों, आठाड़े में रखा गया समुनमर एक या अठाड़े में, ऐसा पदार्थ, जिसमें दो या दो से अधिक तत्व या योगी की, कि ओफें लूपने प्लीर से निश्चितर CEO, भाई। तो उसको हम लोग योगी कहेंगे दोस्तों ऐसे मिश्रन याने मिक्चर कहेंगे नेक्ट एकजाम के दृष्टी कों से देखे अंतराष्ट पिर्थवी सीकर सम्मेलन जो संयुक्त राष्ट का पडियावरन एवं विकास सम्मेलन था नेक्ट वेस्विक पडियावरन शिवधा अरप विक्सित देशों को अल्प विक्सित देश निधी उपलव्द कराता है UNFCCC के तहद धार्निय विकास के लिए एक वैस्विक कार योजना है एजन्डा 21 याद रखेगा प्रिस्तित की विनास तथा आर्थिक और समन्ता को समप्त करने पर बल देता है एजन्डा 21 बल देता है नेक्स्ट महत्पुन्तत्ति जिसे आपको याद रखनी है विस मोसम विग्यान अभी समय लागू हुआ था 23 मार्च 1950 को लागू हुआ था गैड सरकारी परियावरन संगटन गेनपीस इंटरनेशनल का मुख्याले इस्थित है एम्स्टरडम निदरलेन में जल्वायू का सही सुचकां क्या है तो critically प्रियावरन अधिनियम 1986 केता है जलवाईू का सही सुचकांग क्या है तो प्राकिर्टिक वनस्पति दोस्तों सही सुचकांग है जलवाई का जल में दलदली भूमी में या तलाब के किनारे पाए जाने वाले पोधे कहलाते हैं जल पिडिये पोधे कहलाते हैं जल में दलदली भूमी में या तलाब के किनारे पाए जाने वाले पोधे हैं जल पिडिये पोधे हिंदी में हैं ऐसे भारती उत्पाद जो पडियावरन के परती मेतरी पुर्ण होते हैं को दिया जाने वाला प्रवन पत्र है इको मार्क 1991 से ये प्रारम है दोस्तों ऐसे भारती उत्पाद जो पडियावरान के परती मेतरी पुर्ण है को दिया जाने वाला प्रवन पत्र एको मार्क और 1991 से ये प्रारम है Green Development Environment and Sustainability in a Developing World पुष्ट के लेखा कौन है तो WM Adams है याद रखिएगा Next, Civilization and Climate नमक पुष्ट के लेखा कौन है तो Elseworth Hating Garden है दोस्तों Civilization and Climate नमक पुष्ट के लेखा कौन है तो Elseworth Hatington है प्राकिरतिक किरिसी के अनवेंशन है दोस्तों अनवेंशक है तो मसा नवेंशक है मसा नवेंशक है मसा नवू फोकु ओका है दोस्तों Next, प्रिच्छाद रिष्टी से देखे क्या important है प्रियावरन स्रक्षन के लिए Green Army Program को प्रारम किया था Australia ने वर्स 1972 में आयोजित Stockholm अंतराष्टी सीकर सम्मिलन था प्रियावरन पर पहलाव वैस्विक सीकर सम्मिलन था प्रियावरन दिवसमनाने का निर्ने लिया गिया था दोस्तों Stockholm अंतराष्टी सीकर सम्मिलन 1972 में इंपोर्टेंट है याद रखेगा वी सुप्रियावरन दिवस परति वर्स मनाया जाता है पांच जून को दोस्तों याद रखेगा पर्थम वी सुप्रियावरन दिवस मनाया गिया वर्स 1973 में पर्थम वी सुप्रियावरन दिवस मनाया पंजाब के मार्क फेड और इस्तराइल के सायाग के मदी समझोता हुआ 21 अप्रिल 2001 को दोस्तों देखिए यहाँ यह होगा पंजाब के मार्क फेड और इस्तराइल के सायाग के मदी समझोता हुआ था 21 अप्रिल 2001 को यह समझोता हुआ इस्तराइल के बीच next important point है जिससे आपको याद रखनी है किसी परजाती विसेश के पोधों या जीवों या अन्य जीवधारियों के रहने का स्थन का लाता है आवास का लाता है दोस्तों ये तो आप लोग जानते ही होंगे परिस्तित्की तंत्र में परतिक पोशन अस्तर से आगे बढ़ने पर होता है उरजा का हरास परिस्तित्की तंत्र में परतिक पोशन अस्तर से आगे बढ़ने पर होता है दोस्तों उरजा का हरास यानि 10% उरजा का हरास होता है प्रकार संसलेशन तथा रासायन संसलेशन दुवारा अपना आःड स्वेंग निर्मित करने वाले संघटक कहलाते हैं क्या कहलाते हैं स्वपोसी प्रकार संसलेशन तथा रासायन संसलेशन दुवारा अपना आःड स्वेंग निर्मित करने वाले संघटक कहलाते हैं स्वपो समुधी जल में सरवादिक व्यापत लवन क्या है? सोडियम कलोराइट. नेक्ष्ट महत्पुन तत्थ जिसे आपको याद रखनी है. समुधी खाल संकला में, समुधी खाल स्रिंखला में से जबेगा, याद रखे क्लोरोफिल के साहिता से, और क्लोरोफिल में मैंनेशियम का एक अनु होता है, समुदरी खाद स्रिंखला में याद रखेगा फाइटो प्लेंक टॉंस यानि पादप पलवक होते हैं क्या मोग की प्रात्मिक उत्पाद होते हैं समुदरी खाद स्रिंखला में phytoplankton यानि पादब पलवक होते हैं ये मुख्य प्रात्मिक उत्पाद होते हैं याद रखेगा पिर्थवी के वाय मंडल में उपस्तित ओक्षियन की अधिकांस मात्रा के लिए उतरदाई है phytoplankton है दोस्तों पिर्थवी के वाय मंडल में उपस्तित ओक्षियन की अधिकांस मात्रा के लिए उतरदाई है तो phytoplankton है नेक्स्ट है अब घटक तथा उप्भोकता दोनों की स्रेनी से समंदित वाला जीव है चीटी अब घटक तथा उप्भोकता दोनों की स्रेनी से ऐसे जीवधारी जो अपना भोजन प्रात्मिक उत्पादों को हरे पोधों से प्राप्त करते हैं कहलाते हैं प्रात्मिक उभोकता कहलाते हैं याद रखेगा नेक्स्ट अब आम लोग पढ़ेंगे परिस्तिति की तंत्र के विभीद हैं जिसे आपको याद रखनी है देखिए वर्स 1972 में भारत यह वन झीव स्रक्षन अधिनियम मलागु हुआ इम्पोरेंटें याद रखेगा झाता है भारति वन झीव स्रक्षन अधिनियम कव लागु हुआ? разм commonうわ 그래도 podob Gaussian दूंसीstar में नकोचीए स्रक्षन अधिनियम कमलागु हुआ? 1980 में वन स्रक्षन अधिनियम कहला दोस्तों? अनसुचित जन्जाती एवं अनिय प्रमपारिक वनवासी वन अधिकारकों की मानेता अधिनियम 2006 में ये लाग हुआ नेक्स्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है जिसे आपको याद रखनी है एकजाम के दृष्टी कुन से उचतर अक्छांसों की तुल्ला में निम्नतर अक्छांसों में जे विविता होती है समनेता अधिक होती है परवतिय छेतर अक्छांसों में जे विविता होती है समनेता अधिक होती है फूलों की घाटी अब यहांता का लख्या लक्ष रखा गिया हैでしょう रख्येक हैं वश्टी केरल का वर्सונ casting कहांसों में जो चयांत गाटि केरल में को नेसनल पार्क घूसित किया थ में फूलों की घाटी अवस्ती थे चमोली उत्राखन में नेक्स्ट एक्जाम की दिश्टी कौन से इंपोर्टेंट पॉइंट आपको याद रखनी है जे विविता के विकास में सहाइक है दोस्तों बंजर भूमी का वनी करन उसने एवं गर्म जलवायू छित्र रहने के सर्व स्रेष्ट अस्तनमाने जाते हैं और नियत तापी प्रानी तितली के तितलीयों की सरवाधिक पर जातियां पाए जाते हैं उसने कटिवंदिये छेत्रों में जै मंडल आरक्षित पड़ी रक्षन छेत्र समंदित होते हैं अनुवांसिक विविनता से दोस्तों रहती ह नेक्ष महत्मुंताती जिसे आपको याद रखनी है ग्लेंड सुर्जरलेंड रामसर सची वाले का मुख्याले है दोस्तों यादर के रामसर सची वाले का मुख्याले कहां इस दितली है ग्लेंड सुर्जरलेंड में दो फ्रवरी को वीश्व आदरभूमी दिवस मनाये जा अंतराश्टी महत्वट की आदरभूमियों की सूची में उन आदरभूमियों का रईश्टर है जहां मानविये हस्त छेव के परिवर्तन या तो हो गया है या हो रहा है या होना संभावित है यादर के Montreo record के तहट दोस्तों अंतराश्टी महतु के आदरभूमियों की सुची में उन आदरभूमियों का रईस्टर है जहां मानवी हस्त छेप के पड़िनाम सुरूप आदरभूमि के परश्तित की सुरूप में पड़िवर्तन या तो हो गया है या हो रहा है या होना सं भावी थे रामसर सम्मेलन के बारे में देखिए आदभूमियों के स्रक्षन से समन्दी थे दोस्तों रामसर सम्मेलन रामसर इरान में ये अवस्तित नगर है दोस्तों रामसर रामसर इरान में अवस्तित नगर है दो फरवड़ी 1971 को बैठा कोई थी रामसर का दो फरवड़ी प्रम्प्रागत अनुवांसिक संसाधन को सुरक्षित या श्रक्षित करने का काड़ी करता है राष्ट जै विविता प्रादी करन जैव चोड़ी को रोकने तथा देशी और प्रणप्रागत अनुवांसिक संसाधन को सुरक्षित या संरक्षित करने का कारी करता है राष्ट जै विविता प्रादी करन रखेगा नेक्ट जै विविता जै विविता की विविता हम लोग अब पढ़ेंगे जो कि इंपोर्टेंट है जै व सुरक्षा से समदिते काटा जेना प्रोटोकॉल पर भारत ने हस्ताक्षर किया था 23 जन्वरी 2001 को सम सितोष्न और सित परधान देशों में रहने वाले जिवों की उस निसक्रियत था अब सन अवस्ता जिसमें वहां के उनके प्राणी जारे का समय बिताते हैं को कहा जाता है सित निसक्रियत था कि समसितोशन और सित परधान देशों में रहने वाले जीवों के उस निस्क्रियत था अवस्थन अवस्था जिसमें वहां के अनेक प्राणी जारे का समय बिताते हैं को कहा जाता है सित निस्क्रियस्ता कहा जाता है सित निस्क्रियस्ता कहा जाता है गुप्त गंगा पहाडी उद्गम अस्तल है तो वेतरनी नदी का दोस्तों। गिलहडी, भालू और कुछ किटभक्ची चमगादर। अब देखिए परिछा दरिष्टी कोन से क्या नेक्स्ट इंपोर्टेंट है। जलवाईव परिवर्तन पड़ अंतर सरकारी पैनल यानी IPCC के अनुसार वर्स 1990 से 2100 याद रखेगा। जलवाई परिवर्तन पड़ अंतर सरकारी पैनल IPCC के अनुसार वर्स 1990 से 2100 के मद्ध तापमान में विर्धी होगी कितनी तो 1.4 से 5.8 डिगरी सेल्सियस की। IPCC के अनुसार वर्स 1990 से 2100 के मद्ध समुदरी सता में विर्धी का अनुमान है 0.33 से 0.45 मीटर तक। नेक्स्ट इंपोर्टन पॉइंट है फ्रीज में परसितक के रूप में भरी जाने वाली गैस का विपनन समने तक किया जाता है मैपरोन ब्रॉन के तहत अमोनिया परसितक के रूप में पर्युक्त होता है बड़े सयंत्रों में दोस्तों नेक्स्ट महत्पुन्तत जिसे आपको याद रखनी है ओजन प्रत की छिंता के लिए उतरदाई गैसे क्या है ओजन प्रत की छिंता के लिए उतरदाई गैसे हैं ओजन के छिंत का प्रभाव सरवाधिक प्रिलक्षित होता है धुर्मों के उपर ओजन के छिंत का प्रभाव सरवाधिक प्रिलक्षित होता है धुर्मों के उपर ओजन चिदर का सरवाधिक निर्मान हुआ अंटार्टिका के उपर तिबध पठार के उपर वर्स 2005 में ओजन आभा मंडल यानि ओजन हेलो का पता लगाया था जी डवलू केंट मूर्ने दोस्तों । तिबध पठार के उपर वर्स 2005 में ओजन अभा मंडल ओजन हेलो का पता लगाया था जी डवलू केंट मूर्ने वियना संदी का एक प्रोटोकोल मॉंट्रियल प्रोटोकोल समन्दी थे ओजन प्रत के सरक्षं से वियना संदी का एक प्रोटोकॉल मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल समन्दी थे ओजन प्रत के सरक्षन से मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल प्रभावी हुआ था एक जन्वडी 1989 से सोले सितंबर को परतिवर्स अंतराष्टी ओजोन दिवस मनाए जाता है ओजोन परत के सरक्षन है तू सोले सितंबर को परतिवर्स अंतराष्टी ओजोन दिवस मनाए जाता है ओजोन परत के सरक्षन है तू नेक्स्ट एक्जाम की द्रिष्ठी कोंसे क्या इंपोर्टेंट है दोस्तों हिमाले में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाला टेक्सस विरिक्ष सुचिबद है रेट डाटा बुक में दोस्तों हिमाले में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वल्ला टेकसस विरिक्स जो है ये सुची बद है रेट डाटा बुक में यानि विलुप्त के कगार पर है टेकसल नमक ओजदी जो विशेष्टा कैंसर के परती प्रभावी है प्राप्त होती है टेकसस विरिक्स से उसने एबाँ उपोचन कटी बन दिये च्छेतरों में समुदो ततों के लवनिय जल में उगने वाले बन कहलाते हैं मेग्रोबन गौवा का वह दूइप जो पूरी तरह से स्रक्षित कच्छ बनश्पत्ती च्छितर है तो उसका नाम है चेराव दूइप गोवा का वह दीप जो पूरी तरह से सरक्षित कच्छ वनस्पतित छित्र दोस्तों चेराव दीप है दोस्तों याद रखेगा Next important point क्या है एक बार उपयोग होने के बाद पुना उपयोग में लाए जाने योग संसाधन कलाते हैं नवनिकर्निये संसाधन कलाते हैं अगर किसी पेर को काटे बिना उससे पूल बना दिया जाता है तो उस पूल को कहा जाता है जिवित पूल या प्राकिर्तिक पूल पडियावर्निये हितेसी स्वरूप और नविकर्निये योग होने के कारण हरी धातु की संया दी गई है अलमोनिये हितेसी स्वरूप और नविकर्निये योग होने के कारण हरी धातु की संया दी गई है अलमोनिये हितेसी स्वरूप और नविकर्निये योग होने के कारण हरी धातु की संया दी गई है अलमोनिये को जिसका सिंबल अल होता है अवेद सिकार से रक्षा एवं सरक्षन याद रखे इसका उदेश्त क्या था दोस्तों वनिजीव सरक्षन अधिनियम का वनिजीवों के तसकरी अवेद सिकार से रक्षा एवं सरक्षन प्रावधान वनिजीवों का अवास रक्षन इसका प्रावधान है विसेश किसी व्यक् क्ति दूरा विदी दूरा किये गये कति पयए उपवंदों के अधिर्ण होने के सिवय घर्याल भारतीय जंगली गधा एवम जंगली भैसतीनों का सिकार वर जित है प्तव 2 surgeon नेक्स्ट वन्सरख्षन अधिनियम 18+, वन्सरख्षन अधिनियम लागू हो थिमय।1 pione में काडियावनित नभीन राष्ट्री वन सूची डिजाइन के अंतरगत वन सूची समिक्षा का समय 20 वर्षे घटा कर दिया गया है 5 वर्षे वर्ष 2016 में कर्यावने इत नवीन राष्टी वन सूची डिजाइन के अंतरगत वन सूची समिक चाके समय 20 वर्षे घटा कर दिया गया 5 वर्षे प्रियावरन वन एवं जलवायू पडिवर्थन मंतराले के अंतरगत एक समधिक निका है राष्ट ये बाग सरक्षन प्राधिकरन भारती वन जीव संस्तानिस्तित है देहरादुन उत्राखण में दोस्तों नेक्स्ट वन जीवों के छेतर में किये गए विशिष्ट कारियों के लिए सेक्षिक एवं सोद संस्ताओं वन एवं जीव अधिकारियों तथा वन जीव सरक्षकों को पडियावरन एवं वन मंतराले दोड़ा दिये जाने वाले प्रुसकार क्या वन जीवों के छेतर में किये गए विशिष्ट कारियों के लिए सेक्षिक एवं सोद संस्ताओं वन एवं जीव अधिकारियों तथा वन जीव सरक्षकों को पडियावरन एवं वन मंतराले दोड़ा दिये जाने वाले प्रुसकार का नाम है राजीव गांदी वन वन जीवों के स्रक्षर में अभुत पूर्ण योगदान के लिए राजस्थान सरकार के वन विभाग द्वारब पर्दत प्रुसकार का नाम है अमरिता देवी विस्नोई अस्मिर्ति प्रुसकार संकटपुर्ण वन जीव प्रियावास की प्रिभासा समविस्थ है वन अधिकार अधिनियम 2006 में भारत में सब से पले प्रियावास अधिकार प्राप्त करने वाली जन जाती है दोस्तों बेगा समुदा है भारत में सब से पले प्रियावास अधिकार प्राप्त करने वाली जन जाती है बेगा समुदा है राष्ट क्रिसी वाने की अनुसंधान के अंधर इस्तित है जहां सी उत्तर परदेश में गैर वन छेतर में विक्सित किये गए बांस को विरिक्षों की परिभासा से विलोपित किया गया है तो भारती वन संसोधन अधिनियम 2017 द्वारा गैर वन छेतर में विक्सित किये गए बांस को विरिक्षों की परिभासा से विलोपित किया गया है भारती वन संसोधन अधिनियम 2017 द्वारा राश्ट क्रिसी वानिकी अनुसंधान केंदर की अस्थापना भारते क्रिसी अनुसंधान परिशत की एक एकाई के रूप में हुई है वर्स 1988 में नेक्ष जीम कारवेट पार्क के बारे में देखिए ये नेसल पार्क है दोस्तों देखे इसके बारे में important point क्या है भारत में अस्थापित पर्थम राष्ट उद्यान है Jim Carvet National Park भारत में अस्थापित पर्थम ये उद्यान है दोस्तों या इस्तित है नेनी ताल जीला उत्राखण में दोस्तों इस्तित है और वर्ष उनिसो तेहतर में सरपर्थम प्रोजेक्ट ट्रागर की दोस्तों सुरुआत हुई थी Jim Carvet National Park कहां है तो नेनी ताल जीला उत्राखण में है दोस्तों और इसकी अस्थापन हुई थी 1936 में हेली नेसल पार के रूप में और भारत में अस्थापित ये पर्थम राष्ट उद्यान है याद रखिएगा विविद क्या है जो आपको याद रखनी है देखिए दोस्तों पक्षी बिहार है और जीला है नवाब गंज बिहार कहां है नवाब गंज पक्षी बिहार है दोस्तों उन्नाव में अखोला पक्षी बिहार है दोस्तों गोतम बुद नगर में अखोला पक्षी बिहार है गो पारवती अरगा पक्षि वियार कहा है जे प्रकास नरायन नगर दोस्तों कहां गुंडा में नेक्स्ट केवलादेव राष्ट उद्यान के बारे में देखिए। वर्ज 1905 में 20 प्राकर्तिक धरवर सुची में समलीत यूनिसको दुआरा हुआ था दोस्तो केवलादेव राष्टी उद्यान। याद रख्या केवलादेव राष्टी उद्यान को वर्ज 1922 राष्टी उद्यान का दरजा मिला। और यह इस्तित है भरतपूर जिला राष्टी उद्यान इस्तित है जम्मू एवं कस्मी राज में है। सपेद बागों के लिए परसीद राष्टी उद्यान है बादम गट राष्टी उद्यान है। संयुत राज अमिर्का का पर्थम राष्टी पार्क है येलो इस्टोन नेसल पार्क है। नौकर एक जे मंडल अस्तापीत है मेघाले में। नौकर एक जे मंडल अस्तापीत है दोस्तों मेघाले में है ये। नेक्स्ट विष्व का एक मात्र पलवमान यानी फ्लोटिंग पार्क याद रखेगा कई बूल लाम जाओ नेसल पार्क है दोस्तों मनिपूर में। यह विस का एक मात पलमवान यानि फ्लोटिंग नेसल पारके दोस्तों इंपोर्टेंट है याद रखिएगा नेक्स्ट है विसेस राष्ट उद्यान है जिसे आपको याद रखनी यह सभी राष्ट उद्यान है दोस्तों याद रुखे इरावी कुलम ये निलगिरी की मेग बकडियों यानि निलगिरी तरह मतलत तहर का वास अस्थान है याद इरावी कुलम राष्ट उद्यान जो है ये निलगिरी के मेग बकडियों यानि निलगिरी तहर का वास अस्थान है पेडियार ये जो पेडियार है राष्टी उद्यान दोस्तों मो की सरक्षित वनिपसू यानि बाग यवम हाती के लिए पेडियार है केवला देव केवला देव राश्टी उद्यान सरदियों में साइबरियन सारस का ये प्रवास है केवला देव दोस्तों राश्टी उद्यान वीवी तत्थी जी से आपको याद रखनी है ग्रेट इंडियन होर्ण बिल का प्राकिर्तिक अवास कहा है दोस्तों पश्मी घाट भारत का पर्थम तितली उद्यान बन्नेर घटा जेविक उद्यान इस्तित है बैंगलुरू में चमकीले निले धबों के साथ मकमली काले पंखों वाली बुलू मॉर्मॉन तितली को राज तितली के रूप में घोशित किया ये महराश राज ने किया बहारत की सबसबड़ी तितली सदर्न बडविंग को राज तितली के रूप में घोशित करने वाला राज है करना टक है नेक्स्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है जिसे आपको याद रखनी है भार सरकार दोड़ा अब तक अस्थापिज जे मंडल आरक्षी छेतर की संकिया आठार भार सरकार द्वारा अब तक का स्थापी जे मंडल आरक्षी छेतर की संकियां दोस्तों आठाड युनिस्को के विश्व संजाल में समलीत भारत के जे मंडल आरक्षी छेतर की संकियां बारत युनिस्को के विश्व संजाल में समलित भारत के जे मंडल अरक्षी छेतरों की संकियां बारत युनिस्को द्वारा परमानित भारत की विरतम छेतरफल की दिश्टी से जे मंडल या जे मंडली निदी है मननार की खारी छेतरफल है 10500 वर्ग किलोमीटर युनिस्को द्वारा परमानित भारत की विरितम छित्रफल की दिष्टी से जे मंदलीय निदी है मनार की खारी छित्रफल है इसका 10,500 वड किलोमीटर भारत में छित्रफल की दिष्टी से सबसे बड़ा जे मंदलीय निदी है कच का रन गुजरात है छित पलीस का कितनी है तो 12,454 वर किलोमेटर दोस्तों कच के रन गुजरात का है याद रखेगा Next, Project Tiger के बारे में जिसे आपको याद रखनी है अपरेल 1973 में प्रारम ते थिये दोस्तों प्रोजेक्ट टाइगर अपने 1973 में ये प्रारम हुआ था, उद्देश बागों को समाप्थोने से बचाना हैं, प्रोजेक्ट टाइगर, और 1969 भाडत में बागों की कुल संकियां हैं, बाग गर्ना रिपोर्ट 2018 के अनुसार, बाबन स्रक्षित छितरों की संकियां हैं, स्रक्षित छितरों की संकियां दोस्तों बाबन याद रखेगा, नक्ष नोट, परतिक वर्ष 29 जुलाई को अंतराष्ट बाग दिवस की रूप में मनाये जाने का निर्ने, वर्ष 2010 में आव वादिक संकियां वला राज है, मद पर्देश है दोस्तों, यह 526 बाग है, भारत का सबसे बड़ा बाग आवास पाया जाता है, नागारजून सागर, स्री सिलम टैगर रिजर में, जो आंध पर्देश में दोस्तों, 3296 दसमलव, तीन एक वर्ग किलोमेटर में है यह, भार बांधिपूर करना टक बाग अभ्यारन ने वनजीव परबंदन हेतो, मानव रहित वीमान ड्रोन का उप्योग करना प्रारम कर दिया, भारत का एक निसल पार्क जो टाइगर रिजर्व भी है, जिसकी जलवायू उसने कटि बंदिये से उपोशन सितोशन और आर्किक तक प परदियस में, भारत का एक निसल पार्क जो टाइगर रिजर्व भी है, जिसकी जलवायू उसने कटि बंदिये से उपोशन सितोशन और आर्किक तक परिवर्तित होती है, वह है नाम दपा, ये कहा है दोस्तों और ना चल परदियस में, नेक्स्ट इंपोर्टेंट जल प्राप्त करता है राम गंगा नदी से, चिनार वने जीव बिहार अवस्तित है किरल डाज में, हरी के आदर भूमी पंजाब प्रांत में इस्तित है ब्यास और सतलज के संगम पर ये अवस्तित है, नोट पंच मोसमों का बाग महरोली के समीप इस्तित है दोस्तों, नेक्ट वेकल पिक उर्जा के बाड़े में, अब हम लोग पढ़ेंगे, जो कि काफी इंपोर्टनेंट है दोस्तों एकजाम के दरिष्टी कौन से, उर्जा संसाधन, ये याद रखेगा एकजामपल दोस्तों इसका, नवी किर्निय उर्जा संसाधन का एकजामपल क्या क्य परमानू उर्जा, सेल गैस, याद रखेगा नवी किर्निय उर्जा का एकजामपल क्यों क्यों है, सोर उर्जा, पबन उर्जा, जल विद्दूत, बायो गैस, भूता पिये, और कच्रे से उतपादित उर्जा, और जुआर ये उर्जा, ये सभी नवी किर्निय उर्जा का ह ओर नभी किर्णिये उर्जा संसाधन का है कोईला पेट्रोलियम प्राकिर्टिक गैस परमान उर्जा और सेल गैस है याद रखेए यह कापी इमपोर्टेंट एकजाम के दिरश्चिकों से नेक्ट उर्जा एब हम उर्जा संसाधन के बारे में अब हम लोग पड़ेंगे महत् प्राकृतिक परिक्रिया के तहत लगातार प्राप्त होने वाली उर्जा कलाती है नवी किर्निय उर्जा कलाती है। जो हजारों वर्षों से पिर्थवी के नीचे दवे परे थे या पोधों के वे जिवास्म जिनका उप्योग हम इंधन के रूप में करते हैं वो जिवास्म इंधन कहलाते हैं। नोट। प्राकर्तिक ग्यास जिवास्म इंधनों के समर्थ होने के खत्रे को ही उर्जा संकट कहा जाता है। मत्मुन तत्य जिसे आपको याद रखनी है एक जाम के द्रिष्टिकों से। विशु का पर्थम पुन रूप से सौर उर्जा से संचालित अंतराष्ट हवाई पत्तन जिसे संयोक्त राष्ट पडियावरन कारकरम ने सिक्रित किया है। विश्टित ये कोच्ची केडल में। वर्थ 2018 में पुन्टा सौर उर्जा पर चलने वाला भारत का पहला केंसासी परदेश बना दीप बना। वर्थ 2018 में पुन्टा सौर उर्जा पर चलने वाला भारत का पहला केंसासी परदेश बना दीप। भारत में राष्टि हाइट्रोजन बोर्ट का अगठन किया गया वर्थ 2003 में। सिक्किम भारत का पहला पूर्ण जेविक राज बना वर्थ 2016 में। नेक्स्ट है एकजाम के दिश्ठी कुन से। ACI भूरे बादल में एरोसोल्स की मात्रा होती है लगवा 85% समानी इस्तितियों में वतावरन में परदूसन उत्पन करने वाली गयस है कारवा मोनो अक्साइड। वाईव परदूसन के जेविक सुचक का कारी करता है लाइकेड। ऐसे परदूसक जो सुच्म जीवों जीवानु आदी के द्वारा समय के साथ प्रकृति में सरल हानी रहीते तत्वों विघटित कर दिये जाते हैं। जेविगटிत परदूसक के अईसे परदूसक जो सुच्म जीवानु आदी के द्वारा समय के साथ प्रकृति में सरल हनी रहीते हैं तत्वों में विघटित कर दिये जाते हैं जेविघटित परदूसक कहलाते हैं। सिक्रेट के धुवे में पाए जाने वाले क्या और बंधार क्या नेक्सट महत्पूर नोट क्या है दोस्तों जिससे आपको याद रखनी है अंतराष्टिय अस्तरपर हेलसिंकी प्रोटोकॉल 1985 के अंतरगत सलपर के उत्सरजन में कमी का प्रियास किया जा रहा है मत्रा की तेल सुधन सलाओं से उत्सरजित SO2 से उत्पन अमलवर्सा ताजमहल के सुंदर को छती पहुंचा रही है मत्रा की तेल सुधन सलाओं से उत्सरजित SO2 से उत्पन अमलवर्सा ताजमहल के सुंदर को छती पहुंचा रही है दोस्तों जर्मनी तथा United Kingdom में इस्तित मीलों से उत्सरजित SO2 तथा Nitrogen Oxide के कारण नाडवे तथा Sweden में अधिक अमलवर्सा हो रही है जर्मनी तथा United Kingdom में इस्तित मीलों से उत्सरजित SO2 तथा Nitrogen Oxide के कारण नाडवे तथा Sweden में अधिक अमलवर्सा हो रही है अमलवर्सा को जील काति यानि लेक किलर भी कहा जाता है अमलवर्सा को अमलवर्सा सुचक केंदर की अस्तापना इंगलेंड के मैंचेस्टर में की गई थी अमलवर्सा सुचक केंदर की अस्तापना और नी इसमन्दी तत्वी देखे जल में जेविक तथा वो जेविक दोनों प्रकार के पोसक तत्यों की मात्रा में विर्दी की घठी घाटन कलाती है. सूपोसन कहलाती है जल में जेविक तता ओजेविक दोनों प्रकार के पोसंततों की मात्रा में विर्धी की घटना कहलाती है सूपोसन गंगा नदी में जेव रसाइनिक ऑक्षिजन मांग यान बी ओडी की सरवाधिक मात्रा पाए जाती है कानपूर एवं इलहाबाद अब परदूसक क्या है दोस्तों आर्सेनिक है भूमिगात जल को परदूसीत करने वाले ओजेविक परदूसक क्या है आर्सेनिक है आर्सेनिक का बहतर अब सोसन माना जाता है धान का पोधा को नेक्स्ट है परिच्छा द्रिष्ठी से देखे क्या आपको याद रखें नौक नी नौकनी सलक्षन पेरों का मुर्णा यानि फ्लुवराइड के परदुसम द्वारा उत्पन होता है जैब सोचाले परनाली में ओवायविये जीवानु अपसिष्ट पदार्तों का विघटन या विखंडन कर उसे पानी और गैस मिथेन में प्रिवर्तित कर देता है जैब सोचाले परनाली में ओवायविये जीवानु अपसिष्ट पदार्तों का विखंडन कर उसे पानी और गैस मिथेन में प्रिवर्तित कर देता है फ्लुवराइड तत्व का अतिधिक संद्रन फ्लुवरेसिस नमक रोग का कारण बनता है नेक्स बियोडी क्या होती है यह काफी पॉपलर नाम है दोस्तों बियोडी बियोडी का फुलुवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व मापन की मुख्य इकाई है ये और अधिक मात्रा जल संक्रमन का सूचक है अब धारना देखिए कार्बनिक अपसिष्ट की मात्रा में विर्धी अब गटन के दर में विर्धी ऑक्षियन के उपयोग में विर्धी और घूली ऑक्षियन की मात्रा में कमी ये इसकी अब धारना ह दोस्तों याद रखेगा निक्ष धुनी पर्दुसन के बारे में देखी किसी वस्तू से उत्पन समानी आवाज को कहा जाता है धुनी आधिक दिर्वित्ता वाली धुनी का नाम है सोड़ क्या है सोड़िये तो जानती है तेज धुनी को वतावरण में इसके विपरित प्रभ में दोस्तों याद रखिएगा प्लास्टिक परदुसन के बारे में देखिए एकजामपल काफी है इंपोर्टेंट है पॉलिथीन एथिलीन का पॉलिमर बहुलक होता है पॉलिथीन एथिलीन का पॉलिमर बहुलक होता है दोस्तों प्लास्टिक का थेला एक थर्मो प्लास्ट प्लास्टिक है जिसे प्राप किया जाता है एथलीन के बहूली करण से, प्लास्टिक लोहा सीसा अक्षे पर्धुस्त याणि नवाइो डिगरेबल पूल्यूटेंट्स के स्रेनीम आते हैं। नेक्स्ट रेडियू धर्मी वो अनी गैस ये परदोसन के बारे में आप हम लोग पढ़ेंगे भपाल गैस दुरगतना तीन दिसमबर 1984 का का कारण क्या था मिथाल आइसो साइनेट यानि CH3NC दोस्तों CH3NC, Methyl Isosinate, भुपाल गैस दूरगट न 12 स्मेल 1984 का कारण था, Methyl Isosinate, याद रखेगा, Methyl Isosinate, गैस का पढ़ियूग किया जाता है, कर्भोनेट कृतनासकों के उतकादण में, मिथाल आइसो साइनेट गैस के मतलब पर्योग किया जाता है कार्बोनेट किटनासक के उत्पादर में दोस्तों किया जाता है यूक्रेन ततकालीन सुवियस संग के चर्णोबिल इस्तित पर्मानों के अंद में हुई नाविके दुरगट नाति थी है 26 अपरी 1986 यूक्रेन ततकालीन सुवियस संग के चर्णोबिल इस्तित पर्मानों के अंद में हुई नाविके दुरगट नाति थी है 26 अपरी 1986 नाविके उर्जा का उपयोग प्राया उसमिय पर्दूसन का ये कारण है दोस्तों नेक्स्ट पर्दूसन एब रोग से समनित कुछ कोस्तन है जिसे आपको याद रखनी है देखे पर्दूसक और समनित बीमारी है पारा से बीमारी है दोस्तों मीना माता रोग होता है केड्मियम से इटाई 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 रोग होता है नाइट्रेट आयन से बुलू बैबी सिंड्रोम होता है, फ्लोराइड आयन से दोस्तों फ्लोरोसीस दात की बिमारी होती है, पारा से मिनी माता रोग होता है, केर्मियम से इटाई इटाई रोग होता है दोस्तों, नाइट्रेट आयन से बुलू बैबी सिंड्रोम रोग होता ह प्लॉराइड आयन से फ्लॉरोशीष दात की बिमारी होती है यह काफी इंपोर्टेंट थी याद रखेगा इसको नेक्ष्ट वायु प्रदुसाद को परभावित अंग है देखे ईस्वेस्टोस धूल ये फेपला को परभावित करती है इस्वेस्टोस धूल फेपला को मच् एक्साइड रक्ट ध्धमियों को प्रभावित करती है काबा मोझार याद रखेगा ना्येट्रीजन ये ये cancer जैसा रोग मतलब जर्म देता है nitrogen के oxygen ये cancer के रोग का जर्म देता है धूलकन धूलकन ये 100 समंद्री रोग को फहलाता है धूलकर 100 समीती रोग सीशा केंडरीय तंत्रिका तंत्र ये वा मानव मस्तिष को प्रभावित करती है काबा मुन ओक्साइड हिर्दे को छती पहुंचाती है नाइट्रोजन के ओक्साइड केंसर जैसा घातक बीमारी होता है इससे धूल कन स्वास समंदी रोक्स समंदी थे और ये दोस्तों सीसा केंदरी के तंत्रिका तंत्र मानम मस्ति से ये समंदी थे नेख से पर दूसन विबीत के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे देखिए मत्पूंत थे हवा में तरते हुए स्वासनिय सुक्ष में कनों का आकार होता है लगवा 2.5 मैक्रून सरसों के बीज के अब मिसरक के रूप में समनेता पड़ियों किया जाता है सरसों के बीज के बीज के अब मिसरक के रूप में समनेता पड़ियों किया जाता है आरजी मौन के बीज का एसबेस्टोस फाइबर से गीरे वातावरन में ज्यादा देर रहने से होने वाले रोग का नाम है तो याद रखेगा एसबेस्टोसिस क्या एसबेस्टोस फाइबर से गीरे वातावरन में ज्यादा देर रहने से होने वाले रोग है तो याद रखेगे, एस्वेस्टोसिस है, एस्वेस्टोसिस, नेश्ट कुरा कच्रा को जलाने के लिए परियोग किया जाता है, याद रखेगे, कुरा कच्रा को जलाने के लिए परियोग किया जाता है, इंसेन रेटर का, इंसेन रेटर का, कुरा कच्रा को जलाने के लिए, नेक्स्ट एक्जाम के द्रिष्टि कुन से? नेक्स्ट नोट नेक्स्ट एक अंतराष्टिये दिवस मनाने का निन्न लिया गिया जुन 2001 में केंद्रिये वन पडियावरन एवं जलवायू मंत्राले ने केंद्र पडियायु जीत योजना के रूप में राष्टि जिल सरक्षन पडियोजना की सुरूआत की थी परबरी 2013 में राष्ट जिल सरक्षन पड़ी उजना और राष्ट ये नम भूमी सरक्षन कारक्रम को सनुवीत कर बनाई गई नई उजना का नाम में राष्ट जल ये परिस्तितिकी तंत्र सरक्षन उजना जल हाणी को रोकने के लिए प्राया काटों में बदल जाती है यह important चीज है काटों में बदल जाती है next प्रिछा द्रिश्टी से बहुत है या दखिया दोसो क्लोरेमीन तथा क्लोरीन डायोकसाइड प्रयोगत किया जाते जल के जिवानों मुख्त करने में पैजल को जिवानों रहित करने के लिए प्रयोगत किया जाता क्लोरीन गैस एवं बिलेचिंग पोडर को पैजल को जिवाननु रहित करने के लिए प्रियोग किया याथ कलोरिन गैस एवाम विलेचिंग पोर्डर का नेक्स्ट वाटर प्रिवेंशन एवाम कंट्रोल आप पोलिउशन सेस एक्ट लागों किया गया वर्स उसटतर में लागो किया गया, नेक्स्ट, नोट, प्रावेगनिक वीकिरन का परकार विदू चुमबक्य वीकिरन है, दोस्तों, प्रावेगनिक वीकिरन का परकार क्या है, तो विदू चुमबक्य वीकिरन है, प्रावेगनिक वीकिरन युगते जल सुधन पर नालियों में, बिना किसी ख उखेतरनाक रासायन का प्रियोग किये जल को कितानों मुक्त किया जाता है इंपॉर्टेंट है नेच्ट आब हम लोग पढ़ेंगे देखिए दोस्तों कमिंग सुन में यह है दोस्तों सभी एमसी क्यू कुसर्ण एक वीडियो हम लोग समात करेंगे यह दोस्तों कल यह वीडि में जो पूछे गए थे सभी इस बुक में दिया गया है दोसो साइंस का इसे एक ही वीडियो में हम लोग कंप्लीट करेंगे ये भी दूस्तर कमिंग सुन में है ये काफी है इंपोर्टेंट है रेलवेग ग्रूब डी एकजाम के द्रिष्ठी कुन से नेक्षे विभीत उतर पर्देश में पर्थम बायो टेक्नोलोजी पार की अस्थापना की गई थी लखनों में सुनामी की उत्पत्ति का कारण क्या है समुद्र के भीतर उत्पन भुकम सुनामी की उत्पत्ती के कारण है समुद्र के भीतर उत्पन भूकंप मोसम विग्यान समंदी प्रेक्षन के लिए गुबारों को भरने में परियुक्त गयस है हिलियन डाइनोसोर्स का कर्विस्तान नाम से परसीद अस्तल है मोंटाना अमिर्का में है वह भारती क्रिसी वेग्यानिक जिससे संहुत राश परियावरन कारिकरम यू एन एपी द्वारा फादर आप एकोनोमी के एकोलोजी की उपादी दी गई है नेक्ष दोस्तों दिवस है और थीमें जिससे आपको याद रखनी है विस आदर भूमी दिवस 2021 की थीमें आद भूमी एवम जल विस परियावरन दिवस 2021 की थीमें दोस्तों एको सिस्टम रेस्टोरेशन विस जल दिवस 2021 की थीमें वेल्यूइंग वाटर विस जल दिवस 2021 की थीमें वेल्यूइंग वाटर विस वन जिवस 2021 की थीमें वन और आजिवी का लोगों और ग्रह को बनाए रखना दोस्तों ये इसकी थीमें विस सोचालेदबद 2020 की थीम क्या है सतत स्वक्षता और जलवायू पडिवर्तन विस सोचालेदबद 2020 की थीम है नेक्स्ट विवीन पुरुसकार है दोस्तों जिसे आपको याद रखनी है इंद्रा गांधी पुरुसकार समंदी छेतरे दोस्तों देखे क्या है इंद्रा गांधी पुरुसकार ये किसे समंदी थे? तो प्रियावरन के चेतमे सार्थक योगदान से प्रियावरन पुरुसकार देने वाले संगठन एवां व्यक्ती से समंदी थे बोरलोग पुरुसकार क्रिसी एवं प्रियावरन छेत में दिया जाता है राजीव गांधी प्रियावरन पुरुसकार जो है ये स्वक्ष प्रोदित की एवं विकास में दिया जाता है राजीब गांधी पर्यावरन प्रुसकार स्वक्च प्रुदित की एबम विकास में दिया जाता है वैस्विक पांसो ग्लॉबल पांसो पर्यावरन स्रक्चन है तु किये गए उत्किष्ट कारियों के लिए दिया जाता है नेक्ष देखिए क्या इंपोर्टेंट है जिसे आपको याद रखनी है, 214 दिवास 19 नमबर को मनाया जाता है, 214 दिवास 19 नमबर को मनाया जाता है, 214 दिवास 19 मार्च को मनाया जाता है, 214 दिवास 22 मार्च को मनाया जाता है, पिर्थवी दिवास 22 अप्रिल को मनाया जाता ह 24 दिवस 16 अक्टुवर को मनाय जाता है विसू पसु दिवस 4 अक्टुवर को मनाय जाता है यह काफी इंपोर्टेंट है दूस्तों अब दखए 25 प्रियावरन दिवस अक्टुवर पर्थम सुंबार को मनाय जाता है विस प्रियावरन दिवस पुछा जाता है नेक्स्ट एकजाम के द्रिष्टी कौन से देखिए क्या इंपोर्टेंट है धान के खेत कोईले का खनन पालतु पसु आदर भूमी तथा दिमक सुरोच से मिथ्यन याने CH4 गयस निकलती है वैसे को उसमन के फल्स रूप जिसकी बरंबारता और परचनरता बढ़ रही है वे है दोस्तों चक्रवात था तूफान वैसे को उसमन के फल्स रूप जिसकी बरंबारता और परचनरता बढ़ रही है वे है चक्रवात था तूफान है पिर्थवी का धोरी पर विवस्था बदलना जलवायू परिवर्तन के लिए एक कारक है यह सुझाया था तो यादर के मिलूटीन मिलान कोवीच ने यह सुझाया था यह जो लाग हुई थी एकिस मार्च 1994 को युनाटेड नेसंस फ्रेमबवार के कर्वेंसंस और क्लाइमेट चेंज यू एन एप सी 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 एक अंतराष्ट संदी है जो लाग हुई थी एकिस मार्च 1994 को वह ग्याज जो धरती पर हानिकारक और लाबदायक दोन है वह है कारबन वाग है जो धरती पर हानिकारक और लाबदायक दोन है कारबन डायोकसाइड वाइमंडल के प्राकरतिक संतुलन के लिए कारबन डायोकसाइड की उप्यूकत संदर्ता मानी जाती है 0.03 परती सत्य नेक्स्ट है नेक्स्ट एक्जाम के द्रिष्टी कोन से देखिए क्या है इंपोटेंट है गीन हाउस गैसों की संकल्पना की थी जो सेब फोडियर ने गिन हाउस ग्यास की संकलपना की थी जो से फोडियार ने परियावरान में गिन हाउस ग्यास ग्यासों की उधारन है दोस्तों जलवास्म, कारबन डियोकसाइड, मीथेन, नाइट्रस ओकसाइड, ओजोन और कलोरो फ्लोरो कारबन पडियावरण में गिन हाउस ग्यास कुण कुण सी है जल वास्फ सबसे पहले करबन डियोकसाइड उसके बाद मीथ है नाइट्रस ऑकसाइड ओजोन और कुलरो फ्लोरो कारबन अब अस्तान है और अस्तान विभाग है जिसे आपको याद रखनी है दोस्तों भारती वन स्रक्षन विभाग कहा है देहरादुन भारती वन स्रक्षन विभाग कहा है दोस्तों मुख्याले इसका देहरादुन सुस्ग वन अनुसंधान संस्थान यानि ए एप आराई का मुख्याले कहां जोधपूर में सुस्ग वन अनुसंधान संस्थान का मुख्याले जोधपूर में है इंस्च्ट ऑप उड साइंस एन टेक्नोलोजी का मुख्याले बैंगलोरू में Institute of Wood Science and Technology का मुख्याले दोस्तों बैंगलोरू में है वर्सावन अनुसंदान संस्तार का मुख्याले जोरहाट में है निश्च भारतिय वनस्पातिक सर्वेक्षन बिवा का मुख्याले कोलकाता में है Institute of Forest Genetics and Tree Breeding का मुख्याले कोयमबटूर में है Institute of Forest Genetics and Tree Breeding का मुख्याले कोयमबटूर में है राष्टी पादप अनुवांसिक संसादन ब्यूरो का मुख्याले नई दिल्ली में है राष्टी प्रियावरन अभियांत्रिक सोथ संस्तान का मुख्याले कहा है नागपूर में है नेक्स्ट है वन अनुसंदान संस्तान का मुख्याले देहरादून में है आप देखिए दोस्तों ये काफी इंपोर्टेंट है दोस्तों इसे याद रखेगा वन निती 1922-1988 संसोदित हुआ था 1988 में संयुक्त वन प्रमंधन के तह दोस्तों या भारती वन अधिनियां 1927 भारती वन अधिनियां दोस्तों 1927 याद रखेगा वन निती पुछा जायत 1922, संसोदित 1988 हुआ था, सहीत वन प्रबंदन याने GFM, भारतिय वन अधिनियम 1927, वन जीम सरक्षन अधिनियम 1972, याद रखेगा, वन सरक्षन अधिनियम 1908, प्रियावण सरक्षन अधिनियम 1986, जै विविता अधिनियम 2002, नेक्ष दोस्तों, आपको ये भी याद रखनी है, सब्ध है और समन्दित व्यक्ति है, हरित विकास W.M. Adam से समन्दित है, प्राकरतिक करिसी का अनवें सक याद के मासा नोभू फुकु ओका से समन्दित है, दोस्तों, परस्तितिक तंत्र टांसले से समल्दी थे नीस ये गृणेल से समल्दी थे, गीन हाउस गयास की संक्लपना जोसे फोडियर से समल्दी थे एकोलोजी अर्नेस्ट हेकल से समनी थे, हरित विकास W.M. एडम से समनी थे, प्राकिर्तिक क्रिसी का अन्वेंसक मासा नोवु फुकुव का समनी थे, परस्तितिक तंत्र टांसली से समनी थे, परस्तितिक नीस गिनेल से समनी थे, गिन हाउस ग्यास की संक्रपना जोसे फोडिय से समनी थे sociology Ernest Hickle से समनी थे ecology नेक्ष जेव विद्ता यह रेमंद दासमेन से समनी थे बायोसपीयर रिजर्ब एडवर्ड-सुये नेक्ष परिच्छा उप्योगी द्रिज्टिकों लखिमपूर खिरी जनपत में इस्तित है दुद्वा राष्ट उद्यान, उतर पर्देश के लखिमपूर याद रखेगा खिरी जनपत में, पूझा जाता है, सलीम अली राष्ट उद्यान इस्तित है जम्मु कस्मी में, लोक्टक जील भारत में ताजे पानी यानी मीठा पा में घी राश्ट्य उध्यान गुजरात के जुनागर में इस्तित्यां यह परसीद है नेक्स्ट एक जाम के दिश्टी कोंसे देखेए दोस्तों क्या important है परियावरन वन एबम मंत्राले द्वपारा राश्ट्य वायू गुनवत्ता सुचकांग नेशनल Air Quality Index यानि एनए एक क्युवाईड़ जारी किया गिया यह 17 अक्टवर 2014 को यह सुचकांग सरी छितरों में वायू परदुसन का अस्तर बताने के लिए काड़ करता है याद कारी करता है एक संखियां एक रंग या एक संखियां रंग एक वीबरन यानि one number, one color, one description के रूप में दोस्तों या सुचकां के सहरी छित्रों में वायू पर्दुसर्ण का अस्तर बताने के लिए कारी करता है क्या तो याद रखियेगा एक संखियां एक रंग एक वीबरन यानि one number, one color, one description के रूप में next P, देखे PM, PM2.5, PM2.5, PM10, SO2 और NO2 जिस सहर में वायू पर्दुसर्ण के बढ़ते अस्तर का कारण है वह है दोस्तों दिल्ली PM2.5, PM10, SO2 और NO2 जिस सहर में वायू पर्दुसर्ण के बढ़ते अस्तर का ये कारण है यह है दोस्तों दिल्ली में जलवायू एबं स्वक्च वायू गठवंदन यानि Climate and Clear Air Collision यानि CCAC मुखेता जीन पर दुस्वकों पर केंदरित करता है वे हैं मिथेन, काला कार्बन और दुस्तों हाइडो फ्लूरो कार्बन याद रखेगा जलवायू एबं स्वक्च वायू गुनवत्ता Climate and Clear Air Collision यानि CCAC मुखेता जीन पर दुस्वकों पर केंदरित करता है वे हैं मिथेन, काला कार्बन एबं हाइडो फ्लूरो कार्बन वायू पर्दुसर नियंतरन है तू वायू यानि वी ए वाय यू परनाली का सुबारम किया गया दिली में याद रखेगा नेक्स्ट ऐसे पर्दुसक जिनके कनो का व्यास दो मायक्रोन से कम होता है वेब वाय मंडल से स्वक्च नहीं किये जा सकते हैं वर्सा द्वारा वेब वाय मंडल से स्वक्च नहीं किये जा सकते हैं वर्सा द्वारा वे वायू पर्दुसक जो पर्दुसक स्रूत से सीरे वायू में मिलते हैं कहलाते हैं प्रात्मिक पर्दुसक कहलाते हैं स्यूपतुराज अमीरिका का पर्थम राष्ट नेसल पार्क है याद रखेगा और यहीं पर दोस्तों इस बुक में जितनी भी एक्जाम की दुष्टी कौन से important point दी गई थी जो काफी important है एक्जाम के लिए दोस्तों यह सभी को आज हम दोस्तुरूस लेकर अंत तक इसमें दोस्तों complete किये और यह वीडियो आप लोगों कैसा लगा दोस्तों आसा करते हैं यह वीडियो आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा होगा अगर दोस्तों अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा सेर कर दीजिएगा कम से कम अपने दोस्तों को इस चैनल से जोडने का प्रियास जरूर कीजिएगा असा करते हैं आप ऐसा जरूर कीजिएगा, चलि दोस्तों दुस्ते वीडियो मिलते हैं, तब तक कलिए हैं विद्ली नाइस जेल अलव यू, अपना ख्याल रखियें, अपने दोस्तों का ख्याल रखिये एक बात हमेशा याद रखेग दोस्तों महिनत कभी विवेर्थ नहीं होता है महिनत का फल जो भी होता है बहुत नहीं अच्छा होता है दोस्तों इसलिए अधिक साधिक और अच्छा साच्छा महिनत कीजिए और फल भी अधिक साधिक और अच्छा साच्छा पाईए चली दोस समय सरोक मार्सिंस चूड़े स्टडी में आपका हार्दी स्वाद करता हूँ आसा करता हूँ कि आपला हूँ प्रहाई बहुत अच्छी से चल रही होगी आज हम लोग पढ़ने वाले हैं दोस्तों महस्कुमार बनवाल की समर्य अध्यन की ये बुक जो कॉस्मोस पॉब्लिकेशन का है दोस्तों इंसियाटी सार संग्रह यह वाल- coded फॉर्म में इसको दिया गिया है और यह काफी इंपॉर्टेन्ट है सभी एक्जाम के दृष्टिकों से आपको हम कहना चाहेंगे दोस्तों ये बुक में वही कोशन दिया गया है जो एकजाम के दृष्टिकों से अति महत्पून कोशन है दोस्तों उसी को इसमें कभर किया गया है और ये काफी important बुक है और ये दोस्तों महसकुमार बनवाल की बुक है तो ये कितनी important बुक होगी य तो आप लोग जानते ही है दोस्तों महसकुमार बनवाल की जितनी भी बुक आती है वो काफी important बुक होती है दोस्तों और ये cosmos publication की है तो इसमें दोस्तों quality और content में कोई compromise इसमें नहीं किया गया है दोस्तों अच्छी तरह से सजा के इस बुक में बिल्खु adjust करके दिया गया है जो आपको याद करने में काफी ये सिवधा दीगी दोस्तों और इस बुक में ये biology जो दिया गया है दोस्तों ये biology कितनी important point होती है exam के दिश्टिकों से ये तो आप लोग जानते ही है इस biology को आज हम लोग सुरू से लेके आं तक दोस्तों एक ही वीडियो में complete करेंगे ज एही बुक है दोस्तों Cosmos Publication का और ये स्रीज नमर 15 है और ये NCRT सार संगर है दोस्तों वाल लाइनर फॉर्म में इस बुक को दिया गया है और ये Cosmos Publication का है दोस्तों और ये महस कुमार बनवाल की ये बुक है आपको बता दूं कि महस कुमार बनवाल की जितनी वी बुक आत इस कोर्स को हमेशा अपने मन में रखिएगा लगणों से घर का नोका पार नहीं होती कोशिस करने वालों की हार नहीं होती ननी चीटी जबदाना लेकर चलती है चटती दीवारों पर सुवार फिसलती है मन का विश्वास रगों में सास बरता है चटकर गिरना गिर का चरना नहीं अखरता है, आखिर उसकी महनत बेकार नहीं होती, कोशिस करने वालों की हार नहीं होती, डूब क्या सिंदों में गोता खोर लगाता है, जा जाकर खाली हाथ लोट कराता है, मिलते नहीं साजी मोती गहरे पानी में, मिलते नहीं साजी मोती गहरे पानी में, बढ़ता दोगुना उत्सा इसी हेरानी में, मुठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिस करने वालों की हार नहीं होती, एक अंतिम पक्ती है दोस्तों, वो सफलता एक चनोती है इसे स्विकार करो, क्या कमी रह गई, देखो और अगो तुम, कुछ किये विना ही जे जे कार नहीं होती, कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती, अगर दोस्तों, जीवन में मुसीवत आए तो कभी घबराना मत, क्योंकि गिरकर उठने वाले ही तो इतिहास बदलते हैं दोस्त बिना महनत का कुछ भी नहीं होता है ये आप याद रखेगा इसलिए दोस्तों अधिक से अधिक और अच्छा सच्छा दोस्तों महनत कीजिए बिल्कूल और एकजाम निकलेगा दोस्तों इकजाम क्यों निकलेगा दोस्तों बिल्कूल निकलेगा सिर्फ दोस्तों एक बार से नहीं निकलता है बिल्कुर निकलेगी दोस्तों दुनिया मा इसा कोई भी चीज नहीं है जो आप लोग से नहीं होगा सभी होगा दोस्तों सब तो आदमी ही करता है दोस्तों तो आप क्यों नहीं किजिएगा आप भी कर लिजिएगा दोस्तों सिर्फ दोस्तों एक बार मन साथ हमेशा ख़़ा रहेंगे दोस्तों और हमेशा जो भी होगी हमसे दोस्तों वो सभी भूख को हम complete करेंगे दोस्तों चलिए हमें start करते हैं start करने से पहले ये देख लिजीए दोस्तों इस भूख का ये अनुकर्मनीका है जिसमें हम लोग भारती राजवेस्ता जिसे हम लोग सुरूस लेके आन तक complete कर चुके हैं और भुगोल में भारत का भुगोल भी हम लोग दोस्तों सुरूस लेके आन तक complete कर चुके हैं अब हम लोग complete कर रहें विज्यान विज्ञान में दोस्तों भोती विज्ञान को भी सुरूस लेकर अंतक कम्प्लीट कर चुके हैं और असान विज्ञान को भी दोस्तों हम लोग कम्प्लीट कर चुके हैं और आज हम लोग कम्प्लीट करेंगे जे विज्ञान याद रखेगा जे विज्ञान को आज हम लोग दोस्तों सुरूस लेके अंतक कंप्लीट करेंगे और ये काफी इंपोर्टेंट ये टोपिक है दोस्तों इसे भी आज हम लोग कंप्लीट करेंगे और दोस्तों इसमें एक और सब्जायट को आज हम लोग कंप्लीट करेंगे व के करके सभी subject को दोसतों हम लो एक भी subject नहीं चोरेंगे सभी को complete करेंगे दोस्तों step by step आप लोग बनी रहेगा दोस्तों चली दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं जी विग्यान यानि बाइलोजी का पहला चेप्टर है जी विग्यान की सखाएं ब्रांचेस और बाइलोजी का पहला कोस्तने विर्टी कल्चर के द्वारा क्या उत्पादित होता है अंगूर यानि विर्टी कल्चर में किसका अध्यन किया जाता है अंगूर का के अंतरगत विर्धावस्ता या आयर विर्धी के प्रभाव का अध्यन किया जाता है वर्मी कल्चर में कौन सा किट पर्युक्त होता है केचवा यानी अर्थवार्व वर्मी कल्चर में कौन सा किट पर युक्त होता है केचवा यानि अर्थवार पैडोलोजी के अंतरगत किसका विज्यानिक अधिन किया जाता है मिर्दा का पैडोलोजी के अंतरगत मिर्दा का अधिन किया जाता है फुलों के अधिन को क्या कहते हैं, एंथोलोजी कहते हैं, किटों का वेज्यानी का अधिन क्या कहलाता है, एंट्रमोलोजी, जनसंक्या एवा मनब जाती के आखनों का अधिन क्या कहलाता है, जनसंक्या एवा मनब जाती के आखनों का अधिन क्या कहलाता है, जनांकी क्या कहला जिवासुबनस्पति यानि पेलियो बोटनी के अंतरगत पादब जिवास्म फोसिल प्लांट्स का अध्यन किया जाता है। अस्तियों का अध्यन किस साखा के अंतरगत किया जाता है। जिवासुबनस्पति यानि पेलियो बोटनी के अंतरगत किन जनतों का अध्यन किया जाता है। जिवासुबनस्पति यानि पेलियो बोटनी के अंतरगत किन जनतों का अरस्तु। वनस्पति विज्ञान के जनक कोने थियो फ्रेश्टस। सुक्ष्म जी विज्ञान के जनक कोने लुई पास्चर। जिवानु विज्ञान के जनक कोने रोबर्ट कोज। पर्तिरक्षा विज्ञान के जनक कोने एडवर्ड जेनर। वर्गी की अथवा वर्गीकरन विग्यान के जनक याने टेक्सोनोमी के जनक कों है तो केरोलास लीनियस रुदिर परीशंचरान तंतर बलर्ड सरकुलेशन सिस्टम के जनक कों है विलियम हार्वे रुधिर परिशंचरं तंत्र, बलड सर्कुलेशन सिस्टम के जनक कोन है, विलियम हारवे, कोशिका विज्यान साइटोलोजी के जनक कोन है, रोवाट हूग, उत्परिवर्तन म्यूटेशन के जनक कोन है, हीगो डिबरीच, कवग विज्यान माइकोलोजी के जनक कोन है, हैंरि पादब शरीर किडिया विज्ञान प्लांट साइकलोजी के जनक कोन है तो याद रखेगा एस्टीपन हिल्स है एस्टीपन हिल्स रुधिर वर्ग ब्लड ग्रूप के जनक कोन है तो याद रखेगा शरावी विज्ञान प्लांट साऋמעल अनुवाँसिकी याणि जेनेटिक्स के जनक कोन है तो याद रखेगा जोनमेंडल अनुवांसिक यानि जेनेटिक्स के जनकों है ग्रेगर जौन मेंडल आधुनिक अनुवांसिक यानि जेनेटिक्स के जनकों है ग्रेगर जौन मेंडल भारतिये पूरा वनस्पति विग्यान इंडियान पेलियो बोटनी के जनकों है बिर्बल साहनी अनुवांसिक अभियांत्र की यानि जेनेटिक इंजिनेरिंग के जनकोन है पॉल बर्ग हैं सेवाल विज्यान यानि फाइकोलोजी के जनकोन है विलियम हेन्री हार्वे भारतिय सेवाल विज्यान इंडियन फाइकोलोजी के जनकोन है एम ओपी आयंगर भारतिय सेवाल विज्यान इंडियान फाइकोलोजी के जना कोण है? M.O.P. आयंगर भारतिय प्रस्तित की यानि इंडियान इकोलोजी के जना कोण है? रामदेव मिस्रा असधी विज्यान यानि फार्मा सेट्यूकल साइंस के जना कोण है? तो हिपोक्रेटस अजदी विग्यान के जनक कोन है? हिपोक्रेटस सुख्षम दर्सकी यानि माइक्रो एसकोपी के जनक कोन है? एंटिनी वान लुएन होग सुख्षम दर्सकी यानि माइक्रो एसकोपी के जनक कोन है? एंटिनी वान लुएन होग जिन चिकिसा के जनक कोने एंडर्सेन, जन्तु विग्यान, जी विग्यान की ही एक साका है अरस्तु को जन्तु विग्यान का जनक पादर अवजिलो जी कहा जाता है वनस्पति विज्ञान की परमुख सखाएं के अंतरगत देखे क्या है दोस्तों यह काफी important है घास विज्ञान यानि एग्रो एस्टोलोजी घासों का अध्यन वो पालन इसमें किया जाता है एग्रोइस्टोलोजी यानि घास विज्ञान में घासों का अध्यन वो पालन किया जाता है एल्गोलोजी में सेवालों का अध्यन किया जाता है एल्गोलोजी में सेवालों का अध्यन किया जाता है या फाइकोलोजी में सेवालों का अध्यन किया जाता है जिवानों विज्ञान यानि बैक्ट्रियोलोजी में जिवानों का अध्यन किया जाता है ब्रायोलोजी में ब्रायोफाइटा का अध्यन किया जाता है केसिडोलोजी में पादपो में रोग जन ये गाठो पादप कैंसर का अध्यन किया जाता है केसिडोलोजी में पादपों में रोग जनी गाठो पादप कैंसर का अध्यन किया जाता है डेंड्रो क्रोनोलोजी में विरिक्षों की आयू का अध्यन किया जाता है डेंड्रोलोजी में विरिक्षों एवं जारियों का अध्यन किया जाता है ડेन्डोलोजी में विरिक्षों यवं झारियों का अध्यान किया जाता है इकोलोजी में पोधों का वतावरण से समंध का अध्यान किया जाता है एकोनोमीक बोटनी के अंतरगत आर्थिक महतु के पोदों का आध्यन किया जाता है और एथनोबोटनी के अंतरगत आरिवासियों दोआरा पादपों के उप्यों का अध्यन किया जाता है फोरेश्ट्री में वनों का अध्यन किया जाता है एक्सो बाइलोजी में आनिगरों पर संभावित जीवों की उपस्ति का अध्यन किया जाता है एकसो बाहिलोजी में अनिग्रों पर संभावित जीवों की उपस्ति का अध्यन किया जाता है और जेनेटिक इंजिनेरिंग, जेनेटिक इंजिनेरिंग के अंतरगात कृतिम जिन्स, यानि आर्टिफिसियल जिन्स का निर्मान वो अस्थंतरन का अध्यन किया जाता है। सुष्म जीवों का अध्यन किया जाता है। पादपों के साथ समंधों का अध्यन किया जाता है। पेलियो बोटनी के अंतरगात पादप जिवासों का अध्यन किया जाता है। पेलियो बोटनी के अंतरगात परागकनों का अध्यन किया जाता है। पेरासीटोलोजी के अंतरगात पोसक तथा पर जिवियों के समंधों का अध्यन किया जाता है। यह काफी important सभी है दोस्तों क्या फर्मेकोलोजी के अंतरगात औस दिये पादपों का अध्यन किया जाता है। फिजियोलोजी के अंतरगात विभीन पादपों के जेवी किरियाओं का अध्यन किया जाता है। टेरीडोलोजी के अंतरगात टेरीडोफाइट्स का अध्यन किया जाता है। के अंत्र illustrator अंत्री सटा वाईमंडल में इस्तित्पादपों का अध्यण किया जाता है मिल्स एक स्पर मॉलोजी यह एक भी सुरि के प्रवार्ब या का धिया कि याइन किया जाता है हाइड्रोपोनिक्स हाइड्रोपोनिक्स के अंतरगत इस साखा के अंतरगत बिना मिर्दा के बागवानी की जाती है नेक्स अब हम लोग पड़ेंगे जन्तु विग्यान की परमुख साखा हैं जो कि काफी यह इंपोर्टेंट है वो देखिए एनाटोमी में विछेदन की दौरा सरीर एवं विवीद अंगों की रचना का परदसन करना होता है एंथ्रोपोलोजी में मानब जाती के संस्कृतिक विकास का अध्यान किया जाता है एंथ्रोपोलोजी में मानव जाती के संस्कृतिक विकास का अध्यन किया जाता है एकोलोजी में जेविक एबं ओजेविक वतावरन से जीवों के विवीद समंदों का अध्यन किया जाता है और एंडोक्राइनोलोजी में अंतस्रावी तंत्रों का अध्यन किया जाता है में ब्रूनिय समर्धन का आध्यन किया जाता है इंजाइमोलोजी में उत्प्रेरकों का आध्यन किया जाता है एंटामोलोजी में किट पतंगों का आध्यन किया जाता है जेनेटिक्स में जीवों के अनुमांसिक लक्षने एबं उनकी वनसागती का आध्यन किया जाता है जेनेटिक्स में जीवों के अनुमांसिक लक्षन एवं उनकी वनसागती का अध्यन किया जाता है हीमेटोलोजी में रुधिर एवं रुधिर समंधिर रोगों का अध्यन किया जाता है हरपेटोलोजी में उभैचरों एवं सरी सिर्पों का अध्यन किया जाता है हरपेटोलोजी में उवाई चरो यवं सरी सिर्पों का अध्यन किया जाता है मेमेलोलोजी में अस्तंधारियों का अध्यन किया जाता है माइक्रोबायलोजी में आतिसुक्ष में जीवों का अध्यन किया जाता है और पेथोलोजी में रोगों की प्रकिर्टी लक्षनों एवम का अधियन कीआ जाता है पैथोलोजी में रोगों की प्रिकिर्टी लक्षनों एवं कार्णों का अधियन किया जाता है रेडियोलोजी में जीवों पर वीकिरन प्रभाव का अधियन किया जाता है टेक्सनोमी में जीवजातियों के नामकरन एवं वर्गिकरन का अधियन किया जाता है आयू बिर्धी देखिए आयू बिर्धी के साथ जीवों में होने वाली परिवर्तनों का अध्यान जराविज्ञान यानि जरेंटरलोजी कहलाता है अब हम लोग पढ़ेंगे जीवन की उत्पत्ती से समन्दित परमुक सिध्धात एवं जय विकास पहला कुशन है जीव विकास को सरपर्तम किसने परिवासित किया था जीन बेप्टिस्ट डीमल याद खिया लेमार्क ने आप लेमार्क याद रखेगा दोस्तों जीव विज्ञान को सरपर्तम किसने परिवासित किया था लेमार्क ने परिवासित किया था वेग्यानिकों ने आधुनिक मनस्त का अंतिम पुर्वज कसे माना है क्रो मेग्णोन मानव को माना है वर्तमान परमान के अनुसार पिर्थी पर जीव का उद्गम लगवग कब हुआ तो दो अरब वर्स पुर्व से माना जाता है वर्तमान पर्मान के अनुसार पिर्थी पर जीव का उदगम लगभग का हुआ दो अरब वर्स पूर्व हुआ विकासवाद का सिधान्त theory of evolution किसने पर्थिपादित किया Charles Darwin ने विकासवाद का सिधान्त किसने दिया Charles Darwin ने उद्विकास का मोख्य कारक्या है प्रकृतिक वरन यानि नेचरल सलेक्शन उद्विकास के उतपडिवरतन सिधान्त मीटेशन थ्योरी ऑप इबोलेशन का परति पादन किस ने किया था तो याद रखें का ही यूगर डी ब्रीज ने किया था उत्रविकास के उत्पडिवर्तान सिध्धांत मीटेसन ठीोरी ओप इवोलेठशन का परतिपादन किस नहीं किया था ही ओर डीब्रीज नहीं किया था निक्स्ट आर्कियोप्टेरिक्स आर्कियोप्टेरिक्स जुरेसिक यूग का सबसे प्राचिन पक्षी है जो सरिस्रीप वो पक्षी वर के मद की कड़ी है याद कि आर्कियोप्टेरिक्स ये जुरेसिक यूग का सबसे प्राचिन पक्षी है जो सरिस्रीप वो पक्षी वर के मद की कड़ी है मेमत किस जीव का पुरवज है हाती का मेमत किस जीव का पुरवज है तो हाती का ये पुरवज है पिर्थुई पर सबसे पहले किस जीव की उत्पत्ती मानी जाती है नील हडित सेवाल का पिर्थिवी पर सबसे पहले किस जीव की उत्पत्ती मानी जाती है नील हडित सेवाल का, सितरीतु में पस्वों के पर सुपती काल को क्या कहते हैं तो हाइबर नेशन कहते हैं, किस जीव में सनायो तंत्र तो होता है, परंतो मस्तिस्क नहीं होता है तारपिन एश्टारफिस में, जीवानों में किस परकार के राइबोस्वों पाए जाते हैं, तो यह जाते हैं, जीवानों में किस परकार के राइबोस्वों पाए जाते हैं, तो सत्तर एस राइबोस्वो पाए जाते हैं डाइनोसोर शरीषिप रेप्टाइल स्वर्ग में आते थे जिनका उदे मेसजोई की युग में हुआ था निल हरित से वाल जिवानों तथा कवक में लवक यानि प्लास्टिट्स नहीं पाए जाते बल्कि लोमिली के आकार की कौन सी रचना पाए जाती है तो क्रेमेटो फोर्स पाई जाती है क्रेमेटो फोर्स पाई जाती है निल हरित सेवाल जिवान होता था कवक में लवक नहीं पाई जाते बलकि लोमिली के आकार की कौन सी रचना पाई जाती है क्रेमेटो फोर्स पाई जाती है किन पोधों में जायलम वाहिकाओं का अभाब होता है तो अनाविर्थ बीजी एवं टेडो फाइट्स में होता है पांच जगात वर्गी करन किसने प्रस्तूत किया था हुई टेकर ने पांच जगात वर्गी करन किसने प्रस्तूत किया था हुई टेकर ने जंपिंग जिन की खोज किसने की थी मैग क्लिन टॉक ने किया था कौन से चार डिने तथा आरेने दोनों में पाए जाते हैं तो एडिनीन गोणीन और साइटोसीन कौन सा चाल DNA तथा RNA दोनों में पाय जाते हैं एरिनीन, गोवानीन तथा साइटोसीन पाय जाते हैं ऐसे कौन से उरने वाले जीव हैं जो पक्ची वर्ग में नहीं आते दोस्तों चमगादर यानि बैट को उरने की कीट एवं चमता होते हुए भी पक्ची वर्ग के अंतरगत नहीं सामिल किया गया है बलकि इसे अस्तनपाई वर्ग में समलित किया गया है वह समू जिसके जनतु प्राया रातरी चर यानि नेक्चुरल नल होते हैं वह होते हैं मच्चर चमगादर और उल्लू वह समू जिसके जनतु प्राया रातरी चर होते हैं मच्चर चमगादर और उल्लू नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों कुछ सधार नाम तथा उनके वेग्यानिक नाम जिसको आपको याद रखनी है सम इंपोर्टेंट कोमन नेम एंड इट्स साइंटिफिक नेम शधार नाम और वेग्यानिक नाम मानब का वेग्यानिक नाम होमो सेम्पयंस है दोस्तों बाग का वेग्यानिक नाम पैंथरा टिग्री से, सेर का वेग्यानिक नाम पैंथरा लियो है, मतर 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 का वेग्यानिक नाम पैंथरा लियो है, य राना टिग्रीना है, धान का वेग्यानिक नाम औराईजा सताईवा है, सरसों का वेग्यानिक नाम ब्रेसिका केमपेस्ट्रीज है, सरसों का वेग्यानिक नाम ब्रेसिका केमपेस्ट्रीज है, चना का वेग्यानिक नाम सी सर एडिये टीनम है, गेहु का वेग्यानिक नाम टीटिकम इस्टिबम है, गाय का वेग्यानिक नाम बोस इंडिकस है, आम का वेग्यानिक नाम मेंगी फिरा इंडिका है, और इसमें वह भी दिया गिया दोस्तों जो एक्जाम में पूछी जाती है इसको आपको अच्छी तरह से याद रखनी होगी प्रकासनसलेशन की प्रकासिक एवं वह प्रकासिक अभी किरिया क्लोरोप्लास्ट में कहां संपन होती है ग्रेना एवं एस्ट्रोमा में संपन होती है मुलास्का संग के कुछ जंतुओं में नीली या हरे रंग का रक्त किसके कारण होता है तो याद रखेगा हीमोया सनीन के कारण होता है मानब हिर्दे का बाया निले परकोष्ट पुर्णता ऑक्सिक्रीत रक्त को महा धमनी में और संपुन सरी में भेजता है मानब हिर्दे का बाया निले परकोष्ट पुर्णता ऑक्सिक्रीत रक्त को महा धमनी में और संपुन सरी में भेजता है कवकों और उचतर पादपों की जरों के मदि कौन सा कर्यात्मक सहचरी पाया जाता है कवक मूल दोस्तों पाया जाता है यानि माइक्रो हिजा पाये जाता है इस्ट और मस्रूम से किस परकार के जीव है फपुन्द कपास में पाये जाने वाले पर्मु घटा कौन सा है सेलिलोज लाइक और किसे निर्मित होता है तो याद रखे कवकों एवं सेवालों से फंगी और अलगी से लाइक और किसे निर्मित होता है कवकों एवं सेवालों से जीवन चक्र की द्रिष्टी से पोधे का सबसे महत्पून अंग कौन सा होता है पुस्प अधिकांस कीट किसके द्वारा सोसन करते है वातक तंत्र यानि ट्रेकिया के द्वारा अधिकान स्कीट किसके द्वारा सोसं करते हैं वातक कंत्र या ट्रेकिया के द्वारा कुनेन आविर्त बीजी पादप यानि एंगियो एस्पैन में एक प्लांट का उधारन है जो सिनकोना नामक पादप की छाल से प्राप्त होता है तथा या मलेरिया के उपचार के लिए पर लाल रंग का क्या कारण है तो याद रिखेगा एंथोसाइनिन सेव में पाए जाने वाले लाल रंग का क्या कारण है एंथोसाइनिन टमाटर में लाल रंग किसके कारण उपस्तित होता है लाइकोपीन की उपस्तिति के कारण सतूत के फल का वेग्यानिक नाम क्या है तो सो सर्पों की विश ग्रंथियां किस अंग के समान है दोस्तों के सरुकी प्राणियों की लार ग्रंथियों के समान होती है सर्पों की विश ग्रंथियां किस अंग के समान होती है किसे रुकी प्राणियों की लार ग्रंथियों के समान होती है नेक्स्ट निफेंथिस खास याना नमक पोधा मुक्यता भारत के किस राज में पाए जाता है मेघाले में चटनों पर उगने वाले पादब क्या कहलाते हैं तो याद रखेगा सेलोध भीद कहलाते हैं घट पर नियानि पीचर प्लांट किट भक्षी पादब के अंतरगत आता है और इसकी प्राणि अपनी आत यानि इंटेस्टाइन में जल का संग्रा करता है उट कोन से प्राणि अपनी अंथ इंटेस्टाइन में जल का संग्रा करता है दोस्तों उट करता है सबसे बढ़ा उकके से रुकी जीव कोन सा है तो याद रखे कोलोसल स्क्वीड है लीची के फलों को किस साखा के अंतरगत रखा गया एकपीजी बेड़ी के अंतरगत लीची के फलों को किस साखा के अंतरगत रखा गया है एक बीजी बेडी के अंतरगत हल्दी पोधिय के तने से प्राप्त होती है तथा इसका खाने वाला हिस्सा परकंद कहलाता है लाल मिर्च किसकी उपस्तित के कारण तेखी होती है कैपसे सीन के कारण होती है दोस्तों सबसे बड़ा अस्तन पाई जीव कौन सा है वेल सबसे बड़ा अस्तन पाई जीव कौन सा है दोस्तों वेल गर्म रूधिर वाले या सम्ताप जन्तु के सरीर का तापमन कितना होता है सदेव एक समान रहता है दोस्तों समुदरी घोडा किस परकार के जीब का उधारन है मचली का वह कौन सा अस्थन पाई है जो अंडे देता है बच्चे नहीं एकिडिना वह कौन सा अस्तन पाई है जो अंडे देता है बच्चे नहीं एकिरिना जानने की एक्छा परकट करना तथा गुड़ चिंतन वो मनन करना मनुस्य को वनर गुनों से अलग करता है जानने की एक्छा परकट करना तथा गुड़ चिंतन वो मनन करना मनुस्य को वनर गुनों से अलग करता है मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे छोटी कोशी का कौशी है सुकरानू सील किस वर्ग का प्राणी है अस्तन पाई यानि मैमल का सील किस वर्ग का प्राणी है अस्तन पाई यानि मैमल का कौर्क किस पेर से प्राप्त होती है तो याद रखेगा क्वेकर से कौर्क किस पेर से प्राप्त होती है क्वेकर से प्राप्त होती है डॉल्फिन किस वर्ग के अंतरगत आते हैं अस्तन पाई डॉल्फिन किस वर्ग के अंतरगत आते हैं अस्तन पाई अफिम मॉर्फिन पोस्टी की पोधे के अधपके फल से प्राफ्थ होते हैं गन्य के रोपर देखे गन्य के रोपर में उसके किस भागा पढ़ियों किया जाता है तना का गन्य के रोपर में उसके किस भाग्रोग किया जाता दोस्तो तने का यानि गन्य को रोपा जाता तना को काट के दोस्तो लहसुन की गंद यानि the smell of garlic का क्या कारन है दोस्तो सलफळ योगी की उपस्तिती लहसुन की गंद का क्या करने सलफ़र योगी की उपस्तिती सुस्क जलवायों में अनुकूलित पेर पोधे को क्या काते हैं मरूद भीट काते हैं जलद एवं अस्तल दोनों पर रहने वाले जीवों के उभेचर वर्ग के अंतरगत रखा जाता है जैसे मेढग अधी पादप आनी पोधों पर क्यों निर्वर करते हैं तो यांतरिक सहारे के लिए ये रहते हैं नेक्स्ट टीक और माइट टीक और माइट किस जीव वन से समन्दित है मकडी वन से जुगनू यानी फायर फ्लाय की चमक किस एंजायम के कारण होती है तो लुसी फ्रस के कारण होती है नेक्स्ट सन हम्प रे से किस से प्राप्त किया जाता है फ्लो एम से लेग हेमोगलोबिन किस में पाए जाता है तो यां देखेगा लेग्यूम लेग्यूम मुल गरंथियों में, लेग हेमोगलोबिन किसमें पाया जाता है, लेग्यूम मुल गरंथियों में पाया जाता है, डार्विन की पुस्तक on the origin of species का परकासित हुई थी, वर्ष 1869 में, जै विकास के पक्ष में किस सुरोत से परतियक्ष परमन प्राप्त होते हैं, जीवास्मों से, जै विकास के पक्ष में किस सुरोतों से परतियक्ष परमन प्राप्त होते हैं, जीवास्मों से, जीवों के उद विकास के संदर्व में कौन सा अनुकर्मन सही है, जीवों के उद विकास के संदर्व में कौन सा अनुकर्मन सही है, सेला मेंडर, अजगर औ और उसके बाद कंगारू किन कैसे रुकी जीवों में कंकाल पूर्णता अनुपस्तित होता है सरीश्रीप में किन कैसे रुकी जीवों में कंकाल पूर्णता अनुपस्तित होता है दोस्तों सरीश्रीप यानि रेप्टाइल्स में कोक्रोच और सिल्वर फिस में किस परकार का पड़िसंचननतंत्र hem sc Cannes get s आसतंपय वर्ग के उत उत सर्जिनिये उत पाद किसकी द्वारा बाहर सजित किये जाते हैं अप्रा के द्वारा行了 की द्वारा an Leuten कि और उत से 09 पाद किसकी द्वारा बाहर संजित किये जाते हैं अप्रा यानि प्लेसेंटा के द्वारा चमगादर कैसा प्रानि है तो नियत थापी warm-blooded है दोस्तों विज्यान की प्लियन्ट या desired रखेगा सबस बरापक्ची जो तेज गती से दोड़ सकता है प्रंतु उर नहीं सकता है सुतुर मुर्ग यानि ओस्ट्रीच नमक युक्त मिट्टी में उगने वाले पादप हेलो फाइट्स कहलाते है नमक युक्त मिट्टी में उगने वाले पादप हेलो फाइट्स कहलाते है डूबने से हुई मिर्तियू का पता लगाने में किस जीव का महतु है डाइटम का पपीटे का पीला किस कारण होता है तो याद रखे केरिका जन्थीन की उपस्तिती के कारण पपीटे का पीला किस के करण होता है किरिका जन्थीन की उपस्तिती के कारण पोधिय के किस भाग से हल्दी प्राप्त होते है तना याद रखेगा इसका परगन खाते हम लोग किस सेवालों से आयोडीन का निर्मन होता है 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 लेविनिर्या नमक सेवालों से वे जिवानों जो आयमनलीय नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के इस्त्रीकारी जीवानों कहलाते हैं यानि नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टरिया कहलाते हैं अधिक देखे अधिक नमक वाले अचार में जीवानों जीवित क्यों नहीं रह पाते हैं क्योंकि ये जीवद्रब कुंचित होकर मर जाते हैं अधिक नमक वाले अचार में जीव तलाबों और कुवों में किस जंतु को छोड़ने से मच्छों को नियंतित करने में मदद मिलती है गेंबूसिया फीस बिस फिनॉल देखें बिस फिनॉल ए बीपी ए क्या है खाद स्वेस्टन समागरी के विकास के लिए पडियो हमे लाये जाने वाला रसायन है B-Sphenol, यह मतलब A, यानि BPA क्या है, खाद सिवेस्टन समागरी के विकास के लिए पड़ियोग में लाये जाने वाला रासायन, मिर्दा के पड़ियोग के बिना केवल खनीज युक्त सहायता से पोधे उगाने की विधी को हाइड्रोपोनिक्स कहा जाता है, मिर्दा के पड़ियोग के बिना केवल खनीज युक्त सहायता से पोधे उगाने की विधी को हाइड्रोपोनिक्स कहा जाता है, पर्ति जेविक यानि एंटि बायोटिक्स मुक्य तक किसे प्राप्त किये जाते हैं, जिवानु से, इस्ट कोसिका में कौन सा मुक्य विकर उपस होता है दोस्तों, जायमेज, जब एक ही जीन, दो या, दो से अधिक भिनभीन लक्षनों को एक साथ नियंत्रित करता है, तो इसे क्या कहा जाता है, तो इसे क्या कहा जाता है, क्यूनिन, क्यूनिन अथ्वा कुनिन, किसकी छाल से प्राप्त की जाती है, सिनकोना की छाल से, क्यूनीन अथ्वा कुनेन किसकी चाल से प्राप्त की जाती है सिनकोनों की चाल से प्राप्त की जाती है मेंडल ने अपने वानसागती नियमों Rules of Heriability को परतिपादित करने में किस पोधे का परयोग किया था गार्डेन पी मतर का मेंडल ने अपने वांसागती नियमों को पर्तिपादित करने में किस पोधे का परयोग किया था गार्डेन पी का परयोग किया था ग्रेगर जॉन मेंडल अठारसो बाइस से अठारसो चौरासी इसमी तक ये रहे थे को आधुनिक अनुवांसिकी का जनक फादर ओफ मोडन जेने टिक्स कहा जाता है अधिकांस इंजायन किस ताप पर सरवाधिक सक्रिये होते हैं नेक्स्ट सीप घोंगा इसक्वीड कोरी ओक्टोपास केटल फिस आधी मोलस्का संग के परमुख जीव है दोस्तों अब हम पढ़ेंगे कोशिका यानी सेल के बाड़े में काफी इंपोर्टेंट ये चेप्टर है दोस्तों जेब कोशिका के किस कोशिकां को उर्जाघर पावर हाउस कहा जाता है माइट्रो कॉंडिया को जेब कोशिका का किस कोशिकां को उर्जाघर कहा जाता है माइट्रो कॉंडिया को हमारे तंतर में अधिकतम ATP अनुओं को उत्पन करने वाले पद का नाम क्रेप्स चक्र है दोस्तों मानब शरीर के किस अंग में लसिका कोशिका पाए जाती है पिलिया में किस जीब में लिंग गुंसुत नहीं पाए जाते हैं छिपकिली में किस जीब में लिंग गुंसुत नहीं पाए जाते हैं छिपकिली में नहीं पाए जाते हैं सेक्स क्रोमोसों जन्तु कोशिका में अनुपस्तित होती है कोशिका भित्ति यानि सेलवाल जन्तु कोशिका मनुपस्तित होती है सेलवाल यानि कोशिका भित्ति नेक्स पीटपिंड पीटपिंड यानि कारपस लुटेनम कहां पाये जाती है अंडासय ओवरी में पीटपिंड कहां पाये जात यानि प्रोग्रामेंट के और नियंत्रान यानि सेलोलर एड मोल्एकुलर को क्या कहा जाता है याद रखेगा एपपटोशिस कहा जाता है केंद्रक यानि नुक्लियस के अंतरगत को सिका कि किकोशी का कि DNA उपस्तित होता है हरितलवक तथा माइटोकॉंडिया में, केंद्राइक aids के अंतर गति को्षिका के किस जलकी में DNA उपस्तित होता है हरितलवक तथा मास्तों धूंद उपस्तित किसी कोशिका की पाचन थेली कहते हैं लाइसो स्वम को मनुस के किस उत्तक में जन्म के पस्चात कोशिका विभाजन नहीं होता तंत्रिका उत्तक में कौन सा भाग पादव तथा जन्तु कोशिका में पाए जाता है कोशिका जिली और कोशिका द्रब केंद्रग कौन सा भाग पादव तथा जंतु कोशिका में पायाता कोशिका जिली, कोशिका द्रब और केंद्रग नेक्ट हैपर प्लासिया का क्या अर्थ है तो कोशिका के आकार में विर्धी होना जिन सदसर पर्थम किसने पर्ति पादित किया था जॉनसन ने जिन सदसर पर्थम किसने पर्ति पादित किया था जॉनसन ने रिवर्ज पर्ति लेखन की खोज किसने कि थी टेमीन एवां बाल्टी मोर ने जब एक युग में जिन दूसरे इकाई के परभाव को छुपाता है तो इस परिकरिया को क्या कहते हैं परभाविता जब एक युग में जिन दूसरे इकाई के परभाव को छुपाता है तो इस परिकरिया को क्या कहते हैं परभाविता कहते हैं कोजिका का जिवित अंस जिव द्रभ यह कहलाता है कम सिका कह रहुआ डरबी के प्रोटोब्याज्म कहलाता है यह किस से मिलकर बनता है कॉँछसा कोसिकांग प्रोटन डृन संस्लेशन में सहायता करता है रैवसुन कौन सा कोशिका प्रोटीन संसलेशन में सहायता करता है राइबोसों मानव सरी में गुंसुत्रों की संख्यां कितनी होती है 46 कौन सा तत्तो पोधों की कोशिका भीति की स्रचना का घटक है केलसियम कौन सा तत्तो पोधिय की कोशिका भीतिकी स्रचना का घटक है केलसियम सबसो छोटी जीवित कोशिका कोँशी है मायकोपलाजमा किसे जीवन का भोतिक आधार मना जाता है जीवद्रब को किसे जीवन का भोतिक आधार मना जाता है जिव द्रव यानि प्रोटो प्लाज्म को नेक्स्ट कौनसा कोसिकांग केवल वनस्पतिकोसिकां में ही उपस्तित होता है हरित लवक दुईनाम पदति के जम दाता कौन थे किरूलस लिनियस दुईनाम पदिती के जंदाता कौन थे? केरुलस लिनियर्स दो कोशिकाओं के मध्य पदार्थों का आवागवन किसके माध्यम से होता है? तो जीवद्रवत तंतु के माध्यम से किस तत्व के कोशाओं में एक्तित होने से रंदर खुल जाते हैं? पोटासियम किस तत्व के कोशाओं में एक्तित होने से रंदर खुल जाते हैं? पोटासियम किस कोशिकांग को ट्रेफिक पुलीस की संग्या परदान की गई है? गोलजी काई को प्लाज्मा जिली किस पदार्थ से बनी होती है? लाइपो प्रोटीन से प्लाज्मा जिली किस पदार से बनी होती है? तो याद रखे है लाइपो प्रोटीन से प्लाज्मा जिली की सरचना का unit membrane model किसने प्रस्तूत किया था? रॉबर्स ने वर्स 1969 में कोशिका भीतिकी सरचना कैसी होती है? पार गम्मी होती है नेक्स्ट है विस्व की सबसे चोटी कोशी का माइको प्लाजमा माइको प्लाजमा गेली से पिक्टर्म है दोस्तों विस्व की सबसे चोटी कोशी का माइको प्लाजमा गेली सेप्टिकम है विस्व की सबसे बड़ी कोसी का सुतुर मुर्ण का अंडा है दोस्तों मनवशरी में सबसे छोटी कोसी का सेरीबेलम की ग्रेनियॉल सेल होता है मानव सरी में सबसे चोटी कोशी का तो सेरी बेलम की ग्रेनियोल सेल होता है मानव सरी की सबसे बड़ी कोशी का अंडानू या ओवम होता है केवल इस्तरी में मानव सरी की सबसे बड़ी कोशी का अंडानू या ओवम होता है केवल इस्तरी में मानव सरी की सबसे लंबी कोशिका निरान होता है सबसे बड़ी पादप कोशिका कौन सी है तो कलार पो टेकसी फोलिया पुरुसों के सुकरानों तथा महिलाओं के अंड़ानों की निसेचन की किडिया अंडवाहिनी में संपन होती है पुरुसों के सिक्रानों तथा महिलाओं के अंडानों की निसेचन की किर्या अंडवाहिनी में संपन होती है अब हम लोग पढ़ेंगे पोसन यानी निट्रियेसन के बारे में मानव सरीर में किस पोसकत्तो की कमी के कारण सरीरिक विर्दी धीमी होती है प्रोटीन मानव सरीर में किस पोसकत्तों के कमी के कारण सरीर की विर्दी धीमी होती है प्रोटीन विटामिन A का मुखी स्रोथ क्या है दूद विटामिन A का मुखी स्रोथ क्या है दूद प्रोटीन एबन वसा दोनों की परचुरता किस खादपदार्थ में होती है मुंग फली में सरीर में तोचा के नीचे विदमान वसा शरीर की उसमा के हरास के विरूद अबरोधक का कारी करती है सरीर में तोचा की नीचे विदमन वसा सरीर की उस्मा के हरास के विरूद अबरोधक का कारी करती है सरीर में उत्तकों का निर्मन किस पोसकत तुसे होता है दोस्तों प्रोटीन से किस विटामिन को हार्मोन मना जाता है विटामिन डी को किस विटामिन को हार्मन मना जाता है विटामिन D को, कौन सा इन जायम प्रोटीनों के पाचन में सहायक है दोस्तों ट्रिपसिन, कौन सा इन जायम प्रोटीनों के पाचन में सहायक है ट्रिपसिन, याद रखे ट्रिपसिन, सम्मानी किरियासिल महिला के लिए प्रोटीन की उप 70 ग्राम् प्रोटीन fracture के आवेसकता होती है अस्तंपान करवाने मां को बर्ति दिन आहर में लगवक 70 ग्राम् प्रोटीन सेहो करता है स्टार्च, लार किसके पाचर में स्टार्च干ता है स्टार्च, कि स्टार्च रूज्ट एछ inicial है ? पाचन की अधिकांस किरिया किस अंग में संपन होती है, छोटी आंट में संपन होती है, मास की तुलना में मचली को सुपाची और लाबदाय के क्यों माना जाता है, बहु ओस्तंत्रिप्त वसा अमल की उपस्तति के कारण, मास की तुलना में मचली को सुपाची और लाबदाय क्यों माना जाता है, बहु ओस्तंत्रिप्त वसा अमल की उपस्तति के कारण, दूद किस बैक्टरिया के कारण खराब हो जाता है, लेक्टो बेसिलस बैक्टरिया कारण, फासपुरस शरी में अमलियता एवं छड़ियता के मद्य संतुलन बनाए रखता है, फासपुरस शरी में अमलियता यानि एवं छड़ियता याद के एलकलीनिटी के मद्य संतुलन बनाए रखता है, पालप के पालप के पत्तों में किस पोसक्तत्यों की मात्रा सबस अधिक होती है, लोहा यानि आईरन का आईरन का दोस्तों, क अधिकांज प्राणियों के जिवित पदार्थ का लगव 80% पदार्थ क्या होता है प्रोटीन सेव का हिर्दे रोगियों के लिए विशेश महतु क्यों है पोटासियम के स्रोथ होने के कारण दूद में प्रोटीन और कार्बोहाइडरेट के अतरिक्त केलसियम और पोटासियम तत्व समलित होते हैं प्रोटीन की अधिकता मात्रा किस में पाय जाती है स्वयाबीन में अलफा केरेटीन नामक प्रोटीन शरीर के किस अंग में पाय जाता है तोचा में अलफा केरेटीन नमक प्रोटीन शरीर के किस रंग में पायाता है तोचा में गेहों में कौन सा प्रोटीन पायाता है गुलेटेन गेहों में कौन सा प्रोटीन पायाता है तो गुलेटेन पायाता है याद रखेगा गाय का दूद के रोटीन के उपस्तिती कारण हलके पीले रंग का होता है दूद का स्वेत रंग किसकी उपस्तिती कारण होता है केसी नम प्रोटीन के कारण होता है पीला रंग के रोटीन के कारण किसे विटामिन सी की मातरा सरवादिक होती है आमला में आमला में सरवादिक होती है विटामिन सी विटामिन डी का परमुक्या सुरोत है तो सूरी के किरने किस विटामिनों का निर्मान हमारे सरीर में होता है विटामिन डी और बी थिरी किस विटामिनों का निर्मा हमारे सरीर्म होता है विटामिन दी और विटामिन और विटामिन किसी सब्न को पर्यापत अब दी तक याद रखने में सहाइक होता है विटामिन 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 किसी सब्न को पर्यापत अधी तक याद रखने में सहाइक होता है विटामिन सबजियों में मुक्यता हमें प्राप्त होता है विटामिन एक गलास पानी पीने से कितनी किलोडी मिलती है सुनिए बास्मती चावल के दाने पकाने पर लंबे क्यों हो जाते है तो याद कि EMILEGE की उपस्तिति के कारण बास्मती चावल के दाने पकाने पर लंबे क्यों हो जाते है EMILEGE की उपस्तिति के कारण दुद में कौनसा सेकराइट उपस्तित होता है लेक्टोज किस विटामिन की कमी से एस्करवी रोग होता है विटामिन सी हेपेटाइटिस मानव सरीर के किस अंग को परभावित करता है या कृत को किसके संसलेशन में विटामिन के के विशिष्ट भूमिका होती है तो या पोथ्रों बीन के किसके संसलेशन में विटामिन के की विशिष्ट भूमिका होती है पोथ्रों बीन पोधो वो जनतों में कार्भो हाइडेट का संचेन किस रूप में होता है तो पोधो में एस्टार्च की रूप में तथा जनतों में गलाइकोजेन की रूप में पोधो वो जनतों में कार्भो हाइडेट का संचेन किस रूप में होता है पोधो में एस्टार्च की रूप में तथा जनतों में गलाइकोजेन की रूप में विटाइमिन होते हैं आवस्थे के कार्बनी की योगी के जिनका संसलेशन सरीर में नहीं होता है विटामिन होते हैं आवस्ते कार्वनिक योगी के जिनका संसलेशन सरीर में नहीं होता है सरी में अवसोशित होने वाले पोसक पदार्थों से भंडारन के लिए आवसकता से अधिक वसा का संसलेशन कर लिया जाता है दोस्तों किसीमीर फंक यह जो पोसक पदार्थ पदार्थ तो कॉड यकृतत तेल और सकरकन्द गाजर पालक इत्यादी में सर्थ ज्यादा विटैमिन A गाजर में होता है मनुस्वें विटैमिन A की कमी से रतुंदी सरीरीक विर्धी वो भार में कमी कॉर्णिया तथा तोचा समंदी रोग उत्पन हो जाते हैं मनुस्वें विटैमिन A की कमी से रतुंदी सारीक विर्धी वो भार में कमी कॉर्णिया तत्त पच्चा समंदिरोग उत्पन हो जाते हैं वीटाइम B12 का रशानिक नम क्या है साइनो कोवालामीन खटे फलों में कौन सा वीटाइमिन पाए याता है वीटाइमिन सी किलोसिस नमक रोग किस विटामिन की कमीस होता है विटामिन B2 थाइमिन किसका रासनिक रूप है विटामिन B1 का जल में कौनसा विटामिन गुलनसिल होता है B और C जल में कौन सा विटामिन गुलंसिल होता है B और C पेलागरा और एसकरवी नामक रोग करम सक्किन विटामिनों की कमी के कारण होता है विटामिन B3 और विटामिन C पेलागरा और एसकरवी नामक रोग करम सक्किन विटामिनों की कमी के कारण होता है vitamina B3 और vitamin C, vitamin D का राशनिक नाम क्या है, κलसी फिरोल, vitamin D की कमी से कौन सा रोग हो जाता है, सांकर्मन रोधी विटैमिन जाते हैं, संकर्मन रोधी विटैमिन किसे कहते हैं विटैमिन ए को, किस विटाइमिन में कोवाल्ट पायाता है विटाइमिन B12, अनाज के छिलके में मुख्य तक कौन सा विटाइमिन पायाता है थाइमिन, यानि B1, भोजन में रेसे का महत्व, Importance of Fibers in Food के बारे में देखिए, भोजन में रेसे की अधिकता पाचन किरिया में सहाइक होती है, भोजन में रेसे की अधिकता पाचन किरिया में सहाइक होती है, रेसे युक्त भोजन में गुलकोज की मातरा कम होती है, जिससे आतों में ट्रिमर बनने की समभावनाएं कम हो जाती है, नेक्स्ट आप हम लोग पढ़ेंगे दिर्ग मातरिक खनीच यानि माइक्रो मिन्रल्स के बारे में, काफी यह इंपोर्टेंट है दोस्तों, वो देखिए, केलसियम, दातों और अस्तियों की रचना, रूधीर, असकंदन, तंत्रिकाओं और पेसियों के काड़ं के लिए, याद रखेगा दोसो केलसियम जो हमारे सरीक के यूपयोगी है दातों और अस्तियों की रचना रूधीर असकंदन तंत्रिकाओं एवं पेशियों के काड़ के लिए फासफोरस दातों और हड्डियों की रचना आमले चार संतुलन एटिपी डियने के लिए फासफोरस दातों और हड्डियों की रचना आमले चार संतुलन एटिपी डियने के लिए गंधक याणी सल्फ़र अनेक एमिनों आमले तथा कुछ हार्मोंस एवं वीताइमिनसों के घटक के लिए याद रख्येगा गंधक याणि सलफर अनेक अमिनों अमलों तथा कुछ हार्मोंस एबं विटाइमिनसों के घटक के लिए पोटासियम आमलों चार संतुलन जल संतुलन तंत्रिकाओं के कार्यकी के लिए कलोडिन जठन रस का आमलों चार संतुलन सोडियम आमलों चार संतुलन जल संतुलन तंत्रिकाओं के कार्यकी Magnesium glycolysis तता ATP पर आसित अनेक उपापचाई किरियों के इनजाइमों का संगळटक के रूप में नेक्स अब हम आपक पड़ेगे खनीज और पनमुक श्रोथ देखें ये काफी इंपोर्टन्ट है लोह, केला एवं खजूर देखें लोहा जो पाए जाता है शरीर में ये केला और खजूर से मिलता है पोटासियम पालक से मिलता है दोस्तों पोटासियम पालक से मिलता है और आयोडिन युक्त समानी नमक से मिलता है केलसियम दूद एवं अंडे से मिलता है केल्सियम दोद एवं अंडे से मिलता है कौन सा तत्तो किड्नी में पथरी को बनने से रुखता है मैगनिसियम कौन सा तत्तो किड्नी में पथरी को बनने से रुखता है दोस्तों मैगनिसियम कौन सा फल एसकरवी रोग के उपचार में उपयोगी है आमला कौन सा फल इसकरवी रोग के उपचार में उपयोगी है आमला एक संतुलित आहर में विभीन पोसक्तत्व किस अनुपात में होने चाहिए एक बटे दो प्रोटीन, एक बटे चार वसा एवं तिन बटे पाँच कार्बोहाइड़ेट एक संतुलित आहर में विभीन पोसक्ततो किस अनुपात में होने चाहिए एक बटे दो प्रोटीन, एक बटे चार वसा और तिन बटे पाँच कार्बोहाइड़ेट किस पोसक्ततो से परती ग्राम सरवादी कुर्जा प्राप्त होती है वसा किस की कमी से या क्रिटी निज्म, मंद, बुद्धी एवं बोना रोग हो जाता है आयोडीन कौन सा विटैमिन सरीर को रोगों से परतिरक्षा परदान करता है विटैमिन A कौन सा विटैमिन सरीर को रोगों से परतिरक्षा परदान करता है विटैमिन A विटेमन D की आनुपस्तिती से सरीर में केलसियम की कमी हो जाती है नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे नाम और स्रोत विटेमन A करासानिक नाम रेटिनॉल है दोस्तों विटेमन D का रासानिक नाम केलसी फिरोल है ये मक्खन यक्रित मचली का तेल गुर्दा अंडे इस्ट सुरी के प्रकास दोरा संसलिसित होता है सवसे ज़्यादा विटेमन D मिलता है दोस्तों सुरी के प्रकास में विटामिन E का राशानिक नाम टेकोफेरोल है, ये तेल, गेवुँ, अंडे की जर्दी स्वयविन में होता है विटामिन K का राशानिक नाम फिलोकुईनोन है, ये हरी पतियां अंडा यकरित टमाटर गोभी स्वयविन आथ के बैक्टरिया में होता है विट्यमिन के खार और रेक्ट के नाम फिलोक्विनोन है? यह री पत्तियां अंडा, येकरित टमाटर गोंभी स्रेविन आथ के बेक्टरिया में होता है याद रग्षिएगा नेक्स्ट है, जल में गुलंसिल विट्यमिन के बारे में देखिए, विट्यमिन V1 का रासे एक नाम थाइमीन है, यह सभी जल में गुलंसिल है, आपको बता दो पले ही, विट्यमिन C और विट्यमिन B, B और C जल में गुलंसिल है दोस्तों, विट्यमिन B1 का रासे एक नाम थ धाइमीन है श्रूत अनाज फलिया स्वैबीन आंडा मास के सह इंजाइम का घंतक बातरव अगरत रायभ प्लोविन है यह पनीर अंडा इसे हरी पतियां दूद यंक तमास में होता है। B2 कराज्या का नाम Riboflamin है, ये पनीर, अंडा, इस्ट, हरी, पत्या, दूद, यक्रित, मास में होता है. वितायन B3 कर रासणेक नम नीको तेनिक अमल है या इस्ट मास यकृत मचली अंडा दूद मतर मेवा फलियों में पाये जाता है वितायन B3 इसक रासणेक नम तेनिक आमल है विटामिन B5 पेंटाथोनी के आमले दोस्तों या निकोटानामाइड या नियासीन नियासीन और पेंटाथोनी के आमले बिटामिन B5 है अंडा यक्रित मास दूद टमाटर मुंफली गन्ना में पायाता है विटामिन B5 विटामिन B6 का रासनी के नम पायोडोक्सिन है ये दूद इस्ट अनाज मास यक्रित में पायाता है विटामिन B7 का रासनी के नम बायोटीन है मास गेंगू अंडा मुंफली चोकलेट सबजी फल में पायाता है विटामिन B7 का रासनी के नम पायाता है विटामिन B9 का रासनी के नम पायाता है बिटामिन B12 का रासरी की नाम क्या है तो साइनोकवलामीन है ये मास, मचली, यक्रित, अंडा, दूद, आत के बेक्टरियाम पाय जाता है बिटामिन C का रासरी की नाम एसकर्भीकेसिड है ये आमला, निम्बू, खटे, फल, टमटर में पाय जाता है बिटामिन C प्लांट मार्फोलोजी के बारे में पादपों के आकारिकी के बारे में पादपों में किस सरचना के द्वारा जल उपर चरता है जायलम के द्वारा, एक बीज किस के अभाब में अंकुरित हो सकता है प्रियात प्रकास, प्रकासंसम्सिलेशन की दरकिस प्रकास में अधिक होती है भान में, जिवों द्वारा नाएटेट को वायमनली य करने की पडिक्रिया क्या कालाती है विनाइटरी करन करनाती है किस गिरिया के दौरण सौर उर्जा रासानी कुर्जा में पडिवर्तित हो जाती है प्रकास संसलेशन विर्धी रोध़क के रूप में कारी करते हैं एपसिसिक आमलो वह इथाइलीन विर्धी दोदर के रूप में कार्य करते हैं, एपसिसी कामलों और इथाईलीन, पुस्वित पोधों के बीज किसके बने होते हैं, भुरून खादी संगरत अथा आवरन, पुस्वित पोधों के बीज किसके बने होते हैं, भुरून खादी संगरत अथा आवरन, नेक्स्ट है तो प्रासरन प्रघात के कारण यदि हम केच्वे अथवाज्योंग पर नमख छी रखते हैं तो वो क्यों मर जाते हैं प्रासरन प्रघात के कारण Next, कौनसी फसल मित्री को अतरिक्त नााइ्ट्रोजन परदन करती है मटर कौन सी फसल मी टी को अत्रिकत नाइटोजन प्रदन करती है दोस्तों मतर किस पोधों को आसदिक भारतीय चिकसक कहा जाता है आमला को किस पोधे को औसधी के भारते चिक सक कहा जाता है आवला को अफिम पोधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है दोस्तों तो यह याद रखेगा फूल से सबसे पहले बनने वाले प्रात्मिक जायलम तत्त को क्या कहा जाता है प्रोटो जायलम सबसे पहले बनने वाले प्रात्मिक जायलम तत्त को क्या कहा जाता है प्रोटो जायलम कोफी पोधियों के किस भाग से प्राप्त होती है बीज से रेसम के किट समने तक किस पेर पर पाले जाते हैं सहतूत भूमी की उरुड़ता को घटाने वाला जीवान कौन सा है तो थायो यार कि थायो बेसिला से डिनाइटरी फिकेंज भूमी को उरुड़ता को घटाने वाला जीवान कौन सा है थायो बेसिला से डिनाइटरी फिकेंज जीवानों में प्रकास नस्लेशन किरिया में हाइट्रोजन दाता समनता कौन होता है हाइट्रोजन सलफाइट एस जीवानों में प्रकास नस्लेशन किरिया में हाइट्रोजन दाता समनता कौन सा होता है हाइट्रोजन सलफाइट एस तू एस वायू परदूसर के सुचक होते हैं लाइकेंस से विहिन पुस्पूद भीद क्या कहलाते हैं जिम्नो एस्पन बर्गत की सकाओं से निकलने वाली जरों को क्या कहते हैं अस्थम मुल बरगत की सकाहों से निकलने वाली जरों को क्या कहा जाता है दोस्तों अस्थम मुल कहा जाता है नेक्स परजीवी पोधे अपने पोसद से किस अंग द्वारा भोजन का अपस्वसन करते हैं तो चुसकांग की द्वारा पर जिवी पोधे अपने पोसद यानि होस्ट से किस अंग द्वारा भोजन का अबस्वसन करते हैं चुसकांग द्वारा किस परकार के पोधों की जरो में दुईतियक विर्धी सेकेंडरी ग्रोध पाये जाती है दुई बीजपत्री पोधों में दोस्तों किस परकार के पोधों के जरों में दुई तीक विर्दी सेकेंडरी ग्रोथ पाये जाती है दुई बीज पत्री पोधों में नागफणी में पत्तियां किसमें रुपंत्रित होती है तो काटों में गेहूं धान एवं जो में कैसी जरें पाये जाती है तन्तु में जरें यहूं धान एवं जो में कैसी जड़े पाए जाती है तंतू में जड़े रिसेदार जर तंत्र किन पोधो में पाए जाता है प्राया एक बीजपत्री पोधो में पूस्व का सहायक अंग किसे कहा जाता है तो याद रखेगा लसुन और प्याज का हम लोग सलक कंद खाते हैं हल्दी और अद्रक का दोस्तों हम लोग परकंद खाते हैं अड़ी जिमी कंद का हम लोग धन कंद खाते हैं आलू का कंद अस्तम कंद खाते हैं काफी यह important है दोस्तों सभी हर्मोंस विकर से भीन है क्योंकि हर्मोंस उपाप्चाई करियाओं में पुनतेया पर्युक्त होते हैं जिवानों में प्रकासनसलेशन उच पादपों से भिन होता है क्योंकि इसमें ओटू का निस्कासन नहीं होता है प्याज किसका पडिवर्धित रूप है तने का प्रकासनसलेशन की परकिरिया केवल द्रिश सी प्रकास में होती है अब हम लोग पड़ेंगे कंकाल तंत्र यानि इसकेलटल सिस्टम के बारे में मानब भुरून में हिर्दे अस्पंदन कब प्रारम होता है तो विकास के चोथे पाचमें सब्ता में मनुष की खोपड़ी में कितनी अस्तियां होती है 29 कैसे 29 होती है फेस में 14 होती है दोस्तो कापाल में कितनी आठ होती है काण में 6 होती है एक होती है गला में टोटल मिला के 29 परतिवर्थी किरियाओं का नियंतरन केंदर कहां इस्तित होता है कैसे रूक रज्जु में वयस के मानब में कितनी अस्तियां होती है 206 हड्डियां वयस्क मानव में कितने अस्तियां होती 26 अस्तियां नाखुन काटते समय दर्द नहीं होता क्योंकि नाखुन मिर्द कोशिकाओं के द्रब द्वारा बने होते हैं जिन में रत्त संचरन नहीं होता है हमारे सरीर का सबसे द्रिट भाग कुंसा है दंत वल यानी एनामेल हमारे सरीर का सबसे द्रिट भाग एनामेल होता है जो जेबराम होता है कानिक मतलब दात के जेबरा में मुह के जेबरा में सली किडिया में और्थो प्लास्टी का क्या कारी है जोर का परती अस्थापन करना मानव सरीर में सबसे छोटी हड़ी कान की होती है जिसे इस्टेपीच कहा जाता है मानव सरीर में सबसे छोटी हड़ी कान की होती है जिसे इस्टेपीच कहा जाता है मानव सरीर की सबसे लंबी अस्थी कौन सी होती है फीमर मनुस के सरीर में पसलियों के कितने जोड़े पाय जाते हैं 12 जोड़े मनुस के सरीर में डिम वहनी नली में सिक्रानू डिम को निसेचित करता है मानव सरीर में डिम वाहनी नली में सिक्रानू डिम को निसेचित करता है वयस्क मानव के सरीर में जल का परतिसद कितना होता है? 65% अस्ती एवं दंत निर्मान हे तो क्या आवस्थक है? केलसियम और फासफोरस मानव सरीर की सबस्ब्सकन से कोन रक्षा करता है? उलव यानि याद एमनियोन मानव के जीवन काल में कितने दाध दो बार विक्सित होते हैं? 20 20. मनरसरी की सबसे बरी गुवा कोंसी होती है? कोलम या सिपलेनी की गुवा दोस्तों, याद रखिया यही होते हैं सबसे बरा गुवा तोचा पर चोट लगने के बाद इसका पुनर उद्भवन किसके दोरा किया जाता है घहनाकार उपकला के दोरा तोचा पर चोट लगने के बाद इसका पुनर उद्भवन किसके द्वारा किया जाता है घहनाकार उपकला के द्वारा कंडरा यानि टेंडल किसको जोरता है पेसी को अस्ती से याद रखेगा कंडरा यानि टेंडल किसको जोरता है पेसी को अस्ती से अस्तनियों की अस्ति उपस्ति से क्यों भिन कैसे होती है तो यह हेवर्शियन नलिकाओं के कान अस्तियों की अस्ति उपास्तिती से क्यों भीन कैसे होते है, अस्तियों को कठवर बनने वाले लवन मुक्या तक क्या होते हैं? किलसियम और मेगनेशियम के फास्पेट कि अनुपस्तित होती है लाल रिधानों यानि आर्वीसी की कौन लसिका यानि लिंफ में किन रिधानों की अनुपस्तित होती है लाल रिधानों यानि आर्वीसी की कौन सा प्रोटिन तोचा बाल नाखोन सिंग तथा खुड की निर्मान में सहाइक होते हैं तो किरेटिन यान केलसियम तथा मेंगनिसियम फासपेट मच्जागुः का निर्मन किस परकार की कोशिकाओं करती है तियों अस्तियों का निर्मन आयाती है 300. मानव सरीर के किस अंग में सबसे अधिक अस्तियों की संखियां होती है हाथ में. मनुस के कंकाल में कवजा संधी का एक उद्ध किस उधारन की अस्तियों की संधी मैं मिलता है तो ये अलना एवं हुमरस में दोस्तों याद रखेगा मनुस की कंकाल में कबजा संदी का एक उतक्रिष्ट उधारन किन आस्तियों की संदी में मिलता है अलना एवं हुमरस में मिलता है मनुस की देखें मनुस की स्रेनी मेखला में तीन आस्तियां इस्चियां इलियां एवं प्यूबिस उपस्तित होता है अब हम लोग पढ़ेंगे सोसन तंत यानि रिस्प्रायरिटरी सिस्टम के बाड़े में काफी यह इंपोर्टेंट चेप्टर है सोसन में बाहर निकली वायू में CO2 की लगभग कितनी मातरा होती है 4 परतिसत होती है CO2 4 परतिसत होती है दोस्तों अक्षियन लेते तो हैं अक्षियन हम लोग 21 परतिसत लेकिन हम छोड़ते हैं अक्षियन ए 17 परतिसत यही 4% बन जाता है दोस्तों काबन डे ओकसाइड हम लो लेते हैं तो कितना 0.03% छोड़ते हैं 4% यह आपको याद रखनी चाहिए अधिकतर किट किस परकार सोसन किरिया करते हैं तो सौसनली परनाली के द्वारा नेक्श सित निद्रा के दोरन मेड़ा किस अंग से सोसन करता है केबल तोचा से याद पुलीस सराब के नसे वाले व्यक्टी की सौस जांच में किस गैस के मिस्टन का पर्योग करते हैं पोटासियम डाक्रोमेट और सल्फरिक अमलका याद पुलीस सराब के नसे वाले व्यक्टी की सौस जांच में किस गैस का मिस्टन का पर्योग करते हैं पोटासियम डाक्रोमेट सल्फरिक अमलका नेक्ष स्वास देखिए स्वास यानि ब्रेथिंग स्वास ने लेवाले ब्रेथिंग में बाहर निकली वायू में ऑक्षिएन कितनी होती है 17 परतिसत अभी जस्ट बताए थे हमनों लेते ऑक्षिएन 21 परतिसत छोडते ऑक्षिएन 17 परतिसत ये 4 परतिसत कारबन डायोक्स सायर बन जाता है सोसन में रुधिर का कौन सा घटक ओटू का आप सोसन करता है लाल रख्त कनिका है वह वाईविये सोसन में पेसी कोसा हैं गुलकोच को किसमें परिवर्तित होकर उर्जा हुत पादन करती है दुस्तों लेक्टिकम भोजन निगलते समय सोसन मार किस अंग बंध हो जाते हैं एपिगलोटिस के कारण बंध हो जाते हैं फेपरों में गैसों का आदान परदान किसके द्वारा होता है रुधिर द्वारा क्रेब्स चक्र की किरिया किस कोसिकांग में संपन होती है माईटो कॉंडिया में गलाइकोल लीसिस किरिया को ऑक्सी तथा एनोक्सी सोसन का समयनी चरन माना जाता है सोसन द्वारा उत्पन उर्जा का संचे किस रूप में होता है एटिपी अनू में सोसन द्वारा उत्पन उर्जा का संचे किस रूप में होता एटिपी अनू में पहरों पर रहने वाले में RBC की संखिया अधिक होती है क्यों पहार पर वायू कम संखनित होती है पहारों पर आने वाले विक्ति में RBC की संक्यादी होती है क्योंकि पहार पर वायों कम संगनित होती है कर्भो हाडिर्ट अथा वसा उपाप चेके पर्मुक अंतिम उत्पाद है CO2 एवं पायरुवी के अमल कार्वोहेडर्ट अथा वसा उपापचे के परमुख अंतिम उत्पाद है दोस्तों CO2 एवं पारविक अमल वाइभीय सोसन में कौन सी पड़िकरिया होती है गलाइकोलाइसिस मानम में सौसदर परती मिनट लगवक कितनी होती है 12-15 बार मानम में सौसदर परती मिनट लगवक कितनी होती है 12-15 बार गलाइकोलीसिस में अंत में गुलकोज पारविक अमल में परिवर्तित हो जाती है गलाइकोलीसिस के इंजायम कहां पायाते कोसी का द्रब में किस कारण से उतकों में ऑक्सी हेमोगलोविन से ऑक्सियन निकल कर उतक द्रब में जाती है तो याद रखेगा क्या होगा O2 की कमी और CO2 की अधिकता के कारण किस कारण से उतकों में ऑक्सी हेमोगलोविन से ऑक्सियन निकल कर उतक द्रब में जाता है तो और टो की कमी और सक्रीय की आधिक्ता के कारण से फेपलों मैं कुपी काऊं में किस प्रिकार होता है तो सक्रिय ट्रांसपोर्ट到ड पोंस् द्वाड़ा थैशा सक्रिय ट्रांसमकल का और कहां सतित होता है मेडूला अबला गेंटा तथा पॉंस में फेपरों के उपर का आवरण किसका बना होता है तो पुलूरल कलाका सरवादिक CO2 का पड़ीवहन किस रूप में होता है बाय कारवुनेट के रूप में सरवादिक CO2 का परवपड़ी वहने किस रूप में होता बाय करबोनेट की रूप में क्रेब्स चक्र में गुलकोज के एक अनु से कितने ATP के अनु का निर्मान होता है 24 ATP अनु का किनवन अर्थात अनु से किस के द्वारा पहुचाया जाता है तो याद रखे फुपूस धमनी द्वारा फेपरों तक असुद रख्त किस के द्वारा पहुचाया जाता है फुपूस धमनी के द्वारा फेपरों द्वारा सुद किया गया रख्त बाय अलिन में किस के द्वारा पहुचाया जाता है फुपूस सिरा द्वारा पहुचाया जाता है सोसन गुनांग का मापन किस यंद्र से किया जाता है तो गेनौक सोसन मापी से किया जाता है ऑक्षियन की कमी के कारण सरीर के उत्तकों में ऑक्षियन की कमी होना हाइपोक्सिया या एनौक्सिया कहलाता है दोस्तों औक्षियन की कमी के कारण सरीर के उत्तकों में औक्षियन की कमी होना हाइपोक्सिया या एनोक्सिया कहलाता है सोसन किरिया में वायू के किस घटक की मातरा में कोई पडिवर्तर नहीं होता नाइट्रोजन में सुसन किरिया में वायू के किस घटक की मात्रा में कोई पडिवडत नहीं होता, नाइटोजन में दोस्तों नहीं होता पाचन तंत्रियानि डाईजेस्टिव सिस्टम के बाड़े में अब हम लोग पढ़ेंगे लार किसके पाचन में साहिक होती है इस्टार्च लाड किसके पाचन में सहाइक होती है दोस्तों स्टार्ट वसा का पाचन करने वाले लाइपेज नामक इंजायम किस अंग द्वारा सरावित होता है तो अगनासे द्वारा वसा का पाचन करने वाले लाइपेज नामक इंजायम किस अंग द्वारा सरावित होता है अगनासे य स्रावित होती है तो सिक्रेटीन कौन सा पाचेक हार्मोन छोटी यहां से स्रावित होती है सिक्रेटीन पीत का संचयान कहां होता है पितासे में गॉल गॉल ब्लेडर में पीत का संच्थे सित निर्माण याकरीत में होता है यह वसा को वसिय अमल में तोरकर पाचर में सहायता करता है, पीत का निर्माण यक्रित में होता है जमा होता है पितासे में यह वसा को वसी अमल मतोर कर पाचर में सहायता करता है दोस्तों किस अंग में प्रोटेंस का पाचर पूर्ण होता है आत में किस अंग में प्रोटेंस का पाचर पूर्ण होता है दोस्तों आत में लार का टैलिन इंजायन किस माध्य में क्रियासिल होता हलके अमलिय माध्य में, अमासे की दिवार का पेशिय संकुचन क्या कहलाता है, या कर्मांकु कुचन कहलाता है, अमासे की दिवार का पेशिय संकुचन क्या कहलाता है, तो कर्मांकु कुचन कहलाता है, पाचन तंत्र के किस रस में कोलेस्ट्रोल पाए जाता है पीत में कार्बोहाइडरेट्स किस रूप में सरीर में संग्रहित होता है ग्लाइकोजेन के रूप में अमसाय में भुजन के जिवानों को कोन नस्ट करता है HCL अमसाय में भुजन के जिवानों को कोन नस्ट करता है HCL मानव सरीर के किस सरचना में किर्मी रूप पड़ी सिसिका पाए जाती है बड़ी आत में मानव सरीर का वह अंग जो ग्लाइकोजेन के रूप में कार्बोहाइडरेट का भंडारन करता है यकडित है मानव सरीर का वह अंग जो ग्लाइकोजेन के रूप में कार्बोहाइडरेट का भंडारन करता है यकडित एक अस्तंधारी में सबसे बड़ी ग्रंती कौन सी होती है यकडित पिलिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है यकडित पाचन क्रिया के समय आहरनाल में स्टार्च का अंति मुत्पात क्या है गुलकोज कौर्ड मचली के यकडित तेल में कौन सा विटामिन परचूर मात्रा में पायाता विटामिन A कौर्ड मचली के यकडित तेल में कौन सा विटामिन परचूर मात्रा में पायाता विटामिन A मपस गल्सुआ और पेरा मिक्सो वाइरस द्वारा फ्लाई जाने वाले बिमारी है जिसमें पेरोटीड ग्रंती में सूजन जलन वो दर्द होने लगता है मपस गल्सुआ और पेरा मिक्सो वाइरस द्वारा फ्लाई जाने वाले बिमारी है जिसमें पेरोटीड ग्रंती में सूजन जलन वो दर्द होने लगता है लेंगर हैंस की दूपिकाएं किस अंग में उपस्तित होती है अगनासे पेंक्रियाज में माना सरीर में किस अंग से हर्मोनों के साथ साथ पाचन इंजायमों का सरावन होता है अगनासे जठर गरंतीयाँ किस अंग में पाए जाती है अमासे में यक्री दुआड़ और किस प्रोटीन का संस्लेशन वो संग्रत किया जाता है फाइब्रो याद कि फाइब्री, नोजन वो प्रो थ्रॉम्बीन में यकृत में उपस्तित कौन सा पदात मानबaint सरीर में रग्त को से रोकता है हीपेरीन लंबे समय तक उपवास रखने का सरवादी प्रभास शरीर के किस अंग पर पड़ता है विरिक यानि किड़नी पर मानव सरीर में पाचन का अधिकांस भाग किस अंग में संपन होता है छोटी आंथ में मानव सरीर में छोटी आंथ होती है अब सोसन के लिए मानव सिसु के जन्म लेने के 6 महिने पस्चात दात निकलना प्रारम हो जाता है किस अंग के द्वारा रक्त से यूरिया पिर्थक किया जाता है विरिक यानि किड़नी से किस अंग के द्वारा रक्त से यूरिया पिर्थक किया जाता है विरिक यानि किड़नी से इंसुलीन में कौन सी थातू पस्तित होती है जस्ता मानव सिसो में सरपर्था मधिवर्ती इंसाइजर दात निकलता है मानव सिसो में सरपर्था मधिवर्ती इंसाइजर दात निकलता है अब हम लोग पढ़ेंगे उत्सजन तंत्र यानि या देखे एक्सक्रेटरी सिस्टम के बारे में बाला को सने मानव सिर में यूडिया का निर्मान किस अंग में होता है यक्रिट में एलकोहल के निराविषन के लिए कौनसा मानव अंग उतरदा है यक्रिट एलकोहल के निराविशन के लिए कौन सा इंजा है कौन सा मानव अंग उतरदा है यह यक्रित मनुस के सरीर में खून के सुधिकरन की परिक्रिया को क्या काते है रक्त आपोहन मनुस के सरीर में खून के सुधिकरन की परिक्रिया को क्या काते है रक्त आपोहन मानव सरी से उत्साजित सर्वादिक विसाक्त पदार्थ कौन सा है अमोनिया है मुत्र की मात्रा का नियंत्रन नियंत्रक ADH यानि anti-anti-diuretics हार्मोन से एवं eldo-stiron करता है मुत्र की मात्रा का नियंत्रन ADH यानि anti-anti-diuretics हार्मोन यानि एवं eldo-stiron करता है एक वयस्क स्वस्त मनुस द्वारा एक दिन में उस सर्जित मुत्र की मात्रा कितनी होती लगभग देर लीटर होती है दोस्तों ये डिपेंड करता है पानी कितना पीते हैं एक वयस्क स्वस्त मनुस द्वारा एक दिन में उस सर्जित मुत्र की मात्रा लगभग देर लीटर होती है कौनसी औस दी मुत्र के सराव को परतोसाहित करती है डाय यूरेटिक विल्स रोग में कौन सा अंग प्रभावित होती है व्रिक यानि किर्णी हैमी का डेटा संके जीवों में किस अंग के द्वारा उस सजन होता है कोसी का गुच विभीन जन्तों में यूरिया उस सजी अंग के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे मनुस में क्या है मुख्य उस सजी अंग विरिक है दोस्तों अमिवा में तोचा वो रितिका होता है यूरिया उस सजी अंग केचवा में यानि मुद्र को जो उस सजी करता है केचवा में उस सरजी काय होता है जिंगा मचली में हरित ग्रंथियां होता है फिता किर्मी में फ्लेम को सिकाएं होता है और्थोपोड़ा में मेल पीगी का नलिकाएं होता है और कैसलीन ट्रेटा में तोचा सता हुव़ मूख होता है विरीक में पत्री यूरीक आमल केलसियम औग्जिलेट तो था केलसियम फासपेट के कारण बनती है गुर्दिय का कडियात्म की काई क्या है नेफ्रोन नाखुनों में कौन सा प्रोटिन पायाता है केरोटीन वरिकों के काम नो करने पर रक्त में यूरिया की मातरा बढ़ जाती है इसे यूरिमिया कहते है यूरिमिया मनुसी में किस परकार का उससाजन पाया जाता है तो याद रखेगा यूरियो टेलिक उससाजन यूरोक्रोम का निर्मन कैसे होता है लाल रूदिर कनिकाओं के हेमोगलोविन से व्रिक यानि किड्नी से परती मिनट औस रत परभाव कितना होता है एक से 1.2 लिटर परती मिनट या दखेगा कितना एक लिटर से 1.2 लिटर परती मिनट व्रिक न लिकाओं के दुरस्त कुंडलीत भाग से मुक्यता किसका पुनर अवस्वसन होता है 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 किसका पु के साथ रखता है तो ही मोटुरीं तो या कहते हैं, वो भीमारीजिसें मुद्र के साथ रखता है ही उसे कहते हैं, सरीक में संपूर्ण। किसके माध्यम से सुध होता है, वुरिक यानी किड्नी से, केचवा मुख रूप से केचवा मुखरूप से एमोनो टेलिक या एमोनो टेलिक अमोनियम उत्सजक जनतु है किन्तु प्रयाथ जल नो प्राप्त होने पड़िया या देखें यूरियो टेलिक यूरिया उत्सजक हो जाता है केचवा मुख रूप से एमोनो टेलिक अमोनियम उत्सजक की योंतु है किन्तु प्रयाप्त जल नो प्राप्त होने पड़िया युडियो टेलिक युडिया उत्सजक हो जाता है दोस्तों याद रखेगा अब हम लोग पढ़ेंगे केसरुकी जनतु के उसजी अंग देखे क्या है उसजी के अंग है वरिक यानि किड्नी रूधिर से मुद्र की रूप में अतिधिक जल वो नैट्रोजीनी अप्सिस्ट पदार्त जैसे युडिया आदिक ये उसजन करता है वरिक यानि किड्नी केस्टाइन केल्सीम वो नैट्रोजीन वीनिमय से उत्पादित होता है अमोनिया गठ्या रोग का क्या करण है रक्त में परभावीत यूरिक एसीड का सोड्याम यूरेट के किश्चलों के रूप में जरों में एक्तित होना गठ्या रोग यानि याद के एर्थरिक्ट से का क्या कारण है दोस्तों रग्द में प्रभाविती यूरीक एसीड का सोडियम यूरेट के किश्चलों के रूप में जरों में एक्तित होना अमासे की दिवार का पेशिय अब हम लोग पढ़ेंगे तंत्रिका तंत्र यहाई नर्वस सिस्टम के बाड़े में मानव सरी की पर्तिवर्ती किरिया का नियंत्रन के अंदर कहां इस्तित होता है मेरूला अवला गेंटा में मानव सुली की पर्तिवर्ती किरिया का नियंत्रन के अंदर कहां इस्तित होता है मेरूला अवला गेंटा में हिर्दे की धरकन की गति कि सकी द्वाब बढ़ती है तो अनुकंपी तंत्रिका द्वाड़ा हिर्दे की धरकन की गति किसके द्वारा बढ़ती है अनुकंपी तंत्रिका द्वारा प्रेरक कोसल मस्तिस के कौन से भाग के साथ समन्दित है ललाट भाग यानि दोस्तो फ्रॉंटल लेव क्या प्रेरक कोसल मस्तिस के कौन से भाग के साथ समन्दित है ललाट भाग जिसको ब और वह सिस्टम के अध्यन को तंत्रिका विज्ञान यानि नीरोलोजी कहा जाता है। कितना होता है तो 1.36 kg होता है दोस्तों 1300 से 1400 ग्राम के बीच और दन एक समण इमानम मस्तिस का भार कितना होता है। सरेब्रल पालसी का मस्तिस समंधी विकार है जो समंधता छोटे बच्चों में पाए जाता है। तंत्रिका तंत्रिका विकास सरपर्तम किस जीव में माना जाता है हाइड्रा में। मनुस के कापालिय तंत्रिकाओं के संख्या कितनी होती है बारा जोरी होती है। मनुस में मेरू तंत्रिकाओं के संख्या कितनी होती है एकती जोरी। मना शरीर में भूग तथा त्रिप्ती मस्तिस्क के किस भाग द्वारा नियंत्रित होती है हाइपो धिलमस द्वारा। नेक्स्ट डिसलेक्सिया नमक बीमारी मनव सरीर के किस अंग से समन्दित है मस्तिस्क। तंत्रिका उत्तक का परमुकारी क्या है उतेजनाओं को प्राप्त करना तथा मेरू रज्यू वो मस्तिस्क के आवेग भेजना। भोजन गरहन के पश्चात अहरनाल की तरंग गती और इसकी दिवार की गरंथियां के स्रावन का उतेजन किस तंत्र द्वारा होता है तो पुरानू कम्पू द्वारा होता है। भोजन गरहन के पश्चात अहरनाल की तरंग गती और इसकी दिवार की गरंथियां के स्रावन का उतेजन किस तंत्र द्वारा होता है तो प्रानू कम्पू तंत्र द्वारा होता है। कौन से तंत्र हमारे सरीर में समन्ययन का कारी करते हैं तंत्र का एवं अंत्र स्रावी तंत्र करते हैं। जो मनुसे यह नहीं समझ पाता है कि कब उसे भोजन करना रोग देना चाहिए वह किस रोग से प्रित है तो या दिखेगा बुलुमिया से वह प्रित है। जेवी के घरी मानव सरीर के किस अंग में इस्तित होती है हाइपोथेलमस अंग में। जेवी घरी मानव सरीर के किस अंग में इस्तित होती है हाइपोथेलमस में। नेक्स्ट, एपी थेलेमस किन गरंतियों से निर्मित होता है? पिनियल गरंतियों और हिबे नियुएला से. मनव सरी का कौन सा भाग ऐलजायमा रोग से प्रभावित होता है? मस्तिस्क. मनव सरी का कौन सा भाग ऐलजायमा रोग से प्रभावित होता है? मस्तिस्क. तो तंत्रिकां याद कि तंतरिकां आख्च कला आता है. निर्मित का बाहरन निकला हुआ घाली मनव से प्रभावित होता है. मस्तिस्क में मानब के जर्म के पस्चात किस अंग में कोशिका विभाजन नहीं होता तंत्रिका कोशिका में देखें चिकिस्सा उपकरण और उपियों के बाड़े अब हम लोग पढ़ेंगे CT scan सरीर में वो समानी के लिए वो समन्याता के लिए किया जाता है CT scan और इलेक्टो काडियोग्राप हिर्दे में विकार का पता लगाने के लिए ओटो एनलाइजर जेव रसानी क्ततों की जाँच के लिए पेस्मेकर हिर्दे की गति नियंतित करने के लिए काफी यह इंपोर्टेंट है दोस्तों CT scan सरीर में वो समन्याता के लिए और इलेक्टो काडियोग्राप हिर्दे में विकार का पता लगाने के लिए ओटो एनलाइजर जेव रसानी क्ततों की जाँच में पेस्मेकर हिर्दे की गति नियंतित करने में मानम मस्तिष का कौँसा भाग विर्दी अस्मिर्ती और तरक का केंदर होता है सेडी ब्रम दोथ तंत्र का कोशिकाओं के मिलन को क्या काते है सिन्याप्स कातें दो तंत्रिका कोशिकाओं के मिलनगों क्या काते हैं सिनेप्स काते हैं पर्ति विर्थी किडियाओं की खोज सरपर्था मार्सल हाल ने की थी दोस्तों नेक्स्ट रक्त पड़ी संचन तंत्र ब्लड सर्कुलिटरी सिस्टम के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे मानव सरीर में कौन सी रक्त कोशिकाओं संकरमन से सरीर की रक्षा करती हैं स्वेत रक्त करनी काएं किस रक्त समू का वेक्ति सर्वदाता यूनिभर्सल डोनर होता है ओव मैनस याद रखिएगा O minus, universal acceptor AB होता है, क्योंकि AB में antibody नहीं होता है, O minus में antibody होता है, antigen नहीं होता है, hemoglobin मानव रक्त में पाए जाने वाला पदार्थ है, जिसका परमुख कारी oxygen का पड़िवहन करना है, ब्रीद व्यक्ती का रक्त दाव समनेता बढ़ जाता है, एक समानी व्यक्ती के रक्त का ओसत pH मान कितना होता है, तो 7.35 से 7.45 pH तक होता है, यानि होना चाहिए 7.4, रक्त समों, ब्लड ग्रुप्स की खोच करता कोन है, कारलेंड इस्टिनर, रक्त समों की खोच करता कारलेंड इस्टिनर है, आरेच कारक, आरेच फेक्टर का नाम किस जमतों से समन्दित है, बंदर से दोस्तों, आरेच फेक्टर बंदर से, ए भी रक्त वर्ग का वेक्ती, किसी भी रक्त, वर्ग के वेक्ती का रक्त ले सकता है, इसलिए इने सार्व भोमिक प्राप्ट करता, युनिवर्सल रिसेप कहा जाता है दोस्तों स्व्यत रुधीर कनिकाओं का परमुक क्या है तो सरीर की परति रक्षा रुधीर के जमने में किस खनीच क्या आव सकता होती है पिलिया यानी स्पिलीन में लाल रक्त का निकाहें सरीर के किस अंग में नश्ट होती है पिलिया यानि इस्पिलीर में मनुस का उसत रक्त चाप कितना होता 120 वाए 80 mmHg मनुस का उसत रक्त चाप कितना होता 120 वाए 80 mmHg रक्त किस परकार का उत्तक है तरल सेयोजी उत्तक है रक्त किस परकार को उत्तक है? तरल सेयोजी उत्तक है दोस्तों, यदि एक पिता का रक्त वर्ग A और माता का रक्त वर्ग O, तो उनकी संतान रक्त वर्ग कौन सा हो सकता है? A अथवा O हो सकता है दोस्तों, याद रखे यदि एक पिता का रक्त वर्ग A और माता का रक्त रुधिर प्लाज्मा में पर्तिरक्षी प्रोटीन्स किसके कारण निमित होते हैं? लिम्फोसाइट. नेक्स दिल का दौरा परने के पहले घंटे को किस नाम से जाना जाता है? गोल्डेन आवर. दिल का दौरा परने हार्ट अटेक के पहले घंटे को किस नाम से जाना जाता है? गोल्डेन आवर. मनुष के सरीर में रक्त का दाप कितना होता है? वायमनलिय दाप से अधिक होता है. मनुष के सरीर में रक्त का दाप कितना होता है? वायमनलिय दाप से अधिक होता है. रूदीर में स्वेत रक्त कनिकाओं के अत्यदीक मात्रा में उपस्तिती को किस रोग के नाम से जाना जाता है? लूकेमिया अत्वा रक्त कैंसर. रूदीर में स्वेत रक्त कनिकाओं के अत्यदीक मात्रा में उपस्तिती को किस रोग के नाम से जाना जाता है? लूकेमिया अत्वा रक्त कैंसर. नेक्श इंसुली नामक हार्मोन का मोगी कारे रक्त में सरक्रा की मात्रा का नियंत्रन करना होता है. रक्त में गुलकोच का अस्तर किस में व्यक्त किया जाता है तो मिली ग्राम परती डेसी लिटर में. रक्त का थक्का बनने के दुरान होने वाली अभी किडिया के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे. देखिए काफी यह इंपोर्टेंट है दोस्तों. देखिए थ्रमोप् प्लस प्रोथ्रोंबीन प्लस केल्सियम हो जाएगा तो थ्रॉंबीन बन जाएगा. याद रखिए थ्रॉंबोप्लास्टीन प्लस केल्सियम हो जाएगा तो थ्रॉंबीन बन जाएगा. यह रक्त का थक्का बनने के दुरा होने वाली अभी किरिया है दोस्तों. थ्रॉंबी जेवीग पडिकरिया को तेज करने में कौन सा पदा उतरदाई है इंजाइम परतिजन यानि एंटिजन एक ऐसा पदात है जो परतिरक्षी एंटिबोडी के निर्मान को उद्धिपित करता है तथा उसकी मुख्य विशेस्ता परतिरोधियों के निर्मान को प्रेरित करना है याद के परतिजन एक ऐसा पदार्थ है जो परतिरक्षी के निर्मान में उद्धिपित करता है तथा उसकी मुख्य विशेस्ता परतिरोधि के निर्मान को प्रेरित करता है रक्त को हिर्दे तक पहुचाने वाली धमनिया क्या का लाती है हिर्दे धमनिया लाल रक्त कनी काई आड़ी सी मुख्य तक कहां बनती अस्ती मज़ा में प्लाजमा में जल का परतिसत कितनो होता लगभग 90 परतिसत प्लाजमा में जल का परतिसत कितनो होता लगभग 90 परतिसत स्टार्च के जल अब घटन से कौन सा इंजायम बनता है इमाईलेज रग का थक्का बनने में फाइबरी नोजिन का फाइबरीन में परिवरतन थ्रॉम्बिन इंजायम के कारण होता है रग का थक का बनने में फाइबरी नोजिन का फाइबरी में परिवर्तन थ्रोमिन इंजायम के कारण होता है हिर्दय की धरकन नियंतित करने किस की भूमिका होती है सोडियम की हिर्दय की धरकन नियंतित करने किस की भूमिका होती है दोस्तों सोडियम की होती है इंजायम एक परकार का क्या है इंजायम एक परकार का दोस्तो जेब उत्परे रख है जेब उत्परे रख नेक्स्ट है एक धरकन या हिर्दे गती की एक आविर्थी में लगभग कितना समय लगता है 0.8 सकेंड लगता है एक धरकन या हिर्दे गति की एक आविर्थी में लगवर कितना समय लगता है? 0.8 सकंड रक्त दाप का नियंदरन किस गरंथी के द्वारा होता है? अधीवरी की गरंथी के द्वारा होता है रक्त दाव का नियंत्रन किस गरंति के द्वारा होता है अदिवरे के गरंति के द्वारा हिरदै के संकुच्न से धर्मनीओं की दिवानोंपर पर著 दिवनाव करने व typ कहलाता है अत्य अतिदीक उचाही पर जाने पर मानव सरी में लाल रक्त कनिकाओं की संख्यां पर क्या परभाब पड़ता है तो लाल रक्त कनिकाओं की संख्यां में दोस्तों विर्दी होती है एनिमिया रोग किस पोसक पदार्थ की कमी के कारण होती है, फोली के सीड, मानव सरी की सबसे लंबी सिरा कौन सी है, ग्रेट सेफिनस सिरा पैर में उपस्तित होती है, मानव सरी की सबसे लंबी सिरा कौन सी है, ग्रेट सेफिनस सिरा पैर में उपस्तित होती है, सुईत रख्त कनो की कितनी संकिया होने पर रख्त कैंसर होता है, रख्त दाप के उपचार में किस पोध्य का पड़ियोग किया जाता है, सर्प गंधा का, मानव सरी की सबसे बड़ियोग किया जाता है, सर्प गंधा का, मानव सरी की सबसे बड़ी धमनी कौन सी है, महाधमनी है दोस्तों, एरोटा, याद रख्येगा, मानव सरी की सबसे बड़ी धमनी क्या है महाधमनी, किस अंग को मानव सरी का रख्त बैंक कहा जाता है, पिलिय देखिए असुध रख्ट का पर्वहाँ देखिए। कोशी काई अंग में जाएगा याद रखे ऐसे होता है दोस्तों क्या है हिर्दय उसके बाद महा धमनी उसके बाद धमनिया तब धमनी काएं तब कोशी काएं अंग होती है असुद रख्त का ये परभाव है कोलेस्ट्रोल की संक्यां सीमा मानव में कितनी है तो 150-260 mg परती 100 ml कोलेस्ट्रोल की संसर्फ मानव में कितनी है 150-260 mg परती 100 ml रख्त समु एबी को सारभूमी की गराही क्यों माना जाता है क्यो कि रख्त समु में परतिरक्षी नहीं पाया जाते हैं परतिरक्षी एंटिबोडी क्या है गलाइको प्रोटीन है दोस्तों नेक्ष्ट सीकल सिल एनिमिया का रोग किसकी विक्रती से होता है रख्ट पड़ी संच्रन से समधी अंग एवं उनके कारी के बारे में अब हम लोग दोस्तों पढ़ेंगे देखिए क्या है, हिर्दय, रक्त को संपून सरीर में प्रभावित करना, धमनिया, रक्त को हिर्दय के अंगों तक पहुचाना, सिराय, रक्त को सरीर से हिर्दय तक पहुचाना, कोशिकाय, धमनी तथा सिरा के रक्त का सम्मिलन, कोशिका यह धवनी तता सिरा के रख्थ का संमिलन नेक्ष देखिये रिसेर्बिन नामक उस्दी का पढ़िएक किस लिए किया जाता है उच रखत दाब को कम करने में याद रखें दोस्तों बहुत है इंपोर्टेंट है किया रिसेर्बिन रिसेर्पिर नमक उस्धी का पड़ियों किसलिए किया जाता है उच्छ रक्त दाब को कम करने में किया जाता है नक्ष कौन सी कोशिका परतिरक्षी का उत्पादन करती है लिंफोसाइट कौन सी कोशिका परतिरक्षी का उत्पादन करती है लिंफोसाइट रग्त में उपसित परमुक पदार्थ देखिए, रग्त प्लाजमा हलके पिले रंका तरल पदार्थ होता है, एलबुमीन ये ओस्मोटिक दाव अस्थापित करता है, और क्या ग्लोब्यूलीन? ग्लोब्यूलीन ये संक्रामक रोगों से रच्छा करता है, और फाइबरी जेन रग्त का असकंदन करता है, प्लाजमा, यदि दोनो जनकों का रूधिर वर्ग अबी हो, तो उनके बच्चों का संभावितर रूधिर वर्ग क्या होगा? ए, बी और एबी होगा, यदि दोनो जनकों का रूधिर वर्ग अबी हो, तो उनके बच्चों का संभावितर रूधिर वर्ग क्या होगा? A, B और A, B होगा स्वस्थ मनुस्थ के रक्त में प्लेटलेट्स की संख्यां समना तक कितनी होती है तो याद रुखेगा 1.5 लाख से 4 लाख तक होती है 1.5 लाख से 4 लाख तक होती है स्वस्थ मनुस्थ के रक्त में प्लेटलेट्स की संख्यां कितनी होती है, देर लाग से सरे चार लाग तक होती है, एक वयस के मनुसके रक्त में परती 100 मिली लीटर में हेमोगलोमीन की मातरा कितनी होती है, तो 14.5 ग्राम होती है, पेपसीन, ट्रिपसीन एवं ट्राइलिन, इंजायम पाचन में सहायक होते है पेपसीन, ट्रिपसीन एवं टाइलिन ये पाचक में, पाचन में दोस्तों सहयता करते हैं अब हम लोग पढ़ेंगे माता पिता के रखत समू के अधार पर बच्चों के संभावित रखत समू बहुत ये इंपोर्टेंट है दोस्तों, देखिए बहुत ये इंपोर्टेंट है, अगर माता का O रहेगा, पिता का भी O रहेगा तो संभावित रखत समू O होगा दोस्तों O संभावित जो नहीं हो सकता है, A, B, A, B नहीं हो सकता है अगर माता का O है, पिता का A है, तो बच्चों में O भी होगा, A भी होगा लेकिन O संभावित है B और A भी नहीं होगा और अगर माता का O है पिता का B है तो भी बच्चा में दोस्तों क्या होगा O और B होगा नहीं होगा A और A B कभी नहीं होगा अगर माता का O है पिता का A भी है तो बच्चा में A और B होगा और वह संभावित है O और A भी नहीं होगा और देखें माता में भी A है पिता में भी A है तब क्या है संभावित रखत समय बच्चों में A और O होगा नहीं हो सकता B और A भी नहीं हो सकता अगर माता में A है पिता में B है तो बच्चों में होगा A भी होगा, B भी होगा, O भी होगा, A भी होगा चारों ग्रूप होगा दोस्तों अगर A माता में, B पिता में तो तो वह संभावित रखत कोई नहीं क्योंकि चारों हो चुका है और माता में A है, पिता में A भी है तब बच्चों में A, B और A भी हो सकता है और O नहीं हो सकता है दोस्तों अगर माता में B है पिता में B है तब क्या होगा दोस्तों बच्चों में B भी O भी हो सकता है लेकिन वो समभावित रख समू है A और A B नहीं हो सकता है अगर माता में B है पिता में A B रख्थ है तो बच्चों में A B और A B हो सकता है ओ कभी नहीं हो सकता है अगर माता में, A-B है, पिता में भी A-B है, तो बच्चों में A-B होगा, B-B होगा, और A-B भी होगा दोस्तों, ठीक है, लेकिन ओ कभी नहीं हो सकता है, यह आप याद रखिएगा, एकजाम में दोस्तों पूछी जाती है समन रूप से लाल रगत का निकाओं की आयो कितनी होती है, तो 20 से 120 20 दिन होती है एप्रॉक्समेंट रक्त में गुलकोच की मातरा में विर्धी को क्या कहते हैं हैपर ग्लाइसिमिया कहते हैं रक्त समंधी समस्या के बारे में देखिए उच रक्त दाव से हैपर टेंसन होता है निम्र रक्त दाव से हैपर टेंसन होता है इससे भी दोस्तों देखिए, बहुत यह important है, उच रक्त दाप से hypertension होता है, जबकि निम्न रक्त दाप से hypertension होता है, और हिमोफिलिया से यह अगहात से रक्त सराब होता है दोस्तों, यह रूक नहीं सकता है, हेमोफिलिया अनुवांसिक रोग है, और रक्तता है हेमोगलोविन की कमी होता है और रक्तता से, धामनिया हिर्दे से oxygen युक्त रूधीर को सरीर के विभीन अंगों में ले जाती है, अब हम लोग पढ़ेंगे अंतासराबी ग्रंथियां एवं हार्मो इंडोक्राइन ग्लेंट्स एन हार्मों के बारे में, यह काफी important है, देखिए, दूद निस्कासन हार्मोन, ऑक्सितोंसिन का सराब कोंसी ग्रंथि करती है, प्यूस ग्रंथि पिट्ट्री ग्लेंड करती है, मां और सिसु के मदे गले लगना या चुमना किस हार्मोन के को प्रिदित करता है ऑक्सीटोंसीन मानव सरीर में मानव सरीर में प्राब्डों ग्रंथी से स्रावित होने वाला प्राब्डव हार्मों रक्त में केलसियम और फास्पेट की मात्रा वियनिमीद करता है दोस्तों किस हार्मोन में आयोडिन उपस्तित होता है तो थायोक्सिन हार्मोन में आयोडिन उपस्तित होता है इंसुलीन हार्मोन किस अंग से स्रावित होता है अगनासे से इंसुलिन हार्मोन किस अंग से स्रावित होता है अगनासे से मनुस में पित का निर्मान यक्रित में होता है तथा पित का निर्मान यक्रित में होता है तथा पित का संचे किस में होता है दोस्तों ये पिता से गौल ब्लेडर में होता है थाराइड ग्रन्थी को थारक्सीन सरावित करने के लिए उत्यजित करने वाला अन्ता-सरावी हर्मोन कौन सा है तो TSH है थाराइड स्टिमूलीटिंग हर्मोन होता है थाराइड गरंती को थारोक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतस्रावी हर्मोन को होता है? TSH हर्मोन. लरों और उरों के नाम से किस हर्मोन को जाना जाता है? एडिनेलीन हर्मोन को. लडों और उरों के नाम से किस हार्मोन को जादना जाता है एडिनेलीन हार्मोन को मानो सरील का समनी तापमन कितना होता 98.6, 310 केरविन और 37 डिरी सेर्शियत सरील में अतिरिक्त गुलकोच गलाइकोजेन में परिवर्थित होकर यकृत में सनक्षित रहता है सरील में कौन सी ग्रंथियां वहनी हीन है तो अनतसरावी ग्रंथियां पस्मों के थनों में दूद उतारने के लिए किस हार्मोन की कमी से होता है अगनासाई को पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्यजित करने वाला हार्मोन कौन सा है तो सिक्रिटीन है यदि अगनासाई में कोई विकार उत्पन हो जाए तो इंसुलिन और गुलकागोन या गुलकागोन का निर्मान नहीं होगा यदि अगनासाई में कोई विकार उत्पन हो जाए तो इंसुलिन और गुलकागोन का निर्मान नहीं होगा कौन सी गरंथी विर्दी हर्मोन का रिसाव करती है प्यूस गरंथी कौन सी गरंथी विर्दी हर्मोन का रिसाव करती है प्यूस गरंथी अब हम लोग पढ़ेंगे मानव हर्मोन तथा उनकी भूमिकाए के बारे में हर्मोन और सरीर में भूमिकाए सुमेटो एस्टेटीन का विर्दी हर्मोन के सरावन को रोकता है और अस्तन गरंथी विर्दी हर्मोन के सरावन को रोकता है सभी इंपोर्टेंट है याद रखेगा मेला टोनीन या सोने जागने के चक्र को नियंतित करता है सरीर को यूद या प्लाइन के लिए तयार करता है यूद या प्लाइन के लिए तयार करता है next estrogen estrogen जो है यह स्तिरियों मेर्य पर जिनन अंगों की वीर्दी वह विकास करता है इस्तियों मे है कि लेंगी लंगिक लक्ष्णों का विकास करता है गरवासाई बनाए रखने में ये सहायक है दोस्तों, क्या प्रोजेस्ट्रोन गरवासाई को भून के अधिरोपन के लिए तयार करता है और गरवासाई बनाए रखने में ये सहायक होता है उसके बाद टेस्टेस्ट्रोन प्रूस के सहाइक परजनन अंगों के विर्दी वो विकास करता है प्रूस दृत्यक लेंगिक लक्षनों का विकास और पेसिये के विकास में ये सहाइक होता है Testosterone, पुरूसों के सहायक, परजनन अंगों के विर्दी वो विकास करता है पुरूस दृतियल्गिक लक्षनों का विकास और पेसियों के विकास में ये सहायक होता है Renin, जो होता है दोस्तों ये Aldoesterone, Aldoesterone के स्रावन को प्रेडित करता है प्लाजमा प्रोटीन एंजियो टेंसिनोजन को एंजी टेंसिन में तोड़ता है जो हिर्दे के अस्पंदन की दर को बढ़ाता है रेनिन एल्डो एस्टेडोन के स्रावन को ये प्रेडित करता है प्लाजमा प्रोटीन एंजियो टेंसी नोजेन को एंजी टेंसीन में तोड़ता है जो हिर्दय के स्पंदन की दर को बढ़ाता है एडिनेलीन हार्मोन के स्रावित होने से हिर्दय गति बढ़ जाती है तथा उत्यजना का अनुभब होता है एडिनेलीन हार्मोन के स्रावित होने से हिर्दतय गति दोस्तों बढ़ जाता है तथा उत्यजना का अनुभब होता है किस ग्रन्थी को मास्टर ग्रन्थी भी कहा जाता प्यूस ग्रन्थी को किस ग्रंती को मस्ट ग्रंती भी कहा जाता है प्यूस ग्रंती को वेसो प्रोसीन हर्मोन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है तो डाई यूरेसिस हो जाता है अस्तंधारियों में दूद स्राव को कौन से हर्मोन उत्तेजित करता है तो ऑक्सिटोसीन एवं प्रोलेक्टिन हर्मोन करता है अस्तंधाडियों में दूद स्राव को कौन से हर्मोन उतंशीत करता है आक tapes Lorzin ebun employee next आप लेक्टिक टेर में 1930 कहां पाय जाती है करकां की नीचे parodid गरंति पाय जाती है मानो सही में सबसे बरी अंतास्वाइद गरंति कौँस यह थाराईड गरंति मानव सरी में सबसे बड़ी अंता सरावी गरंथी कौनसी है थाराइड गरंथी थायमस गरंथी द्वारा उत्पन होने वाला हार्मोन कौनसा है थायमोसीन गर्ब निरोधक दवाई के रूप में किस हार्मोन की गोलियां दी जाती है एस्ट्रोजेन गर्व निर्धक दवाई के रूपे किस हार्वन की गोलियां दी जाती है एस्टोजेन प्यूस गरंथी यान पिटिट्री गलेंटी किस अंग में पाय जाती है मस्तिस्क में मस्तिस्वें प्यूस गरंथी कौनसी ग्रंथी अंता वो 22 रावी दोनों परकार की होती है अगनास है कौनसी ग्रंथी अंता वो 22 रावी दोनों परकार की होती है अगनास है कौनसा वर्नक मानव की तोचा को रंग परदान करता है मेलालीन कौन सी गरंथी मानव स्रीर के तापमान को नियंतित करने में सहयता परदन करती है थाराईड कौन सी ग्रंथी मानाव सरीड के तापमान को नियंतित करने में सहायता परदन करती है थाराइड ग्रंथी और हर्मोन देखिए अगनासे से गुले के गौन हर्मोन निकलता है प्यूस ग्रंथी से थाराइड उधिपक हर्मोन निकलता है अधिव रिक से कौटी सोल निकलता है और रिक से दोस्तो विटेमिन डी निकलता है याद रखे विटेमिन डी मनुस के नवजात सिसु को अस्तन गरंती से निकले पहले सराव को पिलाया जाता है जिसे कुलेस्ट्रोम या क्लोस्ट्रम कहते हैं कुलोस्ट्रम सिसु के लिए कि प्रकार लाबदायक या सिसु को रोग परतिरोधक सकती परदान करता है मनुस के नवजात सिसु को अस्तन गरमती से निकले पहले स्राव को पिलाया जाता है जिसे कोलेस्ट्रोम कहते हैं और क्लोस्ट्रम सिसु के लिए किस परकार लाबदायक है या सिसु को रोग परतिरोध लग सकती परदान करता है इंसुलीन में कौन सी धातु मोजूद होता जस्ता इंसुलीन में कौन सी धातु मोजूद होता दोस्तो जस्ता मानव सरीर का कौन सा हार्मोन रख्त के फास्पेट वो केलसियम को नियंतित करता है पराब्टू करता है नेक्स्ट हार्मोन सरीर के उपापचे विर्धी जनन रूधीर दाब रूधीर में जल और लवन की मातरा आधी का नियंतरन करते हैं आयोडिन युक्ति नमक क्यों उपयोगी होता है क्योंकि यह थराइड गरंती का नियंतरन करता है यक्री तेवं मास्पेशियों में उर्जा किस रूप में जमा होती है गलाइकोजेन के रूप में मुख्य गरंतियां इंपोर्टेंट ग्लेंट्स के बाड़े में अब हम लोग पढ़ेंगे जिसे आपको याद रखनी है हमेशा देखे हाड़े रियन ग्रंतियां यानि ग्लेंट्स नेतरों में सराव द्वारा चिकनई परदान करती है यूट्री कुलर ग्रंतियां ये काक्रोच एवं कीटों के मादा जिनननांगों की ग्रंतियां है और आत ग्रंतियां कैसे रुकी प्राणियों की आतों में ये इस्तित होती है आत ग्रंतियां कैसे रुकी प्राणियों की आतों में इस्तित होती है सलेसम ग्रंतियां मेड़क की तोचा में मीकोस का सराव करते हैं बुर्नर्स ग्रंतियां कैसे रुक प्राणियों की ग्रहनी में सरक्षक परती अमल का सराव करती है बुर्णस ग्रंथियां के सरुख प्राणियों के ग्रहनी में सरक्षक परती अमलका सराव करती है और प्रो इस्टिट ग्रंथियां अस्तनियों तथा केचियों के नर्जननंगों की सहाइग ग्रंथियां है प्रो इस्टिट ग्रंथियां अस्तनियों तथा केचियों के नर्जननानंगों की सहाइक ग्रंथियां हैं कोपर ग्रंथियां अस्तनियों के नर्जननानंगों की सहाइक ग्रंथियां हैं नेक्स्ट है वाइट लाइन ग्रंथियां वाइट लाइन गरंतियां प्लेटी हलमिंथीज प्राणियों के जननांगों में पाए जाती है, और हीमोरेल गरंतियां सरिष्रिप जनतों की जंगाओं पर पाए जाती है, वसा ग्रंथियां अस्तनियों की तोचा में पाए जाती है स्वेद ग्रंथियां अस्तनियों की तोचा में पसीने की ग्रंथियां है और स्वेम रेडिन ग्रंथियां मेड़क के के से रुख अस्तम के दोनों और इस्तित होते हैं अस्तन ग्रंथियां अस्तनियों में दूद का सराव करती है सेरु मिनस ग्रंथियां अस्तनियों की वर्ण कुः गुः से मोम के समान पदार्थ का सराव करती है क्या सेरु मिनस ग्रंथियां अस्तनियों की कर्ण गुः से मोम के समान पदार्थ का सराव करती है लेक्राइमल ग्रंथियां ये नेत्रों में उपसित होती है डीप ग्रंथियां संयुक्त नालाकार ग्रस्निये ग्रंथियां जो म्यूकस सलेशमा सरावित करती है निक्स्ट हासी मोटा रोग में सरीर सोता थाराइर ग्रंथि को नश्ट कर देता है इसलिए इसे थाराइर की आत्म हत्या करते है रोग एवं उपचाट डीजेज एंड ट्रीटमेंट के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे पानी से भय नामक बीमारी किस के द्वारा उत्पन होती है विसानों के द्वारा हाइड्रोफविया विसानों के द्वारा मस्तिक्स तथा में रुरज्यू पर चड़ी जिली से सुजन आ जाना किस रोग के लक्षन है मेनेंजेटिस मस्तिक्स तथा में रुर्ज्यू पर चड़ी जिली में सुजन आ जाना किस रोग के लक्षन है मेनेंजेटिस सिसु में अतिसार का क्या कारण है रोटा वाईरस नेक्स्ट वतातमाद हिस्टरिया रोग समनेता युवा महिलाओं को प्रभावित करती है याद रखे वतातमाद हिस्ट्रिया रोग समनता युवा महिलाओं को प्रभावित करती है अंध बिंदू या पीत बिंदू आंके किस भाग में पाय जाती है दिरिष्टी पटल में अंध बिंदू या पीत बिंदू आंके किस भाग में पाय जाती है दिरिष्टी पटल में सिलिकोसिस रोग किस अंग से समन्दित है फेपरे से सिलिकोसिस रोग किस अंग से समनित है फेपरे से ट्रिपल एंटिजन वेक्सिन नवजात सिस्वों को कुकर खांसी टिटनस डिप्थरिया रोगों से पर्तिरक्षित करने के लिए लगाई जाती है मलेरिया रोग किस जीव के कारण होता है प्रोटो जवा मलेरिया रोग किस जीव के कारण होता है प्रोटो जवा भोजन विसाक्तता किस जीवानों के कारण उत्पन होती है तो याद रखेंगे सल्मोनेला विसिलाई के कारण मप्स रेविज यवम हरपीज आदी विसानु जनित रोगों के समू में आते हैं जल में किसकी अधिकता के कारण इटाई इटाई रोग होती है केडमियम फैनिल किटो नुरिया रोग किसे समंदित है मानसिक जरता से यह समंदित है नेक्स पोटेसियम अलपता किसे समंदित है निम्र रक्त चाप से यह है मलेडिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है पिलिया यानि इस्पिलिन अनुवांसिक रोग लिंग सलंगन है रॉयल हेमोफिलिया भारत में मलेडिया के 65% रोग्यों के लिए पिवाई वैक्स परजिवी उतरदाई है हेमोफिलिया एक अनुवांसिक विकार है जिससे रक्त का असकंदन नहीं होता है डेंगू बुखार होने पर मानव सरीर में किसकी कमी होने लगती है प्लेटलेट्स की डेंगू बुखार होने पर मानव सरीर में किसकी कमी होने लगती है प्लेटलेट्स की मलेडिया प्लाज्मो डियम नामक परजिवी की खोच किस वेग्यानिक ने की थी सर रोणाल रोजने मलेडिया प्लाज्मो डियम नामक परजिवी की खोच किस वेग्यानिक ने की थी सर रोणाल रोजने टियमर की पहचान के लिए किस रेडियो धर्मी समस्थानी का परजिवी किया जाता है आर्सेनिक 74 का यदि मुतर के साथ एलवोवीन की मातरा आ रही हो तो वरी के किड्नी के प्रभावित होने की संभावना होती है यदि मुत्र के साथ एलवोवीन की मात्रा आ रही हो तो विरिक के प्रभावित होने की संभावना होती है सालक टिका किस लोग से संभन दित है तो पोलियो से सालक टिके का विस्कार जॉन सालक ने वर्स उनिसो बावन में किया था सालक टिके का विस्कार जॉन सालक ने वर्स उनिसो बावन में किया था नेक्स्ट एथलिट फूट नामक बीमारी किसे होती है फपून से मनुस के सरी में किस रैट परवह की गती मापने की लिए किस रेडियो एक्टिव ततो का पड़ीयोग किया जाता है तो रेडियो सोडियों का मनुस के सली में रत परभाव की गतिम अपने के लिए किस रेडियो एक्टिव ततों का पड़ियो किया जाता है रेडियो और सोडियम का पॉलिस युक्त चावल के सेवन से कौन सा रोग होने की संभावना होती है बैरी बैरी पॉलिस युक्त यानि पॉलिस जो किया होता है बैडी बैडी रोग होता है दोस्तों इससे नेक्स्ट है पलाज्मो डियम परजिवी का वहाग जीव कौन सा है मच्छर पलाज्मो डियम परजिवी का वहाग जीव कौन सा है मच्छर हानिकारक विकिर्णों से मनुस्ट के अंगों में से मस्तिस का सब से कम तथा आँख सब से अधिक परभावित होती है ने MRI का पूर्ण रूप क्या है तो Magnetic Resonance Imaging BMD prediction किसकी पहचन करने के लिए किया जाता है तो याद रखेगा अस्ति रंदरता के लिए किया जाता है कौन सा मच्छर जीका वारस का वहाग है अंडिज मदुमाई के उपचार में पर्योग होने वाले हार्मोन इंसुलीन का विश्कर किस ने किया था पईजल में नाइट्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण Blue Baby Syndrome नामक बिमारी होती है पईजल में नाइट्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण Blue Baby Syndrome नामक बिमारी होती है पर्यावर्निय पर्दुसन द्वारा होने वाले रोग एमफाई सीमा से फपूस फेप्रे परभावित होते हैं पर्यावर्निय पर्दुसन इनवाईरोमेंटर पोलिशन द्वारा होने वाले रोग एमफाई सीमा से फपूस फेप्रे परभावित होते हैं मानव शरीर का कौन सा अंग अलजायमा रोग से परभावित होता है? मस्तिस्क मानव सरीर का कौन सा अलज्यमा रोग से प्रभावित होता है, दोस्तों मस्तिस्क पोलियो एक विसानो जनीट रोग है जिसका वाइरस सरीर में दुसित भोजन तथा जल के माधियम से प्रवेश करता है पोलियो एक विसानों जनित रोग है जिसका वाइरस सरी में दूसित भोजन तथा जल के माध्यां से प्रवेश करता है मस्तिस की बिमारी को किसे पहचाना जाता है तो विदुत मस्तिस के लेख यानि एजी इलेक्ट्रो इनसुफेलोगराप के द्वारा समानी जुकाम किस वाइरस के द्वारा होता है रीनो विसानों के द्वारा होता है एनोस्मिया नामक रोग किसे समन्दित है सुने की सक्ती घ्रान समेदना की कमी से सलफा दवाई या किन बीमारियों के उपचार में उपयोगी है जीवानों जनित बीमारियों के लिए हिर्दे की धरकन किस तत्त द्वारा नियंतरित की जाती है पोटासियम जीवानों जनित रोग के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे हाईजा देखिए हाईजा ये जीवानों देखिए सभी होता है जीवानों से मी ठीक है हाईजा जिसको कलेडा कते विब्रियों के कारण होता है ये कारक जीवानों है दोस्तों हैजा विब्रियों के कारण होता सबस्वेखने लिपरोसी यह मैको बेक्ट्रियम लेपरोसी की खाहरण होता है क्लॉस 처atro क्लॉस टिटिव कारण होता है Titanus ये Clostridium Titanium के कारण होता है Typhide Salmonella Type Hossa के कारण होता है Plague Pasturella Pestige के कारण होता है Kalikhanse Body Tela Pertussis के कारण होता है pneumonia Diplococcal pneumonia के कारण होता है pneumonia Diplococcal pneumonia के कारण होता है gonorrhea Nisriya gonorrhoi के कारण होता है syplist Trepenema Pleiadium के कारण होता है ये सभी जिवानों के कारण होता है दोस्तों सुजाक ये gonococcal gonorrhoi के कारण होता है Next एमिनो सेसिलिक एसिड एमिनो सेसिलिक एसिड पर्ति सुक्षम जिवी औस दिये के रूप में यक्षमार्टिवर क्लोसिस और कुष्ट लेप्रोसि दोनों की चिकसा के लिए उप्यूग्थ है एमिनो सेसिलिक एसिड पर्ति सुक्षम जिवी औस दिये के रूप में यक्षमार्टिवर क्लोसिस और कुष्ट लेप्रोसि दोनों की चिकसा के लिए उप्यूग्थ है संक्रमी तो चुूह की काटने से कौन सा रोग होता है प्लेग होता है दोस्तों ओब बिंदुखता नमक रोग किस अंग को प्रभावित करता है निंध्रा रोग नमक बिमारी ट्रिपेनो सोमा नमक प्रटो जवासे होता है फालेडिया नमक रोग किसके कारण होता है? गोल किर्मी के कारण HIV द्वारा होने वाला रोग कौन सा है? AIDS Down syndrome नमक अनुवांसिक विकार किसके कारण होता है? गुणसुत्रों की संक्या में पडिवर्तन के कारण Down syndrome नमक अनुवांसिक विकार किसके कारण होता है? गुणसुत्रों की संक्या में पडिवर्तन के कारण AIDS रोग HIV नमक विशनों से होता है जिसमें RNA एवं प्रोटीन पाये जाता है AIDS किसका संक्चित रूप है? एक्वाइड एमिनो डिफिशेंसी सिंड्रोम का AIDS किसका संक्चित रूप है? एक्वाइड एमिनो डिफिशेंसी सिंड्रोम का AIDS virus HTLV, HTLV 3rd की खोज किसने कीती? रोवर्ट गेलो ने किया था AIDS virus HTLV 3rd की खोज किसने किया तो रोवर्ट गेलो ने? AIDS के उपचार के लिए सबसे उप्युकत दवाई कौन सी है? जुडो वुडिन या देखे जुडो वुडिन जिसको बोलते है एजिडो थाइमिडिन ये AIDS के उपचार के लिए सबसे उप्युकत दवाई है दोस्तों जपानी एंसे फिलाइटीस बीमारी विसानों के कारण फैलती है और इसके उनमुलन के लिए सुवरों को मानव रिहायसी छेतर से दूर रखना आवसक है एलिसा परिक्षन किस रोग की पहचान के लिए किया जाता है? AIDS के लिए किया जाता है थेलिसीमिया के रोगी में सरीर किसके संसलेशन की चमता नहीं रखता हेमोगलोविन इस्तरियों की तुलना में प्रूस वर्नंदता से अधी परभावित होते हैं उनमें केवल एक एक्स क्रोमोसम होते हैं इसलिए इस्तरियों की तुलना में प्रूस वर्नाधता से अधी परभावित होती है उनमें केवल X क्रोमोसम होते हैं एड्स छोटी माता एवं गल्सवा तिनो संक्रमक बिमारिया हैं एफला टॉक्सिन खाद विसाक्तन द्वारा कौन सा अंग परभावित होता है यक्रित रोगों की प्रिकिर्ती लक्षनों एवं कार्णों का अध्यान रोग विग्यान यानि पैथोलोजी दोस्तों कहलाता है नेक्स्ट ब्रॉइट्स रोग से शरीर का कौन सा अंग परभावित होता है गुर्दा ब्रॉइट्स रोग से शरीर का कौन सा अंग परभावित होता है गुर्दा इंटर्फेरोन का पड़ियों किसके नियंतरन के लिए किया जाता है कैंसर के नियंतरन के लिए इंटर्फेरोन का देखिए सिलिकोसिस क्या है यह फ्यप्रों से समनीत रोग है सिलिकोसिस फ्यप्रों से समनीत मका में सप्यद कली किस तत्यों की कमी से होती है जिंक मक्का में सपेद कली किस तत्तो की कमी से होती है दोस्तों जिंक ने सपेद कित किस फसल का रोग है सरसों का सपेद किस फसल का रोग है सरसों का पाईरीला किस फसल से मे उल लगने वाला कित है गन्ना पाईरेला किस फसल में लगने वाला कित है गन्ना बिंडी में पीत वर्न सीरा रोग किस कारण होता है सफेद मक्षी से खसरा जिसको मिसलियस करते हैं और रोग को एंटि बाायोटिक्स द्वारा ठीक नहीं किया जा सकता है खसरा रोग को एंटीबियोटेक्स द्वाड़ाज ठीक नहीं किया जा सकता है गामा, गलोबुलीन इंजेक्षन का प्रयों किस रोग के उप्चार में किया जाता है हेपेटेस में रानी खेत रोग के किसे समदी था मुर्गियों से रान खेतरों किसे समन्दित है मुर्गियों से गेहों में होने वाले दो परमुक कबकरों कों से हैं काला किट और असमत धान का टूंगोरो विसानु किसके द्वारा परसाडित होता हरी पति के फुद के द्वारा ये होता है बर्ड फुलू H5N1 इंप्रियंजा विसानु के कारण होता है BCG कट्टी का नवजात सिसु को कब लगाया जाता है जन्म के तुरंत बाद नेक्स्ट पसो में प्रोटो जवाजनित रोग क्या है वो देखे रोग का नाम रोग के लक्षन क्या कौक्सी देखे कौक्सी डियोसिस ये रक्त स्रावी आत्रसोद खूनी पेचिस ये रोग है दोस्तों यादर के रोग का नाम है आक्सी डियोसिस इसमें क्या रोग का लक्षन है रक्त स्राव और आत्रसोद खूनी पेचिस होता है तिले रियोसिस में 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 तिले रियोसिस मे उसे का बिनास करता है जोर रखत है जोर होकी घर्व बंधेता होता है स्ट्थ समें बांध्या है चोटी माता विश्वानुजनित रोग है ये वेरिसेला वायरस के कारण होता है खसरा ये मोर्बिली वायरस के कारण होता है पोलियो पोलियो वायरस के कारण होता है रेबीज रेबीज वायरस के कारण होता है चेचक वेरिवेला वायरस के कारण होता है जननांग हर्पीज ये हर्पाइज वारिस के कारण होता है Eagles Human Immunodeficiency वारिस के कारण होता है Hippetaitis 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 fronts इन्फ्ल्वेन्जा मिक्सो वारस इन्फ्लेशाई के कारण होता है एकतले टीस यह यादराखे स्ब। से विविएंगु देंगु वार्स के कारण होता है देंगु कोबिड-19 ये कुरोना वार्स से होता और नाइंटीन कोई नेकस्ट देशों यकलितु सोध हैपटाइटीस कैसा रोग है विशानुजनित रोग है दोस्तों हेपेटाइटिस रोगों की संचरन के लिए उतरदाई कीटों को क्या काते हैं वेक्ट काते हैं ठेलिसीमिया एक अनुवांसिक बिमारी है यह किसको प्रभावित करता है रूदिर बलड को गलाइकोमा किस अंका रोग है नेतर का गलाइकोम विशनु से पोलियोमाइटेस रोग किस से फेदता है विशनु से रक्न आरेज क्या है परती जन है दोस्तों रक्न आरेज क्या परती जन है अब देखे कोरोना वाइरस एवं कोविड-19 के बारे में अब हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे दोस्तों ये काफी ये प्रभावित ये अभी परजेंट में ये चल रहा है दोस्तों कोरोना वाइरस ऐसे भी सन्वों का एक बड़ा समु है जो मानब तता जनवरों में रोग उत्पन कर सकते हैं और अनेक कोरोना वाइरस मानबों में सोसं संक्रमन रिस्पारिटरी इनफेक्शन उत्पन करते हैं जो समानी मानब तता जनवरों में रोग उत्पन कर सकता है और अनेक कोरोना वाइरस मानों में सोसं संक्रमन यानि रिस्पारिटरी इनफेक्शन उत्पन करते हैं जो समानी जुकाम से लेकर मर्स मिडिल इस्ट रिस्पारिटरी सिंड्रोम वो सार्स सर्ब एक्यूट रिस्पारिटरी को नश्ट करती है जबकि टी को सिका संक्रमेत को सिका को नश्ट करती है वर्तमान में विशु भर में फैले संक्रमन को कोरोना वारेस डिजीज COVID-19 की COVID-19 नाम दिया गया है यह संक्रमन चिन के वहां सहर में दिसमर 2019 न फैला और कुछ ही दिनों में इसने विश्व व्यापी महमारी का रूप ले लिया और विश्व स्वास संगतन डेबलो एचो की वेबसाइट पर उपलब्द 10 जनवरी 2021 तक कि आकरों के अनुसार वेश्विक अस्तर पर 8.9 करोर से अधिक लोग COVID-19 से संक्रमित हो चुके हैं और जिनमें से 19 लाग से अधिक लोगों की मिर्थी हो चुका है दोस्तों COVID-19 के लक्षन क्या है वो देखिए समानी लक्षन बुखार सुखी खांसी थकान आधि होता है कम समानी लक्षन सिर्दर्द सरीर के अने भागों में दर्द गले में खरास, स्वाद एवं सुने की चम्ता में कमी डार्या नेदर सलेसमकलासोद आधि ये हो जाता है दोस्तों याद रखे इसका यह लक्षन है COVID-19 का उपचार इसका देखिए अब तक COVID-19 के उपचार के लिए कोई औसधी अत्वा टीका अंतिम रूप से नहीं बन पाया है यद पी विशुव भर में अनेक टीके अंतिम चलन में है इसलिए इससे बचा करके तथा संक्रमन हो जाने की इस इस्तिती में चीकसकों के प्रामर्स के अनुसार देखभाल करने से संक्रमित व्यक्ति इससे ठीक हो सकता है और वैस्विक आंकरे बताते हैं कि COVID-19 ज़र संक्रमित 90% से अधिक व्यक्ति चीकसकों के निर्देशों का ठीक परकार से पालन करके संक्रमन यूगत हो जाते हैं कोविन-19 से बचा के उपाय क्या क्या है एक दूसरे से प्रयाप्त दोरी लगवग छे पीट रखना अर्थात समाजिक दोरी सोसल डिस्टेंसिंग का पालन करना है घर से बाहर निकलने पर मुह और नाग को ढखने के लिए मास्क मास्क फेस कवर गमचा आदी का परयोग करन है किसी भी संभावित संक्रमित वस्तू वस्तू अत्वाव्यक्ति को चूने के बाद साबून से हांतुद होना अत्वा हैंड सेनेटाइजर का परयोग करना है दोस्तों और इस समद में सरकार वह पर सासंदोरा दिये गए निर्देसों का पालन करना है नेक्स जीवानों ज उते नित्रोंग है यह विव्रियोग कुलेडि के कारन होता है दिब्धिरिया्या कोरिन्बेक्टेयम डिब्ध्राई के कारन होता है दिब्थरिया्जर्ण 6 रोक, Microbacterium Trivocroces के कारण 6 रोक होता है कुछ रोग, Microbacterium Leproce के कारण होता है Titnos रोग, Clostridium Titani के कारण होता है Type-1 रोग, दोस्तों, Salmonella Type-Hosae के कारण होता है और ये Plague रोग, Pasurella Pesečिस के कारण होता है काली खासी, Body-TelaORIA Paratuses के कारण होता है काली खांसी नीमोनिया नीमोनिया डिपलो कोकल निमानी के कारण होता है नीमोनिया डिपलो कोकल निमयनी के कारण होता है गनोडिया निसराई गनोराही के कारण होता है और सिपलिस ट्रेपोनेमा अपेलीडियम के कारण होता है सिपलिस सुजाक गनोकोकस गनोराही के कारण हो पैसरा किसे संकर्मन के कारण होता है? विसानु के कारण। ने उन्गो का केंकर रोग किसके कारण होता है? जीवानु कारण। पचेवे भोजर में मोजूद विसले पदार्थ का कौन सा अंग चूसन करता है या करीद करता है दोस्तों याद रखे कलाजार का संचार किसे होता है सिक्ता मक्की से होता है कलाजार का संचे निक्ट काली खांसी से बचा के लिए सिस्वों को कौन सा ठीका लगाया जाता है डिप्टि डिप्टिर या पाटियो सिस और टेटनस लगाया जाता है दोस्तों देखिए दोस्तों अनुआसगी के जनक ग्रेगर जोन मेंडल है सुक्ष में जेविकी के जनक लुई पास्चर है परतिरक्षा विग्यान के जनक एडवर्ड जेनर है जीवानुव विग्यान के जनक रोवर्ट कोच है प्रोटो जवा जनित रोग देखिए क्या क्या है मलेडिया ये पलाज्मो डियम वाइबेक्स के कारण होता है मलेरिय प्लाजमों डींउ वाइबयक्स के कार्ण होता है क्या दोस्तो'm systems यह antlemebore simplex के कार् know होता है यह antlemebores geb生 के कार्ण होता है planer ya antlemebore gengivitis के कार्ण होता है सोने की बीमारी ट्रेपेनो सोमा के कारण होता है नेक्स्ट है देखिए फपूस धुलिय मिता से कोईला खनन उद्यगों में कारत स्रमिक रोग गरस्थ हो जाते हैं और किमी जनीत रोग क्या है फालेडियेस यह वेचुरेडिया ब्रेकोफलाई और बुड़गिया तीमोरी के कारण होता है दोस्तों फालेडियेस और क्या टिनियेस टिनियासुलियम के कारण होता है और इसकोरियस यह इसकेरी से लुम्बरी क्राइट्स के कारण होता है दोस्तों कबक जनीत रोग देखिए क्या क्या है एथलिक फूर्ट जो है दोस्तों ट्राइकोफाइटोन माइक्रोएस्पोरम के कारण होता है एथलिक फूर्ट ट्राइकोफाइटोन माइक्रोएस्पोरम के कारण होता है खाज यह एकरस इसके बीज के कारण होता है दाद रिंग वार्म ट्राइकोफाइटोन एपीडर्मोफाइटोन के कारण होता है पौधों में लगने वाले मुहत्पून रोग कौन कौन है वो देख लीजिए क्या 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 कवक जनित पादप रोग और रोग कारी कवक हैं ये कवक जनित है सभी आलू का विलंबित अंगबारी जो होता है दोस्तों कवक के द्वारा होता है ये फायटोप थोड़ा इन फेस्टन्स के कारण होता है और आलू का अंगमारी रोग कवक के कारण होता है अल्टर नेडिया सोलिनी के कारण होता है मुंभली का टिक्का रोग ये कवक के कारण होता है दोस्तों ये जाद रखेगा सर कोस्पोरा पर सुनेटा के काड़rij 후 का लाल विलगन गन्ना का लाल वीगलन जुन होता है धोस्तों ये कवक के द्वारा होता है याद के कुलेटो क्लेटोट्राइकम फाल केटरम के काड़र होता है यहाँ का काला की ट्रोग पक्सिनिया ग्रेमिनीस याद के टीटीसी के कारण होता है गेहु का काला किट रोग ये पक्सिनिया ग्रेमिनीस टीटीसी के कारण होता है गेहु का सल्थकंड ये याद के अस्टी लेगो टीटीसी के कारण होता है गेहु का चुन आसित रोग ये याद रखे है इरिसाइपी ग्रेमी नीस के कारण होता है कुरूसी पेर का सफेद कीट ये याद रखे है अलबीगो केंडीडा के कारण होता है सभी कवक के द्वारा होता है दोस्तों बाजरा का मिर्दू रोमेल आसित ये याद रखे है किसु फेर का मिर्दू रोमेल आसित ये कवक के कारण होता है ये रोग दोस्तों ये परोनो एस्पोरा याद रखेगा पेरोनो एस्पेरा पेरासाइटिका के कारण होता है बाजरा का इर्गोट रोग बाजरा का इर्गोट रोग कवक के कारण होता है तो याद रखे केलवी सेप से स्वी फोर्सिस के कारण होता है आलू का वाट रोग ये कौन से कवक से होता है दोस्तों संकी ट्रिटियम इंडो बायो टिकम के कारण होता है बाजरा का गीन इयर रोग ये इसकिलरो एस्पोरा ग्रेमी कोला के कारण होता है नेक्स्ट राई का इर्गट रोग ये यादर किल्वी स्भसे परपूरया के करण होता है नेक्स्ट ब्राउन लिप स्पोर्ट और एस्पोरेम और आईजी के कारण होता है ब्राओन लिप, सपोट और प्राइस यह कौण से कवक से होता है हेल, मिन्ठो, अशेपोरियम और IZी कवक के कारन होता है विशानू जनीद पाधप रोग और रोककारी विशानू सब विशानू से होता है तंबाकु का मौज़ेक रोग टोवेको मोजेक वाइरस से होता है तंबाखू का मोजेक रोग टोवेको मोजेक वाइरस से होता है आलू का मोजेक रोग पोटेटो वाइरस से होता है बंकी टाप ओफ बनाना ये बनाना वाइरस से होता है फुलगोवी का मोजेक रोग फुलगोवी मोजेक वाइरस से होता है फुलगोवी का मोजेक रोग फुलगोवी मोजेक वाइडस से होता है गाजर का लालपती रोग गाजर लालपती वाइडस से होता है ओजेविक पादप रोग देखिए निम्बू में डाइबेक रोग कौपर की कमी से होता है निम्बू में डाइबेक रोग ये कौपर की कमी स आमले में आंत्रिक निक्रोसिस रोग बुरोन की कमीश होता है नेमू में लिट्ली रोग कौपर की कमीश होता है आम में लिट्ली रोग जस्ता की कमिस होता है धान में खेरा रोग जस्ता की कमिस होता है फुलगोवी में वीप टेल रोग मुलिब्डा नेम की कमिस होता है चुकंदर में हाट रोड बोरोन की कमिस होता है आलू का ब्लैक हाट रोग भंडारन में ओटू की कमिस होता है फुलगोवी में ब्रॉनिंग रोग ब्रोन की कमिस होता है फुल गोमी में ब्रोनिंग रोग यह होता है ब्रोन की कमिस दोस्तों नेक्स्ट अब हम पढ़ेंगे जिवानों जनीत पादप रोग और रोग कारी कारक देखें क्या जिवानों जनीत है सभी आलू का सेतिल रोग आलू का जो सेतिल रोग होता है स्वीं जीवाणूं की कारने है दोस्तों याद रखेगा धान का अंगमाली रोग जंतो मोनास ओराईजी जीवानुस होता है नेंबु का क्यंका रोग जंतो मोनास सिट्री जीवानुस होता है गेहों का टुन्ड ओग ये यादर रखे कोरिनोबेक्टरियम टृटिकी सोता है गेहों का टुन्ड ओप्डोग ये जेंथो मनास मालवे सीरम से होता हैं दोस्तों सब जिवानों होता है है सेव गुलाब टमटर का क्राउन गाल ये यादर रखे एगरो बैक्टरियम टिमी फोंसियन से होता है आलू का स्केब रोग ये यादर के स्ट्रेप्टोमाइसिज असकेबिजी के कारण होता है आलू का सेथिल लोग स्विडो मोनास स्विने सीरम के कारण होता है नेक्स्ट विविद यानि मिसलेनियस के बारे में अब हम लोग दोस्तों पढ़ेंगे अनुवांसिक विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है ग्रेगर जॉन मैंडल को कहा जाता है एजोला एक जलिये फर्ण है जो जेव उर्रक के रूप में पर्योग किया जाता है क्योंकि यह निल हरी सेवाल का सहचारी होता है एजोला एक जलिये फर्ण है जो जेव उर्रक के रूप में पाया जाता है क्योंकि यह निल हरी सेवाल का सहचारी होता है दोस्तों अनुवान सिक्ता की एकाई को क्या कहते हैं जीन कहते हैं स्वयाबीन में नाइट्रोजन इस्त्रिकरन के लिए किस बेक्टरिया का प्रयोग किया ता राइजोबियाम जेपो निकम का स्वाइबिन में नाइट ट्रोजन इस्त्रिकरन के लिए किस बेक्टरिया का प्रयोग होता है राइजो बियम जेपो निकम का मेंडल ने अपने वनसागत नियमो को परतिपादित करने के लिए किस पोधे पर प्रयोग किया था मतर के पोधे का यानि गाडेन टी का मेंडल ने मेंडल ने अपने वंसागत नियमो यानी दोसो इन हेरिटेंस रूल्स को परतिपादित करने के लिए किस पोधे पर पड़ियो किया था मतर के पोधे पर निक्ष डियेने में पाए जाने वाला टायरोसीन योगिक एमिनो अमल का निर्वान नहीं करता जेव उर्रक के रूप में किन सुक्ष में जीवों का परियो होता है साइनो बेक्टरिया का जीवों में अनुवांसिक लक्षन किसके माध्यम से संतानों में जाता है क्रोमोसोम द्वारा प्रूज सेक्स हार्मोन कौन सा टेस्टेस्ट्रोन कौन सी गरंथी को एक विशेस हर्मोन का सराव करने के लिए आयोडिन के आवे सकता होती है जिसकी कमी से घेंगा रोग होता है थाराइड प्राणियों में अहार सोसन और संसलेशन उपापचाय के तीन पर्मुग गुन है स्वेद वास्पन की किरिया किसे समन्दित है उसमा सोसक किरिया से समन्दित है कोलेस्टरोल क्या है जन्तु वसा में उपस्तित वस ये अलकोहल कारवन डेटिंग वीधी का पर्यों किसकी आयू निर्धारन हे तो किया जाता जीवास्मों यानि फोसिल्स की पर्थम डाइनोस्टोरियम के अंदर कहां अस्थापित किया गया था हैदराबाद में पर्थम डाइनोस्टोरियम के अंदर कहां अस्थापित किया गया था दोस्तों हैदराबाद में भोजन वनस्पती घी की अपेक्छा तेल में बनाना स्वास के लिए लाबदाय क्यों माना जाता है गती प्रेरक का कारी हिर्दे अस्पंदन या धरकन को समझित करना है फिरो मोंस किसमें पाय जाता है कीटो में आयोडिन किस से प्राप्त होता है दोस्तों लेवी नेरिया सेवाल से ये प्राप्त होता है अस्थानी वनस्पतियों का संग्रग क्या कलाता है हर्बेरिया देश का पाला बायोडिजल से यंदर किस राज में अस्थापित किया गया आंध पर्देश में गुर्दे की पथरी को किर्णो दुआर तोरना क्या कलाता है तो लिथो ट्रिप्सी कलाता है गुर्दे की पथरी को किर्णो दुआर तोरना क्या कलाता है लिथो ट्रिप्सी कलाता है नेक्ट सरीर के आंत्रिक भागों के अबलोकन के लिए पर्योग में आने वाली एरी कलित टोमोग्राफी के लिए एक्स की ने पर्योग में लाई जाती है सरीर की आंत्रिक भागों के अबलोकन के लिए पर्योग में आने वाली पर्योग के लिए एक्स की ने पर्योग में लाई जाती है सांती सौरू भटनागर पुरुसकार किस छेत में पर्दान किया जाता है विज्ञान के छेत में संती स्वरू भतनागर पुरुष्कार कि खत्में पर्दान किया जाता है विज्ञान किखत्में पर्ण हरितमें कौन सा मुख्यत ततो पायाता हैγनिसियम पन हरित में कौन सा मुखी ततो पाई आता है? मैंगनिसियन पेनिसिलीन के अभिस्कारा कोन है? अलेकजन्डर फ्लेमिंग कृतिम रेसम को किस नाम से जाना जाता है? रेयोन नाम से जाना जाता है तो यादर के साक नासी के रूप में एक परजिवी पर दुसे परजिवी के आसित रहने के स्थिति क्या कहलाती है? उप परजिवता कहलाती है आग की सुगरहकता किस रंग के लिए सबसा अधिक होती है? पीला वो हरा रंग याद कि आग की सुगरहकता किस रंग के लिए सबसा अधिक होती है? पीला वो हरा बिटिस वेग्यानिक चार्स डार्विन ने दी The Origin of Espesis नामक पूस्तक की रचना किया था बिटिस वेग्यानिक चार्स डार्वी ने दा ओरिजिन ओप एस्पेसिस नावप पुस्तक की रजना किया था बायोडिजल बनाने में किस वनस्पती का पर्यूग किया जाता रतन जोत जेट्रोपागा बायोडिजल बनाने में किस वनस्पती का पर्यूग किया जाता रतन जोत जेट्रोपागा उर्जा के वेकलपिक सुरोतों के संदर में जेबइंदन किस से प्राप्त किया जा सकता है वाइट लेग हाउन किस की एक किस में है तो कुकोटों की एक किस में भाईट लेग हर्ण किसकी एक किसमे? कुकोतों की एक किसमे? दीमक यानि टर्माइट को अने किस नाम से जाना जाता है? स्वेत चीटी के नाम से दीमक को जाना जाता है भारत में High Security Animal Disease Laboratory भपाल में इस्तित है भारत में High Security Animal Disease Laboratory कहा है? तो भपाल में है दोस्तों भपाल में CDRI यनि Central Drug Research Institute CDRI कहा है स्थित्य लखनोव में CDRI कहा है Central Drug Research Institute लखनोव में भारती सर्वेक्षन विभा किस मंत्राले के अधिन है विज्यान और पुरुदित की मंत्राले भारती सर्वेक्षन विभा किस मंत्राले के अधिन है विज्यान और पुरुदित की मंत्राले नेक्स्ट ओग्जेनोमीटर का पर्यों किसलिये किया जाता है पादपो की विर्दिदर मापने में भारत का पर्थम दंथ चिकिस साब महावी द्याले कहां अस्थापित किया गया है क्वलकाता में भुरुदिये विर्दि को मापने के लिए अल्ट्रो सोनिक्स तक्निका प्रयोग किया जाता है बुरुदिये विर्दि को मापने के लिए अल्ट्रो सोनिक्स तक्निका प्रयोग किया जाता है नेक्ट हेरोईन नोसकापीन किस पादप से निर्मित की जाती अफिम पोस्ता से बारोधी सुरंगों का पता लगाने में कौन से जन्त उपयोगी होते हैं मदुमक्खी मदुमक्खी कोलिनी के सदस्य अपने सदस्यों को कैसे पहचांते हैं तो इनर्तक यानि डांस से तर्मटर के बीज रहित भल का उत्पादन किस परकार संबव है पुस्पों पर हार्मोन के छिर्काव से टरमटर के बीज रही तफल का उपादन किस परकार संबवें पुस्पों पर हार्मोन के छिर्काव से निक्ष पॉली हाउस पॉली हाउस का परियोपोधों को उगाने के लिए किया जाता है पौली हाउस का पडियो पोधों को उगाने के लिए किया जाता है मदुमक्यों की भासा के पाचन करने के लिए किसे नोवेल पुरुसकार से सम्मानित किया गिया है दोस्तों तो याद रखेगा कार्ल वान प्रिस्ग को 1973 में मदमक्यों की भासा की पाचन करने के लिए किसे नोवेल पुरुषकार से सम्मनित किया गिया है कार्ल वान प्रिस्क को किया गिया 1973 में अंगोरा उन किसे प्राप्त होता है दोस्तों खरगोश से अंगोरा उन गुरुत्यूबल के विपरित पोधों के पते में पानी की सक्रियता का क्या करन है वास्पो उत्सजन उच वर्गे पोधों में कौन सा जिवित उत्तक जे पोसक वहा का कारी करता है फ्लोयम करता है पेसमेकर किस नाम से जाना जाता है तो S.A.N.O.T.S के नाम से पेसमेकर जाना जाता है सितल पयों में किस पदार्थ प्रियार्थ मातरा में होती है केपीन होती है दोस्तों सितल पयों में केपीन होती है एंडो एसकोप प्रकास के पुन आंतिक प्रावर्तर टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन के सिधान पर कारी करता है नेक्ट हर्गोविंद खुराना को किस उपलवदी के लिए नोविल पुरुषकार से सम्मानित किया गिया जेनेटिक कोट की वैक्ख्या तथा प्रोटीन की संसलेशन में उसकी भूमिका को सम्झाने के लिए उपजातियों में कौन सी उपजाती भोकने में वगस्मर्थ होती है डिंगो स्वान उपजातियों में कौन सी उपजाती भोकने में वो समर्थ होती है डिंगो दोस्तों गोसला बनाने वाला एक मात सर्फ कौन सा है किंग कोबरा गोसला बनाने वाला एक मात सर्फ कौन सा है दोस्तों किंग कोबरा बीच के परिकिर्णन की सेंसर विधी किस पादप में पाए जाती है वासा के संघ्रह के लिए करता है जारविक सेवन किरितिम हिरदे का विस्कार किस ने किया था रॉबट जारविक ने दोस्तों नेक्स्ट संयुक्त राज अमिर्का की सेना द्वारा वियतनाम यूद में परियुक्त खर्पतवार नासकरासाइन एजेंट ओरेंज के नाम से जाना जाता है सेना द्वारा वियतनाम यूद में परियुक्त खर्पतवार नासकरासाइन एजेंट ओरेंज के नाम से दोस्तों जाना जाता है व्रीज के आयू कैसे निर्धारित की जाती है उसके तने में निर्मित वलियों की संख्यां के अधार पर जिमनो एस्पर्म के अंतरगत ऐसे पोधों को रखा जाता है जिनमें बीज आवरन रहित होते हैं नेक्स कावनिक पदार्थों में से कौन सा एक प्रिकृति में सरवादिक पर्चुरता में पाय जाता है कावणिक पदार्थ में से कौन सा एक प्रकिर्टिम सरवादी परचुरता में पायाता है सेलूलोज निसेचन के बिना अंडे का विकास क्या कलाता है वो निसेचन जनन कलाता है धान के पोधे उगाने की डेपाग विधी किस देश में विक्सित हुई थी फिलिपिन्स में नेतरदान में आंक के किस हिस्से को पर्तिरूपित किया जाता है कौर्णिया को नेत्रदान में आंके किस हिस्टे को पर्तिरोपित किया जाता है दोस्तों कौर्णिया को किया जाता है दचिन अफिर्का के डाक्टर किस्चन बनार द्वारा हिर्दे का पर्थम पर्तियस्थापन किया गया था भारत में विक्सित धान की पर्थम बोनी किसम कौंसी है? जया हिर्दे में कितने कक्ष होते हैं? दोस्तों, चार वह कौंसा जीव है जिसमें पिता से नहीं होता है? चुहा में मुख्य मच्छर विकर्सक पदार्थ किस पादब से प्राप्त होता है? नीम से मुख मक्चर विकर्शक पदार्त किस पादब से प्रापत होता है नीम से भारती सर्वेक्षन विवाग का मुख्याले कहा इस तीता देहर आदूं उत्राखन में रत दा ब्लड प्रेसर का नियंतरन किस गरन्ति की द्वारा होता है अधिवरी की गरन्ति के द्वारा जे प्रोदित की द्वारा किंसर के उपचार के लिए कौन सी उसदी तयार कि जाती है तो याद रखे, इंटर फेरोन किया जाता है, ने पर्ती जन्म वा पधार्थ है जो पर्ती रख्ची एंटिबोडी के निर्मान को उधप्रेरिद करता है, पसु का तापकरम किस यंदर से मापा जाता है तो वेटनरी थर्मामीटर से पसु का तापकरम किस यंतर से मापा जाता है वेटनरी थर्मामीटर से लोही किस देखिए लोही किस जन्तु अत्वा पादप की नसले भेर की है लोही किस जन्तु या पादप की नसले भेर की है केसर पोधे के वर्तिकागर से प्र लापट होता बीटी बैगान बीटी बैगान क्या है अनुवांसि रूप से प्रीवर्थित बैगान है दोस्तों ये गाय की उच्चा-ठाइण गाय की उच दुद, ऊथौत, पादक पर vitamin A और B का खुच करता मेकुलन है vitamin C के खुच करता हॉलकट है vitamin C के खुच करता दोस्तों हॉलकट है vitamin D के खुच करता हॉपकिन्स है vitamin D के खुच करता हॉपकिन्स है स्ट्येप्टु मैशेन के खुश पारता स्ट्येमन वेक्समें ईब्राहम है। हुद्धेपर्तियारोपन के खुश करता किस्चन बनाठ है। हैम апافाथी के खुश करता हैनी मेन है। मलेरिया पर demi वो चिकसा के खुश करता रोनाल्ल रोस है। पेचीस तता पले की चिकसा के खुचकरता कीटा जाटो है लिंग हर्मोर की खुचकरता इस्टे नाच है ओपें हाट सर्जडिय की खुचकरता वाल्टेन लीली हल है गर्ब निरोधाक गोलियां की खुचकरता पिनकस है पर्थम परक नली सिसु कौन है तो याद रखेगा एडवर्ट्स एवं स्ट्रेप्टो पर्थम परखनिली सिसु के अविस्कारक हैं दोस्तों यह अविस्कार खोज है यह एडवर्ट्स एवं स्ट्रेप्टो एलेक्ट्रो कार्डियोग्राफ की खोज करता है विल्यम इन्थोवेन एलेक्ट्रो कार्डियोग्राफ की खोज करत दोस्तों विल्याम एंथोवेन, एंटिजन की खोच करता है लेंड इस्चिनर, RNA की खोच करता है प्रेडिक मीशर, DNA की खोच करता है जेम्स वाट्सन एबं क्रीक, इंसुलीन की खोच करता है प्रेडिक ग्रांट बेटिंग, क्लोरोफोर्म की खोच करता है हेरिसन तथा सिंप चेचा की टीका की खुच करता है Edward Jenner, टेरामैसिन की खुच करता है Phenyl, टेवी बेक्टरिया की खुच करता है Robert Coach, पोलियो बेक्टरिया की खुच करता है Jonas Salk, BCG की खुच करता है Camelope O Cameliguerine, BCG के खोच करता है Camelette Woke Cameliguerine और Bacteria के खोच करता है दोस्तों Luvenhawk Bacteria के खोच करता है Luvenhawk दोस्तों Bacteria के खोच करता है रक्त सम्मू के खोच करता है Carlande-Eastiner धान की फसल में निल हरित सेवाल का पर्योग जेब उर्ग के रूप में और यहीं पि दोस्तों ये पूरी biology कंप्लीट हो गई है अब हम लोग ये भी कंप्लीट कर लेते हैं इसमें दोस्तों विज्ञान एबम प्रोदित की काफी ये important है दोस्तों और ये section E media गया है विज्ञान एबम प्रोदित की science and technology ये काफी important है दोस्तों पहला चेप्टर इसका जै प्रोदित की यानि बायो technology अनुवांसिक रोगों की पुरु सुचना प्राप्ट करने की तक्निक क्या कहलाती है जिनोम का संपूर्ण ग्यान सरपर्थम किस पोदे से प्राप्थ हुआ था तो याद कि फेत्रिक्टा सिध करने के लिए किस तक्निक का प्रयूग किया जाता दोस्तों प्यात्रिक्टा सिध करने के लिए गुँनसुतर दियने एवं हिस्टों प्रोटीन से निमित होते हैं बहारत के किस वेग्यानिक ने ट्रांस जैनिक सिल्क वर्म का विकास किया था प्रोफेसर गोपी नाथन ने बायोचिप में क्या होता है आरेने डियने तथा प्रोटीन होता है राष्ट्र रोग परतिरक्षा संस्थान कहां इस्तित है नई दिली में किस वेग्यानिक को परतिरक्षा विग्यान का जनक माना जाता एडवर्ड जेनर को किस वेग्यानिक को परतिरक्षा विग्यान यानि एमिनोलोजी का जनक माना जाता है एडवर्ड जेनर को भारत का कौनसा एक मात सोथ संस्थान डियने फिंगर प्रिंटिंग जेव तकनिक से समन दित है राष्टी डेरी सोथ संस्थान यानि नेशनल डेरी रिशर्स इंस्च्च और अगस 2010 में हरयना के करणाल में गडिमा दो नामक एक कलोन भहेंस विक्सित की गई थी याद रखेगा राष्ट डेडी स्वसंस्थान नेशनल डेडी रिसस इंस्टिट एंडी आराई के विग्यानिकों दुवारा अगर 2010 में हडियाना के करनाल में गडिमा दो नामक एक कलोन भहेंस विक्सित की गई थी एक एक ऐसी जेविक रचना जो एक मातर जनक माता अथवा पिता से ओलेंगी की विदी द्वारा उत्पन होती है क्या कलाती है क्लोन कलाती है मनुस द्वारा नेमित अनुवांसिक रूप से अभी यंतरित पर्थम जीवित जीव कौन सा है डॉली है मनुस द्वारा नेमित अनुवांसिक रूप से अभी यंतरित पर्थम जीवित जीव कौन सा है दोस्तों तो डॉली है डॉली नमक भेर है दोस्तों वेग्यानिक ने किस मास्टर जीन की खोज की है जो अनेक परकार के कैंसर के लिए उतरदाई माना जाता है तो UTX जीन दोस्तों उनके अनुकर्मों की पाचन और मान चितरन करना विस अस्तर के प्रोग्राम मानब जीनों प्रियोजना का ओदिस क्या है तो मानब जीनों और उनके अनुकर्मों की पाचन और मान चितरन करना प्रकनिली सिसू के जन्म के लिए निशेचन कहां किया जाता है माता के शरीर के कि याद कि सुजण निकी सुजण निकी का जनक कहा जाता है फ्रांसिस गाल्टन को किस वेज्ञानिक को सुजन निकी का जिनक कहा जाता है दोस्तों फ्रांसीस गाल्टन को जेम्स डी वाट्सन तथा फ्रांसीस क्रिक द्वारा डियने डियने की सरचना के दू हैलिक्स सरचना डेवल हैलिक्स सरेस्टेक्चर को पहली बार वर्ष उनिसो तिरपन में प्रस्तूत किया गया था डवल हैलिक्स मोडल किस ने दिया था दोस्तों वाट्सन एवाम किरिक ने कब त उनिसो तिरपन में दिया था नेक्स जीनो ट्रांस जीनो ट्रांस प्लान टेंशन से ताथ पड़िये क्या है एक प्रजाती से दूसरे प्रजाती में अंगों का परतियारोपन जीनो ट्रांस प्लांस या प्लान टेंशन से क्या ताथ पड़िये एक प्लान टेंशन से दूसरे प्रजाती में अंगों का पर प्यार्वपन अनुमांसिक अभियांत्री की यानि जेनेटिक इंजिनेरिंग से बैगन की एक नहीं किसमें बीटी बैगन विक्सित की गई है जिसका लक्षी से या देखे नासक जीव सह बनाना है भारत में जैप्रुदित की विभाग के अस्थापना किस वर्स की गई थी व याद्र खेगा वेग्यानिक जैंस डी वाट्सुन को अनुवानसिकी के छहतर में कार करने के लिए नौवेल-पुरुष्कार परदान किया गया था याद रखेगा वेग्यानिक जैंस वाटसम को अनुवांसिकी के चेत में कार्व के लिए नोवेल पुर्शकार प्रदान किया गया था बीटी बैगन मही को मतलब दोस्तों मल्टी नेशनल कंपनी द्वारा बीटी बैगन विक्सित किया गया था उसका नाम है महीको, महीको के द्वारा, राष्ट्रिय वनस्पति सोदसंस्तान नेशनल बोटनिकल रिसर्स इंस्चिट कहा है इस तित है लखनों में दोस्तों, नेशनल बोटनिकल रिसर्स इंस्चिट लखनों में है, निट हाई ब्रिडो मा प्रोदित की एक नया जीब प्र जो एक किलीनों परती रक्षों के वनजीक उत्पादन के लिए है ये राष्ट जैविक खेती केंदर यानि नेशनल और्गेनिक फार्डमिंग सेंटर कहां इस्तित है गाजियाबाद उत्तर परदेश में राष्ट जैविक खेती केंदर यानि नेशनल और्गेनिक फार्डमिंग सेंटर कहां इस्तित है गाजियाबाद उत्तर परदेश में टेरी यानि दा इनर्जी एंड रिसोर्सेस इंस्ट्ट नए दिली द्वारा विक्षित की गई माइको राइजा नामक फफुंदी फ़सलों तथा विरिक्षों सहित लगवग सभी परकार के पोथों के लिए उप्युक्त मानी जाती है दोस्तों याद रखेगा सुपर राइस किसके द्वारा विक्षित किया गिया था डाक्टर जी एस खुस द्वारा अंतराष्ट चाबल सोस्तान मनिला में ये कारगरत है दोस्तों क्या नामें डाक्टर जी एस खुस नेक्ट बीटी का पास के उत्पादन से कौन सा सुक्षम जीव समन दित है बीटी का पास के उत्पादन से तो ये याद रखेगा दोस्तों बेसीलास थ्रिन जी जीनसीस नमक जीवानू बेसी लास थुरेंजीस नामक जीवानू 3 अगास 1994 को डाक्टर वेनू गोपाल के नेतरतु में अकिल भारती अईरविज्यान संस्तान औल इंडिया इंस्टिट अफ मेंडिकल साइंसेस यानी एम्स नई दिली में पर्थम सफल हिर्दे परतिया रूपन किया गया था याद रखिया 3 अगास 1994 को डाक्टर वेनू गोपाल के नेतरतु में अकिल भारती अईरविज्यान संस्तान औल इंडिया इंस्टिट अफ मेंडिकल साइंसेस एम्स नई दिली में पर्थम सफल हिर्दे परतिया रूपन किया गया था काई कोशिका नुकेलिय अंतरन प्रोदित की यानि SCNT का पड़ियो किस कार के लिए किया जाता है सरेरिक वो अनुवांसिक रूप से क्लोन जीव तयार करने में या काई कोशिका नुकेलिय अंतरन प्रोदित किये, ये S, C, N, T का पड़ियो किस कार के लिए किया जाता है, तो सरीरिक वो अनुवासिक रूप से कलोन जीव तयार करने के लिए किसी जीव के उसकी पाचान सरीरिक वो वेभारी के गुनों के अधार पर सत्यापित करने की तक्निक को क्या काते हैं, तो बायो मेट्रिक्स काते हैं 25 नमबर 2007 को केंद सरकार द्वारा Center for Cellular and Molecular Biology हैदराबाद में देश के पहले STEM सेल तक्निक और पुनर उत्पादन औस्दी पर चिकिसी अनुसंधन केंद अस्थापित किया गया है 25 नमबर 2007 को केंद सरकार द्वारा Center for Cellular and Molecular Biology हैदराबाद में देश के पहले STEM सेल तक्निक और पुनर उत्पादन औस्दी पर चिकिसी अनुसंधन केंद अस्थापित किया गया भारत का पहला जेप प्रोदित की जीला कौन सा है दोस्तों तो यह है एरणा कुलम उत्पेरल में हैं भारत में बाले पूल्य inspections का निर्मन के सके द्वारा किया गया था भारत immunological and biological कार्पूरेशन बूलण्द सहर उत्र पर दीश भारत में पोलियो बैक्सिन कार्णिर्मन किसके द्वरा किया गया था तो याद के भारत एमिनोलोजिकल एबाम बायोलोजिकल कार्पूरेशन बुलंद सहर उतर पर दिश परसब पूर्व एम नियो सेंटिसीस विधी से भ्रून का लिंग ग्यात किया जाता है दोस्तों नेक्स्ट है राष्ट ये कोसिका विज्ञान केंदर नेशनल सेल्स साइन्स सेंटर कहां इस्तित है पूर्य महरास्ट में ये इस्तित है सरीर की उन कोशिकाओं को क्या कहा जाता है जीन में सरीर की किसी भी परकार की कोशिकाओं में विभाजन तथा विशिष्टी करन की चमता है और जो कई गंभीर बीमारियों पर सोध का केंदर बिंदू है काई कोशिका यानि या देखेगा सोमेटिक सेल्स कहलाता है Institute of Microbial Technology कहां इस सिते चंडीगड में 1984 में अस्थापन हुआ था दोस्तों Institute of Microbial Technology का नेक्ट अंगलियों की निसानों के बहुरंगी सता पर उभारने या उभारने हैं तो किस रासाइन का प्रयोग किया जाता है फ्लोरसेंट पॉडर का प्रयोग किया जाता है ऐसे सुक्ष्ण जीव जिनका प्रयोग करके पोधों को पोसकत्तों की प्राप्ति कराई जा सकती है क्या कलाती है जैव उडराग राष्टे पादप जैव प्रोदित की एक केंद्र कहां इस्तित है नई दिली में लखनों में विस्व का दूसरा तथा एसिया का पर्थम डियन बेंक कहां अस्थापित किया गया बायोटेक पार्क में किया गया है जब कोई जिन एक या दो से अधिक भीन भीन लक्षनों को एक साथ नियंतरित करता है तो यह इस्तिती बहुत प्रभाविकता कहलाती है सुनहरे धान में बीटा के रोटीन निर्मान करने वाले जिन को किस नाम से जाना जाता है तो फाइटोन सिथेज तथा फाइटोन डिजा टूरेज सुनहरे धान में बीटा के रोटीन निर्मान करने वाले जिन को किस नाम से जाना जाता है तो फाइटोन फाइटोन सिथेज तथा फाइटोन डिजा टूरेज इंपोर्टेंट है दोस्तों देश में दो परमुक उत्ताक समर्धन पाइलेट सैंत्र टिस्यू कल्चर पाइलेट प्लांट कहां अस्थापित किये गए हैं तो राष्ट रासानी प्रियुशला पूने तथा टाटा उर्जा अनुसंदा अनसंस्ता नई दिली में याद रखेगा कौन सा जी पोधों को नुक्सन पहुचाने वाले कीटों एवं अनिय ओथ्लो पोट्स को नष्ट करता है तो बेकिलो वाइरस नेक्स्ट देखिए C-R-I-S-P-R-C-A-S-K-S-9 प्रोदित की किसलिए प्रयोग की जाती है तो जिनोम के कुछ भागों को DNA अनुकरमों से निकालने जोडने या बदलने में सक्षम ये बनाती है दोस्तों अब हम लोग पढ़ेंगे आंतीच प्रोदित की यानि स्पेस टेकनोलोजी के बाड़े में ये काफी इंपोर्टेंट चेप्टर है दोस्तों क्या है मेजर यूरी गागरीन वर्स 1961 मानव यूगत आंतीच यान से उरान भरने वाले पर्थम आंतीच यात्री थे मेजर यूरी गागरीन वर्स 1961 में मानव यूगत आंतीच यान से उरान भरने वाले पर्थम आंतीच यात्री थे चंदमा की सता पर उतरने वाला पहला आंतीच यान कौन सा था तो लूना 2 था दोस्तों 13 सितंबर वर्स 1969 सुवियल संग द्वारा ये पर्छेपीत है दोस्तों यादि चंदमा की सता पर उतरने वाला पहला आंतिश्यान कौन सा था लूना 2 था 13 सितंबर वर्स 1969 सुवियल संग द्वारा ये किया गया था पर्छेपीत निल आर्मे स्ट्रोंग चन्दमा पर किस यान से गई थे अपलो 11 से नेक्स्ट है दोस्तों आंतिश निया पर छेपित किये जाने वाले पर्थम भारती उपगरा का क्या नामे आरी भट है दोस्तों क्या स्थापना कब की गई थी? तो 29 जुलाई 1908 को. नासा क्या स्थापना 29 जुलाई 1908 को की गई थी, दोस्तों. 2 सितंबा 1971 को. मंगलगरा पर उतरने वाला पर्था मानम निर्मित यान मार्स थड किस देश के द्वारा पर छेपित किया गया था सोवियस संग के द्वारा. 2 सितंबा 1971 को. मंगलगरा पर उतरने वाला पर्था मानम निर्मित यान मार्स थड किस देश के द्वारा पर छेपित किया था सोवियस संग. एक भू इस्तिरूप गरा जियो एस्टेशनरी सिटेलाइट का परिभरमन काल होता है 24 गंटे. एक भू इस्तिरूप गरा का परिभरमन काल होता 24 गंटे. निगे तियान वेन वन मंगल मिशन किस देश समन्दी थे चीन से दोस्तों. इस रोब की मास्टर कंट्रोल सिवधा कहां अवस्तित है हासन करना टक में. नासा के अंतरिक्षियान का नाम क्या है केसिनी है. नासा के अंत्रिक्षियान का नाम क्या है केसिनी भारती मोसमी उपगरा मेट सेट को किस अनिनाम से जाना जाता है कलपना वन 12 सितंबर 2002 को परचेपित हुआ था वर्स 1984 हुए पोखरान नावी के प्रिक्षन को कौन सा कुट नाम दिया गया था एसमाईल बुद्धा वर्स 1980 में स्रीहडी कोटा से भारत में सोदेश निर्मित पहले उप्गरा रोहिनी 1 का पर्चेपन किसपर्चेपन यान से क्या गया तो SLB 3 यानी सेटिलाइट लूँच वीकल से याद रखेगा वर्स 1980 में स्री हरी कोटा से भारत में सोदेश नेमित पाली उपगरा रोहिनी वन का पर्षेपन किस से पर्षेपन यहां से क्या गया तो SLB यान SLB 3 यानि सिटेलाइट लॉंच विकल से आंतिश में जाने वाला पर्तम भारती कौन था? राके सर्मा वर्स 1984 में आंतिश में यह गया था पुखरन नावी के प्रिक्षन दो कब किया था? 11 माई 1998 को मेसेंजर किसका अन्वेंसी आंतिरिक्षियान है? नासा का मेसेंजर किसका अन्वेंसी आंतिरिक्षियान है? नासा का नासा दोड़ा पर्षिपित मेसेंजर आंतिरिक्षियान किस गरह से संबंदीत सुचनाय प्रात करने के लिए भेजा गया? बूद याद मेसेंजर बूद के लिए किर्योसिटी रोबर किस गरह की जनकारी जितोंने के लिए पर्शेपित क्या गया मंगल असपुतनिक फस्ट चार अक्टवाई 1957 को सव्यल संग द्वार निर्मित विश्व का पर्थम सफल पर्चेपित उपगर है था अस्पुतनिक फास्टी चार अक्टबा उनिसो संतावन को सुविया संग दुवार निर्मित विशुका पर्थम सपल परचेपित उपगड़ा था नासा की जेट पर्नोधन प्रियुक साला कहां इस्तिते केलिफोर्निया में नासा की जेट पर्नोधन प्रियुक साला कहां इस्तिते केलिफोर्निया में भारती आंतिच अनुसंदान संगटन इंडियन एस्प्रेस रिसर्च और्गिनाजेशन इस्रो की अस्थापना कब हुई थी दोस्तों तो 15 अगस 1979 को इस्रो की अस्थापना हुई थी सोविय संकी सहायता से भारत का पहला रिमोट सेंसिंग सेटलाइट कहां से परचेपित किया गया था तो याद रखेगा बेको नूर से किया गया था सोविय सनकी सहायता से भारत का पहला रिमोट सेंसिंग सेटलाइट कहां से परचेपित किया गया था विक्रम सराबाई आंतरिच के अंदर यानि b s с c कहा इसे थे दोसरो 33 वनंद पूरम किरल में है विक्रम भाई आंत्रिच्ट केन इसो द्वारा किस परचेपनियान लांचिंग वहिकल को फेट वाय नाम दिया गया जीसलवी एमके थटको जीसलवी एमके थटको मेगा ट्रोपिक्स उपगरह का मुख्य उद्धिस क्या है करके वं मकर रिखा के मद्य के छेत्र उसने कटी बंदिये म मेग निर्मान की परिक्रिया का अध्यान यादर के मेगा ट्रोपिक्स उपगरा का मुझे उद्यस क्या है तो करके वं मकर रिखा के मद्य के छेत उस निकटी वंदिये मेग निर्मान की परिक्रिया का अध्यान मेगा ट्रोपिक्स भारतिय फ्रांसिसी आंतिच एजनसी का स्यूत उपगरा मिशन है दोस्तों जोएंट सेटिलाइट मिशन है और इसे इसरों ने PSLV CA C-18 रोकेट द्वारा 12 अक्टुबर 2011 को पर्छेपित किया गया था MOM MOM का पुन रूप क्या है मार्स और विटर मिशन मार्स और विटर मिशन चन्यान दो किस लोकेट के द्वारा पर्छेपित किया गया था GSLV Mark III से विलेंटिना त्रेशकवा वर्स 1963 में आंतिच में जाने वाली विस्व की पर्थम महिला आंतिच यात्री थी विलेंटिना त्रेशकवा वर्स 1963 में आंतिच में जाने वाली विस्व की पर्थम महिला आंतिच यात्री थी दोस्तों भारत के द्वारा अस्थापित पर्थम बहुत रंगदरी आंतिच वैज सला कौन सी है इस्ट्रोसेट है इस्ट्रोसेट को किस टेलियसकोब का लगू संसकरन कहा जाता नासा के हबल एस्पेस टेलियसकोब का नासा द्वारा किस आंतिच पिंड के अध्यन के लिए नियो हेरोई जन्स नमक आंतिच यान परचेपन किया गया था पुलूटो नासा द्वारा किस आंतिचे पिंड के अध्यन के लिए नियो हेरो आईजन्स नमक आंतिच यान का परचेपन किया गया था पुलूटो का दोस्तों नेक्स्ट गोल्डी लॉक्स जोन क्या है तो बाहिया आंतिच में वर्चेतर जनापिर्थवी जैसे ग्रहों की खोज की संभावना है गोल्डी लॉक्स कहलाता है भारत का पहला प्रयोगी के संचार उपगरा कौन सा एपल है दोस्तों परचेपन हुआ था 1981 में चंद्रियान वन को सफलता पुर्वक परचेपित करने में भारत का कौन सा अस्थान है या दखेगा चटुमा है नेक्सा आई इंदा इसकाई आई इंदा इसकाई के नाम से कौन सा उपगरा परसीद है तो या दखेगा काटो सेट उपगरा मंगलियान किस रॉकेट के द्वारा परचेपित किया गया था कोङ़ परमुक रॉकेट, परचेपन, अस्तल है जिसे आपको याद रखनी है लॉंचिंग इस्टेशन है और देश है सरीहरीकोटा लांश्टिंग एश्टेसन यह आंद परदेशब्भारत में सरीहरीकोटा और ऑस्टराखान यह रूस में है पलेश्टा कास्मोड्रॉम रूस में है केप केनवेरल फ्लोरीडा युएसे में, केनेडी एस्प्रेसेंटर मेरिट आइसलेंड फ्लोरीडा युएसे में, कोरू फ्रेंच ग्याना दच्छीन अमिर्का में, फ्रेंच ग्याना दच्छीन अमिर्का में, नेक्स्ट पामा चीम एर बेस इजराइल में, उची नोरा इस्प्रेसेंटर कहा है, तो याद के कोगो सीमा जपान में, युमेरा अस्टेलिया में, युमेरा कहा है अस्टेलिया में, हमाम सहर इरान में, हमाम सहर कहा है दोस्तों, इरान में है, बेका नूर कजग किस्तान पूर्व सोव्यस संग में है, नेक्स्ट अल अनवर ये इराक में है, अल अनवर इराक में दोस्तों, जीट कौन एस्पेस लॉन सेंटर ये चीन में है नेक्स्ट रोसेटा नमक आंतिक्ष यान विस्व की किस आंतिक्ष एजनसी से समन्दित है यूरोपियन आंतिक्ष एजनसी से भारत का पर्थम रक्षा उपगरा किसे मना जाता है तो TES को मंगल गरह के उलका पिंड का एक टुकड़ा अंटार्टिका से प्राप्त हुआ है इसका क्या नम है दोस्तो ALH ALH 84001 मंगल गरह का ये उलका पिंड है नेक्स्ट भूबन क्या है तो इस्तुरो द्वारे विक्सित सब्टिवियर है भूबन नेक्स्ट भाही आंतिक्ष में चलने वाला पर्तम आंतिक्ष यात्री कोन है एलक्सी लियोनोव है 8 मार्च 1995 को ये भाही आंतिक्ष में तेडी थी नासा की जेट प्रोपल्सन लेबरेटरी कहां इस्तित है पासा डेना केलिफोर्णिया में नासा की जेट प्रोपल्सन लेबरेटरी कहा इस्तित है तो यादर के पासा डेना केलफोर्णिया में इस्रो का पला आंत्रीच प्रोदित की उस्मायन केंदर यानि STIC कहा अस्थापित क्या गिया है अगर तलातिरपूरा में थुम्बा विक्रम सरावाई आंतिचकेन के अस्थापना के लिए सबसे महत्पून कारण क्या है तो थुम्बा भू चुम्बक के विश्वतिय रेखा पर इस्तित्थे दोस्तों थुम्बा हबल एस्पेस टेलिए स्कॉप का निर्मान किसके द्वारा किया गया था नासा एवं यूरोपियन एस्पेस एजनसी द्वारा हबल का चीन के नेविगेशन परनाली का क्या नाम है तो याद रखेगा बी डू याद रखेगा सोवियत कास्मोड्रोम से पर्षेपित भारत का पर्थम सेटिलाइट कौन सा है आरेभट उनिसो पचत्ता भारत में कलपना चावला मेमोरियल प्लेंटेरियम की अस्थापना की गई है कुरूचित हड़िया नाम है भारत में कलपना चावला मेमोरियल प्लेंटेरियम की अस्थापना की गई कुरूचित हड़िया नाम है वर्तमान में विशु के कितने देशों ने अपने चंद्रमा मिशन भेजे हैं तो अमिरिका, रूस, जपान, चीन, यूरूप याओ यूरूपियन एस्प्रेस आंत्र मिशन भेजे हैं, नेक्स्ट आंत्रिचे, भारती आंत्रिक्षे अभियान का जनक फादर ओप इंडियन एस्प्रेस मिशन किसे मना जाता है, विग्रम सराभाई को दोस्तों मना जाता है, जियेसल्वी मार्क दो को किस अन्य नाम से भी जना जाता है, नौटी बॉय के नाम स जिन्रेशन विख्षित किया है, इजराईल, नेक्स्ट आज़ जून, नेक्स्ट आज़ जून, नेक्स्ट आज़ नी सो एकसी को परतम भारतीय संप्रेशन सेटलाइट एपल परचेपित किया गया था, अब हम लोग पढ़ेंगें दोस्तों, आंत्रिच के अंदर और अस् इसरो उपकरा के अंदर कहा है, बैंगलूरू करनाटक में, आंत्रिच उपकरा के अंदर कहा है, आमदाबाद गुजरात में, आंत्रिच उपयोग के अंदर कहा है, दोस्तों, आमदाबाद गुजरात में आंत्रिच उपयोग के अंदर है, उपयोग के अंदर, सार के अंद और तमिलाडू मेहंदगिरी में इसके अंद की परमुक सकाय है और इसरो टेली मेट्री निगरानी एवं नियंतरन नेटवर्क कहा है दोस्तों बैंगलूरू में इसका मुख्याले है और भूक के अंदर स्रीहरीकोटा तरिवननतपूरम बैंगलूरू लखनाओ पोर्ट बले मेर मोरिसस में है यह सभी जगाइ इसरो टेली मेट्री निगरानी एवं नियंतरन नेटवर्क है दोस्तों यह नेक्स्ट एसरो जरतो परनाली का ऐओ का है त्रिवननत पूरम के रल में राष्ट दूर सम्यंदी एजंसी का है है घराबाद एवं परमुक केंदर बाला नगर में है दोस्तों याद रखेगा क्या राष्ट ये दूर सम्यदी एजनसी का है है धराबाद और दोस्तों इसका परमुक के अंदर है बाला नगर में भारत के पर्थम एवं सबसे हलके याद के सारे तीन के जी नैनो उपगरा का नाम क्या जुगनू है दोस्तों भारत के स्थापना किस वर्स की गई थी वर्स 1958 में DRDO की अस्थापना की गई थी भवा पर्मानों अनुसंधान के अंदर कहां इस्थित है ट्रामबे मुंबई में इस्थित है नेक्ट हंसा दो क्या है नेशनल एरो एस्पेस लेबरोटरीज द्वारा निर्मित एक पर सिक्षन यान है कमदोडी के पर्षे पास त्रिसूल गति की दिरिष्टी से किस स्रेनी का है ये प्राधौनिक पर्षे पास त्र है दोस्तों त्रिसूल प्राधौनिक परछे पास तरे है संयुत राष्ट अमेरिका द्वारा तत्कालिन रूसी संके मदी नाविके सस्त्रों पर कटोती करने की रनने तीक याद कि आक्रामक सत्रों को सिमित करने के लिए वर्ष 2010 में नियो एस्टार्ट संदी की गई थी विश का पहला परमानो बिजली घर किस देश में अस्थापित किया गया था रूस में याद कि रूस में क्या नामे ओवर निस की परमानो बिजली घर 1954 में रूस में किया गया था सता से सता पर मार करने वाली भारतीय रक्षा मिसाल कौन सी पिर्थवी जो सता से सता पर मार करती है निक्षट T-90 SU धक टेंक का भारती नाम क्या भीस में पुर्व राश्पती अब्दुलकलाम ने वर्ष दो जार चे में कौन सा लड़ाकु वाई योन उड़ाया था नेक्स्ट बर्मोश सुपर सोनी कुज मिसाइल का निर्मन कींदो देसों के दोरा किया गया तो भारत और रूस के दोरा बर्मोश का निर्मन किया गया नेशनल डिफेंस कोलेज कहा इस तितर नई दिल्ली में डियार्डियों की द्वारा भारती थल एवं वायू सेना के लिए इंदर नामक रडार विक्षित किया गया है डियार्डियों की द्वारा भारती थल एवं वायू सेना के द्वारा इंदर नामक रडार विक्षित किया गया है सोदेश निर्मित पहला तेल वहाग पोत ओयल फ्लीट टेंकर कौन सा है दोस्तों आई एनेस सकती है सोदेश निर्मित पहला तेल वहाग पोत कौन सा आई एनेस सकती है भारत की लगु दूरी का टेंक परतिरोधी सोदेश निर्मित परचे पास्त का नाम क्या है दोस्तों नाग है एन्टी टेंक के रिसिस्टेंस नाग है सता से सता पर मारक करने वाली सोडी गती की दिश्टेंस किस निर्मित की मिसाल है सोडी तो यादर के हैपरसोनिक मिसाल है गती धोनी की गती से बहुत अधिक है दोस्तों इसका सोडी का भारत दोवारा विक्षित आई सी बीम ICBM जिसकी मारक चंता 2000 किलोमेटर से अधिक है का क्या नाम है अगनी 2 नाम है दोस्तों यादर कि ICBM का नाम क्या अगनी 2 2000 किलोमेटर से अधिक इसकी मारक चंता है नेक्स्ट अंतर महादिपिय बैलिस्टिक मिसाइल इसका ICBM है अंतर महादिपिय बैलिस्टिक मिसाइल के बारे में भार दुआरा फालकन रडार सिस्टम किस देश से खड़िता गिया है इसराइल से दोस्तों फालकन रडार सिस्टम खड़िता गिया है भारती वाई सेना का पहला सोदेसी एवं हलका लड़ाको वीमान लाइट कमबेट एरक्राफ्ट कौन सा है तेजस है दोस्तों याद रखेगा कलपकम तमिलाडो में इंद्रा गांधी परमानु अनुसंधन केंदर वर्श निसो एकतर में अस्थापित किया गया था भारती नोसेना में सेवरत आईएनस सकती क्या है तेल वाहक पोथा आईएनस सकती सेंध्राज अमिरका ने पहला नाविके विस्पोट कहां किया तो याद के वाइट सेंट्स में 16 जुलाइ 1945 से शीरी में वाइट सेंट्स में पहला नाविके विस्पोट किया था परचे पास्त्र का विकास किसके द्वारा किया गया था वाल्टर डॉर्ण बपर्गर तथा वन हर वन ब्राउन द्वारा किया गया था। भत डाला में भारत डानमिक्स लिमिटेट का मुक्षेल गाँ इसत्तित है ुदूर्आबाद में। नेत्र किस स्रेनी का जहाज है? मानवरहित हवाई यान है दोस्तों नेत्र लक्ष नामक मानवरहित एरक्राप्ट किसके द्वार निमित किया गया? DRDO द्वारा लक्ष नामक मानवरहित एरक्राप्ट है ये नेक्स्ट नाग एक टेंक रोधी मिसाइल है दोस्तों जो दागो और भूल जाओ किसी धान पकार करता है नाग पिर्थवी क्या है सता सता पर मार करने वाली कम दूरी की परचे पास ते पिर्थवी धाय सो किलिम्टरेस की मारक चमता है डियार डियो द्वारा विक्सित इंदर क्या है तो डॉपलर रडार पर नाली है यह दोस्तों रेवती क्या है डियार डियो द्वारा नोसेना के लिए विक्सित त्रीवी में एक खुजी रडार है रेवती नेक्स्ट आई जी एम डीपी के अंतरगत आने वाली मिसाइल सता से हवा में मार करने में सक्चम पाला सोधे इस परचे पास्त कौन सा है तिरसूल है तिरसूल ओप्रेशन सक्टी 98 नाम किस अभियान का गुप्त नाम था पोकरन में उनिस्वन ठान में हुए परमानु अभियान का ये गुप्त नाम था दोस्तों ओप्रेशन सक्टी 98 नेक्ष्ट स्रीनेक्स क्या है तो भारत स्रीलंका द्वारा किया गया स्यूत नोसेनिक अभ्यास है स्यूत नोसेनिक अभ्यास है याद रखेगा स्रीनेक्स क्या है तो भारत स्रीलंका द्वारा किया गया स्यूत नोसेनिक अभ्यास है ये निएखे चंद का अच्छी ए Mississippi 100 सेलीन वन किस देश से समन्दी थे जपान। चंद का अच्छी मिसन सेलीन वन किस देश से समन्दी थे जपान। आइञेस अस्त्रदारणी क्या है ये टार्पीडो पर्मोचन और पुनरप्राप्ति जलियान है ये। INS अस्त्र धारनी क्या है टार्पीडो पर्मोचन और पुनर प्राप्ति जलियान है ये किस इंजन में इंधन के रूप में हैट्रोजन तथा आक्षिकारक के रूप में वायमनली आक्षिएन का परियोग किया जाता है तो इस्क्रेम जेट इंजन में भारत की पहली सस्त्र पर्मानुपंडू बिकोंस या INS अरिहंत है मलावार 220 क्या है दोस्तों भारत अमिर्का और जब्मान के सनी को द्वारा किया गया सिंगत अभिहास है मलावार 220 समुद सकती किन देशों के मद्ध करनोसेनी का भिहास भारत और इंडोनेसिया को भीस है दोस्तों या समुद सकती चैचीत राफिल वीमान सोधा भारत ने किस देश के साथ किया प्रांस के साथ अस्त्र किस परकार का पच्छे पास्त्र है? अकास से अकास में मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाल है अस्त्र निक्षर T19 भीस में क्या है? यह तिसरी पीडी का युद्धक टेंग के दोस्तों T90 निक्षर रक्षा मंत्राले द्वारा परती दो वर्स पर आयोजित की जाने वाली रक्षा परदसनी डेप एक्सपो वर्स 2020 में कहां आयोजित की गई? लखनों उतर परदस में पास से नो परबड़ी 2020 में याद रखेगा दोस्तों नेक्ष्ट अब हम लोग पढ़ेंगे लडाको विमान और महत्पुन्त थी तेजस, तेजस के बारे में देखिए, तेजस सोदेसी निरमित भारत का हलका लडाको विमान है जिसका विकास हिंदुस्तान Aeronautics Ltd ने किया है यह एक बहुदेसिये सुपरसोनिक विमान है जो हवा से हवा और हवा से सता एवा हवा से समुद्र में मार करने में सक्चम है दोसों तेजस राफेल बहु उदेशिये लड़ाकु विवान है जो हवा से सता पर 600 किलोमीटर तक निशाना साथ सकती है और इसकी मारक चमता लगभग 3700 किलोमीटर है और इसका निर्मान फ्रेंच कमपणी डसॉल्ट एवियसन ने किया है सुखोई 30 यह भारतिय वायसना में सामिल आधुनिकतम लड़ाकु विवान है और इसे रूस से खड़िदा गया है सुखोई 30 से विविन स्रेनी की बारे मिसाले दागी जा सकती है इसमें 4000 केजी 4000 केजी वजन इस सुटरक ले जाने कि इसमें चमता है सुखोई 30 में मीग 19 यह भारत और रूस की से जुद प्रियोजना मीग 29 भारतिय वायसना के पास मीग 29 के तीन स्कुईडरन है जिने अपग्रेट किया जा रहा है नेक्स्ट अवाक्स अवाक्स एरबोर्न वर्निंग एन कंट्रोल भारती वायसना का खोजी ये दोस्तो वीमान है खोजी वीमान है अवाक्स ध्रूब या सोधेश निर्मित एडवांस लाइट हेलिकॉप्टर है और इसकी अधिक्तम गती 245 किलोमेटर परती घंटा है दोस्त ध्रूब का नेक्स निसांत या पायट रहित पर सिक्षन वीमान है दोस्तो निसांत रिमोट से संचालित या वीमान युद चेत में परिवेक्षक और टोह लेने में सक्षम है निसांत और पिनाक सोधेशी तक्निक से निमित या एक मल्टी बेरल रॉकेट लॉंचर है दोस अब हम लोग पढ़ेंगे पर्षे पास्त और स्रेनी देखे क्या है पिर्थवी सता से सता पर मार करने वाली कम दूरी की मिसाले पिर्थवी और तिरसूल सता से हवा में मार करने वाली मिसाले तिरसूल आकास सता से हवा में मार करने वाली मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिस दूसतर होस्टे हवामे करने वाले मद्यम दूरी का मिसाले Дूसतर बरमुष सत्缪र रीकी दूरी कीशु पर सोनी क्रूज मिसाल भर मोस मारक्षमत इसका दो सो नव्य किलोमिट्र है सघारी का सबर मीन लॉंच बैलिस्टिक निस vanay दोन खाली का इंटर्जेप्टर मिसाली पर दून याद रखेगा सोड से सथा में मारक्षमत इसका 600 km है दोस्तों युद्धक टेंक और मत्पुन तत देखी अर्जून ये टेंक है अर्जून दोस्तों ये सोदेशी तक्निक से यूगत इस टेंक का विकास DR-D ने किया है और इसकी भेदन चमता 25 km तथा आदिक्तम गाती 75 km परती घंटा है रात में भी कारे करने में ये सक्षा तथा जवानों को विशाक्त कैस वो विकिरन से सुरक्षित दखना अर्जून टेंक की मुख विसेशता है दोस्तों भेश में भेश में T-90S भेश में ये मध्यम स्रेनी के युद्धक टेंक है इसके अदिक्तम का 30 km परती घंटा है तथा यह लेजर निर्देशित रिफ्लेक्स मिसाइल से युक्त है भीश में टेंक भारत और रूस की सहित प्रियुजन वाड़ा विक्सित किया गिया है करन यह मध्यम स्रेनी का हलका टेंक है जो नाविक्य जेविक्य वो रसानी की युद्ध सहन करने में सक्चम है करन लेजर रेंजर फाइंडर तक्निक से यह युक्त है दोस्तों करन नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे परमुक अनुसंधान संस्तान एवा मुख्याले भावा पर्मानू अनुसंधान केंदर कहा है? राजा रमन्ना उन्नद प्रोधु की कैंदर कहा है इन दोर मद परदीश में राजा रमन ना उन्नद प्रोध की केंद कहा है इंद और मदपर्देश में पर्मानु खनीज अन्वेंसन एवं अनुसंधान निदे साले कहा है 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 थरावाद ते लंगना में नेक्से पडिवर्ती उर्जा सैकलोट्रोन केंद कहा है कुलकात्ता पस्ची मंगाल में पडिवर्ती उर्जा साइकलोट्रोन के नंदर कहां एकजोल कत्ता पस्छी मेंगाल में नेक्स परमण उर्जा विभा की अन इकाईयां भारी जल बोर्ट मूंबाई में है भारती नाविके उर्जा कर्पोरेशन लिमेटेड मूंबाई में भारती नाविकी उर्जा कर्पुरेशन लिमिटेड मुम्बाई में है। भारती उरेनियम निगम लिमिटेड जादू गोडा में है। विक्रन एवं आइसो ट्रोप प्रदित की बोड कहा है मुम्बाई में। डियाडियो दुवारा उपगरा भेदी मिसाइल का परिक्षन सफलता पुर्वकिस अभियान के अंतरगत किया गिया मिसन सकती 27 मर 2019 को अमेरिका रूस एबं चीन के बाद भारत एंटी सिटिलाइट मिसाइल दागने की छमता रखने वाला कौन सा देश से 24 था नेक्स्ट वन्ना क्राई पेटिया और इंटरनल ब्लू आधी सब्द किसे समन्दित है साइबर आकरमन से ये समन्दित है उच गती डेटा संचारन के लिए प्रकास के माध्यम के रूप में पर्यूप में पर्यूप करता है तो लाइफ हाई या दके लाइफ हाई उच गत्ती डेटा संचारन के लिए प्रकास के माधियम की रूप में पर्युक्त करता है दोस्तों, लाइफ हाई, याद कि लाइफ हाई, प्रोजेक्ट लून, प्रोजेक्ट लून क्या है, किसे समधी थे दोस्तों, बेतार संचार प्रोजेक्ट लून, भारत में गुगल की निशुल्क साजनी के वाई-फाई सेवा परताण करने वाना पहला railway station को से है? मुंबई Central Railway Station равно railway station रेन सम्वेयर क्या है? यह एक परकार का malware है दूसरों, रेन सम्वेयर next, malware के बारे मुन देखिए ऐसा और कोई भी computer program software हो सकता है जो किसी computer server network अत्वा क्लाइट को हानी पहुचाने के लिए डिजाइन किया गया है malware साइबर आकरमन तथा आकरों की चोरी के डर से बचने याद कि बचने है तो Center for Development of Advanced Computer C-DAC ने किस सब्ट वियर का विकास किया है नयन का साइबर आकरमन तथा आकरों की चोरी के डर से बचने है तो Center for Development of Advanced Computer C-DAC ने किस सब्ट वियर का विकास किया है नयन का YMAX किसे समंदीते है संचार पुर्दित किसे समंदीते है YMAX Next भारत Electronics Limited का मुख्याले बैंगलूरू में है हिंदुस्तान Aeronautics Limited का मुख्याले दोस्तों बैंगलूरू में है भारत Dynamics Limited का मुख्याले है थराबाद में है Garden Reach Ship Builders एवं Engineering Limited का मुख्याले कलकता में है भारत Earth Movers Limited का मुख्याले बैंगलूरू में है भारत Earth Movers Limited का मुख्याले दोस्तों बैंगलूरू में है गोवा CPR Limited का मुख्याले वासको डिगामा में है मंजगाउं Dark Ship Builders Limited का मुख्याले मुंबाई में है Next RD Nance Factory Board का मुख्याले कलकता में है हिंदुस्तान CPR Limited का मुख्याले विसाका पत्न में है हिंदुस्तान CPR Limited का मुख्याले विसाका पत्न में है Next Sensor यूगत अंतर सम्मंदित वस्तों का नेटवर्क जो डाटा के आधन परदान कर सकता है क्या कलाता है Internet of Things कलाता है Internet of Things कलाता है नेनो प्रोदित की सब्दका पडियो सरपर्थम किस ने क्या था तो या देखें क्या नाम है नोडियो तानी गूची ने नेनो प्रोदित की सब्दका सरपर्थम पडियो क्या था नोडियो तानी गूची ने नेनो फोटोनिक्स किस समादित है नेनो एस्केल पर प्रकास के वेभार के अध्यन से यह समझी था नेनो फोटोनिक्स वो समाधिक हिमेनोइट्स रोबोट कौन सा है जिसे होंग कोंग इस्तित कंपणी हैंसें रोबोर्टिक्स दवाड़ा विक्सित किया गया है। नवंबर 2017 में रोबोट सोफिया को सौधी अरब के नागरिक्ता परतान कर दी गई है किसी देश के नागरिक्ता फोने वाली पहला रोबोट है दोस्तों सोफिया याद रखेगा सोफिया कहा सौधी अरब बैंकिंग पडिचालन को सुधरिड बनाने के लिए सौब्टि वियर रोबोटिक्स को लागू करने वाला परताम भारते बैंक कोन सा है आयसी आयसी आई बैंक है दोस्तों बैंकिंग परी चालन को सुदरीर बनाने के लिए सब्ट विया रोबोटिक्स को लागू करने वाला पर्थम भारती बैंक कोन है आईसी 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 आई बैंक भारत के पर्थम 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 की रोबोट बब्रो ब्राबो का डिजाइन एवं निर्मान किस भारत के कमपनी द्वारा किया गिया है तो याद के टी एल मैनुफेक्ट्रिंग सुलिस्टन के द्वारा नेक्स्ट देखे बैलिस्टिक मिसाइल से नी अधित्तम रेंज सौट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल का होता है एक हजार किलो मेटर से कम होता है दोस्तों सौट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल का एक हजार से तीन हजार किलो मेटर तक होता है अधित्तम रेंज और इंटर मेड यह बैलिस्टिक मिसा है कुम को नम तमिलाडू के सिटी यूनियन बैंक ने नवंबर 2016 में भारत का पहला बैंकिंग रोबर्ट लक्ष्मी लॉंच किया दोस्तों अब हम लोग पढ़ेंगे अल्टिमा थुले सब्स्थित ब्रहामंडियपींड है जहां तक कोई आंतिशियंद पहुचा है अल्टिमा प्रमुक नुब करनाली गवं देश्ट गवाल wann गिर्णा व्परनाली सबसे बड़ा एवं सबसे वजनी संचार उपगरह कौन सा है तो जी सेट एक ग्यारे सबसे बड़ा एवं सबसे वजनी संचार उपगरह क्या है जी सेट एक ग्यारे नासा ने किस गरह के अध्यन के लिए इंसाइट मेशन का परचेपन किया था मंगल गरह के लिए भारत के पहले परस्तावित मानव यूगत आंतिची मेशन का नाम क्या है गगणियान भारत के पहले परस्तावित मानव यूगत आंतिची मेशन का क्या नाम है दोस्तों गगणियान चंद्रियान दो कब परचेपित किया गया था 22 जुलाई 2019 को परचेपित किया गया था चंद्रियान दो केलेंडर को विक्रम जबकि रोवर को परग्यान नाम दिया गया है पिर्थवी और सुर्गा गुर्थवे संतुलन बिंदु क्या है तो यादे लांग रेंज पॉइंट है पिर्थवी और सुर्गा गुर्थवे संतुलन बिंदु क्या है लांग रेंज पॉइंट है चंद्माप उतरने वाला पहला मानव यूगत आंतरिच मोडियोल का क्या नाम है इगल है दोस्तो इगल अमिर्की आंतरिच एजनसी नासा ने सुड के त्री आयामी अध्यन के लिए कौन सा मेशन अक्टुबर 2006 में प्रारम किया था तो इस्ट्रियो मेशन को प्रारम किया था जाली दास्ता वेजों का पता किन किर्णों के माधिन से लगाया जाता है परावेगनी के किर्णों से दोस्तों लगाया जाता है सीम का पुरा नाम क्या है तो सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मोड्यूल है सीम का फुल फॉर्म नक्ष इसरो द्वारा आंतिच में पर्योग होने वाली लिधियम आयन बेटरियों के लिए किस कमपणी के साथ करार किया गिया है भारत हेवी इलेक्टिकल्स लिमिटेट के द्वारा इसरो द्वारा आंतिच में पर्योग होने वाली लिधियम आयन बेटरिक के लिए किस कमपणी के साथ करार किया गिया है भारत हेवी इलेक्टिकल्स लिमिटेट के द्वारा भूत उलिकाले के कख्छा में संचार वबगरा अस्थापित करने की संभावना सबसे पहले किसने वैक्ट की थी और्थर सी कलार कि ने क्रायोजेनिक्स ताप से आशे किस ताप से है दोस्तों 150 डिगरी सेलसियस से कम ताप से क्रायोजेनिक्स ताप से आसे किसे ताप से 150 जगरी सेल्सियस से कम ताप नेक्ष भारत के परमुक अस्तम कोशिकानु संधन केंदर है स्ट्रीम सेल रिसास सेंटर ओप इंडिया है जिसे आपको याद रखनी है नेस्नल सेंटर पोर याद के बायोजीकल साइनसेस कहा है बैंगलुरू में इंटरनेस्नल सेंटर पोर स्टेम सेल्स केंसर एंड बायो टेकनोलोजी कहा है पुने में Center for STEM Cell Sciences कहा है है हैदराबाद में School of Regenerative Medicine कहा है करना टक में Next, LV परसाद Eye Institute कहा है है हैदराबाद में किस वायरलेस तकनिक के अंदरगा दो उपकरनों को एक छोटी रेंज में लाकर 4 सेंटीमीटर रेडियो संचार अस्थापित किया जाता है निकट छेतर संचार किस वायरलेस तकनिक के अंदरगा दो उपकरनों को एक छोटी रेंज में लाकर 4 सेंटीमीटर रेडियो संचार अस्थापित किया जाता है निकट छेतर संचार किस अप्लिकेशन के माद्यान से भोतिक जगत की वस्तों को कम्प्यूटर जनीत 3D मॉडल को एनिमेशन वीडियो के द्वारा संचार अस्थापित किया जाता है निकट भू एस्थेतिक कक्चा भू एस्थेतिक कक्चा या जियो एस्थेशनरी और बिट पिर्थवी से लगवग कितनी उचाए पर इस्थी थे दोस्तों 36,000 किलोमेटर भू एस्थेतिक कक्चा जो होता है ये पिर्थवी से लगवग 36,000 किलोमेटर पर ये इस्थीत होता है कौन सा भारती उपगरा एक ही समय में अल्ट्रा वाइलेट अप्टिकल लो एंड हाई इनर्जी एक्सरे वेब बेंड पर ब्रहमांड की निगरानी करने में सक्चा में एस्ट्रोसेट दोस्तों नेक्स्ट गोल्डी लॉक्स जोन में इस्ट ऐसे ग्रह जो आकार परकार की द्रिष्टी से पिर्थवी के समान होते हैं सुपर अर्थ कहलाते हैं याद रखेगा और यहीं पर दोस्तों हम लोग सुरूस लेके अन तक कंप्लिट कर दिये बायलोजी को और दोस्तों यह पूरी साइंस यहां पर अच्छी तरह से सुरूस लेके अन तक दोस्तों यह कंप्लिट हो गई है यह वीडियो आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों आसा करते यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा अगर दोस्तों अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दिजिएगा सेर कर दिजिएगा कम से कम एक दोस्तों को इस चैनल से जोरने का प्रियास आप जरूर किजीएगा चली दोस्तों दुस्य वीडियो मिलते तब तक लिए है वपना थे ओल डगी ऐखेसे खास बात दोस्तों अपने प्रिवार के हमेशा ख्याल लखा किजिए और एक बात हमेशा याद रखेगा दोस्तों महिनत कभी भी वेर्थ नहीं होता है महिनत का फल जो भी होता है बहुत ही अच्छा होता है दोस्तों बिना महिनत का कुछ भी नहीं होता है याद रखेगा इसलिए अधिक से अधिक और अच्छा से अच्छा we have a nice day all of you again